कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया, फिर यह जो संख्या हुई, वो 19 तफ पहुची और अब आप देखिए, यह संख्या 29 तक जा पहुची है, नकसलियों के खिलाब यह अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है, इसलिए जवानों की जुसमे को सलाम करते हैं, बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुए हैं, जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया, और सबसे बड़ी बात, IBC 24 ने हर एक खबर, हर एक पहलो एक्स्क्लूजिबली अपने दर्शकों के सामने रखा, हर एक प्रतिक रिया, भले ही वो डेपटी CM विजेशर्मा क की हो, या फिर सियम विश्रुदेफ साही की हो, या फिर डी आईजी नकसल ऑपरेशन की हो, तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हर एक इंफॉर्मेशन पहुचाई, और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ, यह अभी एक और अपडेट हम आपक का रहे हैं कि 29 नकसलियों के शब कांकेद लाए गए है, और देखिए 29 नकसलियों के शब है, इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्ट मौत्रम टीम यहाँ पर बुलाए गई है, और अब इन शबों का पोस्ट मौत्रम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल उपरेशन, लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार, कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप, लाल गड़ में जवानों का शौरिय, 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाब सबसे बड़ी काम्याबी मिली है, कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत, कलपर के जंगलों में, 29 नकसली मारे गए हैं, मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है, पियम मुदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा, तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी, हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है, और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई नेना एक मोड़ में, आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रतु में नकसलवाद को हम समाप्त करें। डियार जी ओम, बियसेप की स्वक्त पार्टी और माओ वादियों के बीच मुडबेड हुई, इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है, मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं, उनका उपचार किया जा रहा है, घायल जवानों की स्थिती समानने और खत्रे से बाहर है, यह एतिहासिक सफलता है, अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है, इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ, इसी ती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है, हलाकि सर मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है, मुडवेड में B.S.F. इंस्पेक्टर और डियार जी के दो जवान घायल हुए है, इसमें घायल B.S.F. इंस्पेक्टर रमे स्ट्राइक बताया अपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों के स्वास्त की जानकारी ली है, उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी, फिलाल क्रॉस फाइरिंग बंध है लेकिन सर्चिंग जारी है यह अन्य हत्यार यह गोड़ा बर्द भी गटनासल से बरामत कीगे हैं, मारे गैन एक्सलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपोर्ट आईवी सी 24 वाकई लोकसबा चुनाओं के पहले यह बहुत बड़ी काम्याबी है सुरक्षा भलो के लिए और इस वक्त दो सही होगी हमारे साथ लाइव जुड़े हुआ है यह वो दो सही होगी है जो कल जब से खबर ब्रेक आईवी सी 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक पहुचा रहे राजेश राज हमारे साथ आई जुड़ चुके हैं और राइपूर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन सबसे पहले रुक कर लेते हैं कांके इरका राजेश राजेश अभी वाह पर आप किस तरह क्या चल देख रहे ह हैं और एक बाप यह कि यह भी कहा जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफोर्मेशन है पोस्टमाटर्म की शुरुवात हो चुकी है क्या और आजेश देखिए पहले आपको जवाब देदू पोस्टमाटर्म की शुरुवात हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते हैं यहां से कांकेर क्या यह अस्पताल का जो मर्चूरी है उसकी सामने की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारेगे नकसलियों के शव लाएगे हैं यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नज़र आएंगे एफसल की टीम नज़र आएगी अस्पताल में पोश्टमाटर्म करने वाली की टीम नज़र आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी श और देर रात हमने रापो बस्तर के जो एसपी है इंद्रा कलिया लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहां पे ब्रामत किये गये थे और लाए गये थे ल लेकिन उन 30 बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सकस्फुल जो पुलिस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देर रात बॉडि ले जो है देड़ बड़ी को लाए गया है दो गड़ी में अबरकें डेड़ गया है ता अपने ध्यान दिया होगा कि जो आमने विज्वाण में बखेशे हैं उसमें है बांथ कुक्ति एप बाढ़ को बोश्टित करेगी चुकी आला दिकारी यहां पर पहुंचेंगे और उन सब्सक्राइब करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के एस पी से और उन्हों ने बताया था कि 29 बॉड़ी को एक दिन में पोश्ट मॉर्टम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से एफसल की टीम बुलवाई गई है लेकिन उसके बावजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारी के सारे 29 पॉर्टम हो जाए और यह भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जिलों से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेड बॉड़ी को रखने के लिए उ ऐसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेड बॉड़ी को पैक करके और फिर ग्राइपो यह जो बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहाँ पे ले जाया जाएगा और वहाँ पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौझूद होंगे चुकि यह 36 गड के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर पुदेश करा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गड़ चरौली का जो एटीए से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले 36 गड पुलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के हौसले को उनके जस्पे को आई बीस आईएक्शन लेते तो इसे निपटने के लिए क्या तयायर्य की जा रही है तो निश्प टौर पर जिस तरीके से चोटे बेटिया धाना अंतरकत जो कलपर के जंगलों में जो कल ईक बड़ी सफलता मिली है निश्प तो ड़नी के इस लिए भलत है क्योंकि अभी तक कि अग यह जो नाम है एक साथ जो 29 लोग जो 29 हार्टकोर नक्सली हैं उनको मार गिराने का जो रिकॉर्ड है अब वो 36 गर्फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि यह एक बड़ी सफलता है यहाँ पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इन्फोर्मिशन बेज़ केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समित डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नक्सलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पे बताया जा रहा है कि वहाँ पे शंकर राव ललिटा और विजे रिड तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजे रेड़ी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नक्सल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों का परेक्शन होगा नक्सलियों के अगर शंकर राव की मौत की पुष्टी हो चुकी है ललीता की मौत की पुष्टी हो चुकी है अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निशित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विज जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हतियार थे वेपन थे उनसे ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे व हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौदरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डीजी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकि जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीक अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि वहाँ पचास से जादा नकसलियों की बड़ी इंपूर्ट तैसीन देखी जैसे कि आप बता रहे हैं अभी जो डो टॉप लीडर कमांडों थे उनके बारे में तो शिनाक्त उनकी हो गई है लेकिन इसके बाद भ इसी बड़ी खबर आपको बता दे पूर्व मुखी मंतरी वुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है बादपस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार किया जा रहा है और वुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सीम बताया था अधर भी में भी मृति भी है और खड़ी गिरफतेहरियां भी धक्सली मताब्स आदबासियों को बंद करने की जानतार जानकारी आ रही है देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ा नहीं करना चाहिए सर्जिकल स्ट्राइक एर स्ट्राइक को भी उन्होंने मलब कालपनी कहा और यह तो उनके यहां की बात है छत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करे और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुए आपको बतारे कि काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पोचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्शा ने कहा कि नकसलवाद के खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है पियमोदी के नेत्रितों में न सब्सक्राइब करूंगा मत्यप्रदेश की सभी की सभी सिटे इस बार भारतिय जनता पार्टी जीतने जा रहे हैं जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे हैं और चिंदवारा लंबे अर्शे से बीजेपी काम्याब नहीं होरी लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप कि 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोर में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप्त कर ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवादा सहीद पूरी मत्यवदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवादा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में ढेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाएगा है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाएगा है कांकेर जिला स्पताल में शबवो को रखा गया है पोस मौटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुराए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाख रुपे का टॉप कमांडर शौंकराओ भी शामिल है 10 लाख रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है तो पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाया और नमें टेजिल आई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसर सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे है जो आप एक सबसे बड़ा नकसलियों चलाया गया है और यहाँ पर जवानों को एक बड़ी सफलता मिली है उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तो कि इस सबसे बड़ी बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 29 नक्सलियों की शभ को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नक्सलियों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिये ये संख्या 29 तक जा पहुची विजेशर्मा की हो या फिर सियम विश्रुदेव साही की हो या फिर डियाईजी नकसल आपरेशन की हो तो लगातार आईबी सुरेंडिफोर ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हारे के इंफॉर्मेशन पहुचाई और नकसल मुटभेर से जुरिया हुआ यह अभी सबसे बड़ा नकसल आपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिया 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री और मिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है मुटबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुटबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिती समानने और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुटबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ इस सिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर रायपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की इप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बधाई देता हूँ तो अने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा परियास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्ची दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल अपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए हैं मारे गए नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैटलिया लाए गया एर रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात ये कि ये भी कहा जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेट रिपोर्ट है ये और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको ने करके क्या इंफर्मेशन है पोस्ट माटम की शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट माटम की शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का ये अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामने की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए हैं ये पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे FSL की टीम नजर आएगी अस्पताल में पोश्ट माटम करने वाली की टीम नजर आपको टस्वीरों में आ रही होगी वह प्रकरिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्ट माटम अभी शुरू नही हुई है जो जो सुत्र बता रह रहे है वो यह है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रक्रिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बाद समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर SP प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉड़ी वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने उतर बस्तर के जो SP है इंद्रा कलिया लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सबी बॉडिज वहाँ पे ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल्ग सुभा आज जब वहाँ पे आसपास की ग्रामीन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जबान वहाँ पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वो संक्या भी बढ़े लेकिन उन्तीस बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भेजी भी एक्स्क्लूसिव तस्वीर आपने आइवी संटी 24 पर दिखाई है तो रात तक यहां पर वो डेट बॉडिज आ गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की क्या प्रक्रिया होनी है दिखिए लगप और वहां से लाने के बाद बारा बजे के बाद प्रक्रिया सुरू की जाएगी क्योंकि प्यम करने में समय लगेगा 29-39 बॉडिया है और पहला बारा सा कांकेर में हुआ है कि जब 17-19 बॉडिगों का प्यम किया जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी मेरी जी जानकारी कि मैं कामकार हूँ मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गर्ल में इतना बड़ा लंक्त लिए इंकाउंटर हुआ है तो अच्छा एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया थ कि 29 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोस्ट माटम करना भी चुनाती होगी क्योंकि आसपास के जीलों से FSL की टीम बुलवाई गई है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 29 पोस्ट माटम हो जाए और ये भी कोशिश की जा रह गा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शौबो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोग अमित ने बताया कि अभी FSL की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके औ वहां पर ले जाया जाएगा और वहां पर कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौझूद होंगे चुकि ये 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंधर पुदेश करा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गड़ चरौली का जो एटीए से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले 36 गड़ पुलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बिकल तैसीन जैसे की राजश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल आपरेशन इसे का जा रहे है जायर से बहते नक्सल में बॉकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चुनाओ होने ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्शन लेते हैं तो बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हाड को नक्सलियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हाड को नक फोर्मिशन बेस्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समित डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नक्सलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पर ही बताया जा रहा है कि वहाँ पे शंकर राओ ल अच्छा रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयर एडी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नक्सल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों का परेक्शन होगा नक कि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नक्सल में कि विजयर एडी भी लेकिन जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हतिय वेपन थे उन से ये हमला कर रहे थे और काफी चला चोट वहां पर ये आ कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाख है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बाहद्दुरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौदरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डीज लेकिन जिस तरीके से चौट अर्फा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समिट जो अमिश्चा हैं ग्रह मंतरी उसके बाद जो प्रदेश की ग्रह मंतरी हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके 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 पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है, कबरधा सही बड़ी कबर आपको बता दे, पूर्व मुक्हिमंतरी वुपेश बगे ले बड़ा बयान दिया है, बादपस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं, आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है, और बुपेश बगे के इसी बयान पर अब सियम विश्रुदेव साय ने पलटवार किया है, उन्होंने कहा है कि ये घटना अगर फर्जी है, तो आप प्रव मोखी मंत्री बुपेश बगे ने बहुत बड़ा बयान दिया, भासपस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं, उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया है, आई आपको सुनवाते हैं, उन्होंने क्य देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खडान नहीं करना चाहिए, सर्जिकल स्ट्राइक, एर स्ट्राइक को भी उन्होंने मलब कालपनी कहा, और ये तो उनके यहां की बात है, छत्रिगर की बात है, अगर यहीं कहीं, यहां किसी भी तरह से अगर यह फर्जी है तो उसको प 29 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है, आपको बता दे की काकेर में मुढबेड में 29 नकसली मारे गये है, चिंदवारा पहुंचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है, पियम मोदी के नेत्र इसकी सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जनता पार्टी जितने जा रहे हैं, जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे हैं, और चिंदवारा लंबे अर्से से बीजेपी काम्याब नहीं हो रही है, लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड सवाज मैंने देखा है, अबुद्पुर्वत जनुच्चा है, पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है, सुरक्षा वालों ने बड़ी शबलता आसिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले, नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है, और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई, निरा एक पूर में, आने वाले कुछी समय में, मोदी जी के नेत्रुद में, नकसलवाद को हम समाप्त करें, ग्रयमंत्री जी कह रहे हैं कि चिंदवारा सहीद पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जन्ता पा अर् इसमें पचीस लाक रुपे का एनामी नकसली लीडर, शंकर राओ भी धेर कर ढया गया है, उसके साथ ही 10 लाक रुपे की एनामी नकसला ललिता को भी मार गिराया गया है, कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 गंटे तक मुढ़बेड चली, और मुढ़बेड में धे नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गया है, तो लाल गड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लगातार चनाओती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकस सामने आई हैं और देखें सब बहुत खुश हैं और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे हैं कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलीों को मार गिराया गया है तो पोस्ट मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नु घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापुर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी है बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 29 नकसलीों के शफ को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलीों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुच प्रतिक्रिया भले वो डेपटी सीम विजेश शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साही की हो या फिर डियाई जी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार आईबी सुरनी फोर ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हारे के इंफॉमेशन पहुचाई और नकसल पॉच्रम किया जाएगा के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर केंद्वी ग्रेमंतुरी अमिच्छा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड पर है पीयमोदी के नित्रत्यु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाए ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बधाई दी मुटबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थिती समानने और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक कि सबसे बड़ी सफलता है इस मुटबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ कि स्थिती बस्तर में सांती बाहली के दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकारियों चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो लोग वारता के लिए तयार हो और विकास की मुगधारा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए हैं इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेज चंद्र चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाज की डिप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्य दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीद 200 थी फिलाल क्रॉस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरी से नकसली के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए है मारे गए नकसली के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया येरो रिपूर्ट, IBC 24 तो वाकरी लोगसबा चुनाओं के पहले ये बहुत बड़ी काम्याभी है सुरक्षा भलो के लिए और इस वक्त दो सहयोगी हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है ये वो दो सहयोगी है जो कल जब से खबर ब्रेक IBC 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक पहुचा रहे राजेश राज हमारे साथ आई जुड़ चुके हैं और राइपूर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन पोश्टमाटम की शुरूरात हो चुकी है किया तो तस्वीर सीधी आपको लाइफ दिखाते हैं यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामने की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाएगे हैं यह पुल कुरी करेंगी और उसके बाद समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर एसपी प्रेस कॉन्फरिंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखे यह अथ पर देर रात हमने बस्तर के जो इसपी है इंद्रा कल्या लेलासिला उनसे बाचीट की थी और उनके मताबिक करी पास सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहां पर आसपास की ग्रामिन आएंगे और शुरक्षा बलके अगर जबान वहां पर हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वह संक्या भी बढ़े लेकिन उन्तीस बॉड़ी रिकावर हैं ये तमाम बातों से पुष दिखाई है तो रात तक यहां पर डेट बोड़ी जा गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की क्या प्रक्रिया होनी है दिखें लगपक नटाइब बजे का सब्सक्राइब को लाए गया दो गाड़ी में बरकें डेट बड़ी को लाए था आपने ध्यान दिया जो है बारा बजे के बाद प्रक्रिया सुरू की जाएगी क्योंकि प्यम करने में समय लगेगा उन्तिस-उन्तिस बॉड़िया है और पहला बारा सा कांकर में हुआ है कि जब एक साथ उन्तिस बॉड़ी को का पीम किया जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या श पोश्ट माटम करना भी चुनाती होगी क्योंकि आस पास के जिलों से एफसल की टीम बुलवाई गई है लेकिन उसके बाबजूद ये डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे उन्तिस पोश्ट माटम हो जाए और ये भी कोशिश की जा रही है कि आस पास के जि और वो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके और फिर ग्राइपो ये जो बस्तर का इस पे मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पे ले जाया जाएगा और वहां पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौझूद होंगे चुकि ये 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इस दिली हो और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बिकुल तैसीन जैसे की राजश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल आपरेशन इससे का जा रहा है जायर से बहते नक्सल में बॉकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चुनाओ होने ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्शन लेते हैं तो इससे निपटने के लिए क्या तयारिया की जा रही है निशित तोर पे जिस तरीके से छोटे बेटिया थानांतर का जो कलपर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मिली है निशित तोर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला ज तो ये एक साथ इतने सारे हाड कोर नकसरियों को ढ्यर करना ये सिर्फ अभी तक महाराष्ट की सिशिटिस स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगे eins हाटकोर नक्सली हैं उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 गर्फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहां पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इंफोर्मिशन बेज्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसम पे शंकर राओ ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नक्सल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेडी भी अगर इसमें धे लियों के अगर उसमें शंकर राओ की मौत की पुष्टी हो चुकी है ललिता की मौत की पुष्टी हो चुकी है अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हतियार थे वेपन थे उन से ये हमला कर रहे थे और का काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत दूरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौदरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डीजी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकि जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीक कि उन्होंने काबिले तारीफ उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि वहाँ पतास से जादा नकसलियों की बड़ी इंपूर्ट तैसीन देखी जैसे कि आप बता रहे है अभी जो डो टॉप लीडर कमांडो थे उनके बारे में तो सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी ख़बर आपको बता दे पूर्व मुखी मंतरी वुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है बादपास सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार किया जा रहा है और वुपेश बगे देखे पूर्व मुखी मंतरी वुपेश बगेल ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपास सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार क्या गया है आए आए आपको सुन देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ानी करना चाहिए सर्जीकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने मलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है छत्रिगड की बात है अगर नहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल आपरेशन हुआ है आपको बता दे की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गए है चिंदवारा पोचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड पर है पियमोदी के नेत्रितों मे नकसलवाद जल्द खत्म होगा आपने होरी लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वत जनुच्चा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षा वालों ने बड़ी शबलता असिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई निना एक पूर में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप्त करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवाणा सहीद पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवाणा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाख रुपे का टॉप कमांडर शौंकराओ भी शामिल है 10 लाख रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है तो पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगे बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाया और नमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसर सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे है जो आप एक सबसे बड़ा नकसलियों चलाया गया है और यहाँ पर जवानों को एक बड़ी सफलता मिली है तो इससे पहले भी ग्रे मंत्री विजे शर्मा यह साफ कर चुके थे कि हम बात करने के लिए तयार है नकसलियों को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो, बीजापूर हो, या फिर कोंडा गां हो, कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ओपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी है बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकेर लाया गया है 29 नकसलियों के शब को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुची है नकसलियों के खिलाब ये अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्बे को सलाम करते हैं बताया जा रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलू exclusively अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया बहले ही वो डेपटी सीम विजय शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साही की हो या फिर डिया जी नकसल आपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर प्रतिक्रीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शर्मों का पोस्ट मौटम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल आपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिया 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाब सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्णा एक मोड़ पर है पियम मोदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बधाई दी कि स्युक्त पाटी और माओ वादियों के बीच मुडबेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में बीसेफ इंस्पेक्टर और डियारजी के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल बीसेफ इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और डियारजी जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर रायपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की इप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बधाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्य दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग पचास की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीद दोसो थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया एर रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात ये कि ये भी कहा जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है ये और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफर्मेशन है पोस्ट माटम के शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट माटम के शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का ये अस्पिताल का जो मरचूरी है उसकी सामने की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए हैं ये पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे FSL की टीम नजर आएगी, अस्पिताल में पोश्ट मार्टम करने वाले की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रकरिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्ट मार्टम अभी शुरू नहीं हुई है जो ऐसा कि हमारे सहियोगी भी बता रहे है और जो सुत्र बता रहे है वो यह है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रकरिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर SP प्रेस कॉंफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉडि वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने राप बस्तर के जो SP है इंद्रा कलिया लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये स सुरक्षा बलकि अगर जबान वहाँ पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वो संक्या भी बढ़े लेकिन उन 30 बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में आप तक का सबसे बड़ा सबसे सकसफुल जो पुलिस तो रात तक यहां पर डेट बाड़ी आ गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की चा क्रिए होनी है अगे फ़स्तित करेंगी चुकी आला दिकारी यहां पर पहुंचेंगे और वहां से लाने की बाद जो है बारा बजे के पाद प्रक्रिया सुरू की जाएगी करी 12 बजे क्योंकि प्यम करने में समय लगेगा उन्तिस उन्तिस बॉडिया है और पहला बारा सा कांकर में हुआ है कि जब एक साथ उन्तिस बॉड़ी को का पीम किया जाएगा तका रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शाय दी इससे पहले कभी मेरी जी जानकरी जब समय कामकार हूँ मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्ति लिए इंकाउंटर हुआ है तो एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 29 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनाती होगी क्योंकि आसपास के जीलों से FSL की टीम बुलवाई गई है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 29 पोश्ट माटम हो जाए और ये भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जीलों भी बुलाई गई है और बाहर से शौबो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी FSL की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके और फिर ग्राइपो ये जो बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तरबस्तर का वहाँ पे ले जाया जाएगा और वहाँ पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चुकि ये 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुर 34 गड़ पुलिस को मिली है वाके राजेश बहुत बड़ी सफलता 34 गड़ पुलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बिकल तैसीन जैसे की राजेश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल आपरेशन इससे का जा रहे है जायर से बहते नक्सल में बॉकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चनाओ होने ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्शन लेते हैं तो बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हाड को नक्सलियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हाड को नक फोर्मिशन बेस्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएस एफ समित डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नक्सलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पर ही बताया जा रहा है कि वहाँ पे शंकर राव ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नक्सल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेडी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो न निश्चित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इक बड़ा नाम है नक्सल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो गायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हत्यार थे वेपन थे उनसे ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत ज चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डी जी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ए से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी है उसको लेके आना है विज़े शर्मा जी उनुने जिस तरीके चारिफ कि उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हुआओ पड़े नकसली होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कवरधा सही बड़ी कवर आपको बता दे पूर्व मुख्यमंत्री वुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है भाज़पस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे है आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और वुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सियम विश्रुदेव साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि ये घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजे हर चीज में फ्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने कालपनिक बताया था देखें पूर्व मोखिमंत्री पुपेश बगेले बहत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इनोंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंकाकर गिरफतार किया गया आई आपको सुनवाते हैं उन्होंने क्या खाता और पर किस तरह से C.M.I. ने पलट बार किया सब्सक्राइब करें देखे हर चीज में इनको ब्रसंचिन खड़ानी करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने मलब कालपनी कहा और यह तो उनके यहां की बात है चत्रिगड की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुए आपको बता दे कि काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पोशे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है पिया मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंदवारा में रोट सो कर रहे हैं भवे रोट सो है बड़ी संक्या में चिंदवारा की जनता ग्रह मंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहुची है और मैं सीधे ग्रह मंत्री से वाचित करूँगा ग्रमांतर जी क्या लगता इस बार मिशन चिंदवारा सक्सेस हो जाएगा मद्यप्रदेश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जनता पार्टी जितने जा रहे है जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे हैं और चिंदवारा लंबे अर्षे से बीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता आप लोगी साथ ले जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वा जनुच्जा है पूरा चिंदव ज्यान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोर में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप्त करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिंदवारा साहित पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पार्ट कैमा प्रसंद संजे के साथ वेक पटिया आईबिस 24 चिंदवारा नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिला असपताल में शबो को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ही ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाख रुपे का टॉप कमांडर शौंकराओ भी शामिल है 10 लाख रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पाच घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक कई प्रतिक्रियाएं सामने आई है और देखिए सब बहुत खुश है और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे है कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलियों को मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे बताया जारा और अकांजुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा और नमें टेजिल आई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसर सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे है जो आप एक सबसे बड़ा नकसलियों चलाया गया है और यहाँ पर जवानों को एक बड़ी सफलता मिली है उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ओपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तो किस सबसे बड़ी बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो यह कि कांकिर लाया गया है 29 नकसलियों के शफ को पहरी यह सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर यह जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुच ये नकसीलेओं के खिलाब ये अब तक सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्बे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात आईबी से प्रेंडिफोर ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्स्क्लूजिबली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले वो डेपटी सीम विजेशर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साही की हो या फिर डियाईजी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार आईबी सुरेंडिफोर ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हरे के इन्फॉर्मेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि उन्ती इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए उन्ती इस नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्ट मॉटभेड टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन्फॉर्मों का पोस्ट मॉटभेड किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ओपरेशन लाल लडाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप, लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गड़ में अब तक नकसलियों के खिलाब सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए है मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पीएम मोदी के नित्रत्यु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बधाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई निना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोडी जी के नेत्रत में नकसलवाद को हम समाप करें बियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पाटी और माओ वादियों के बीच मुडबेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान गहल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गहल जवानों की स्थिती समानने और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ इस सिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेज चंद्र चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की इप्टी सेम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बधाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्य दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए है मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया एर रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात ये कि ये भी कहा जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है ये और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफोर्मेशन है आप पोस्टमाटम की शुरुआत हो चुकी है क्या हो राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोश्ट मार्टम के शुरुआत हो चुकी है किया तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते हैं यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामने की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नक और जो सुत्र बता रहे है वो यह है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रकरिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर SP प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखे डेट बॉड़ी वहाँ पे कांट होगी औ लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बास सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहाँ पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलकि अगर जबान वहाँ पे ह पर दिखाई आपने वह था तक यहां पर दिखाई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की क्या प्रक्रिया हो नहीं है चुकी अनगी करने में समय लेगा उंतिस उनतिस बाडिया है है और पहला बारा साकार में हुआ है कि जब एक उनधिस बड़ी का पिया जाएगा तक रिकॉर्ड होगा है इतनी बड़ी संख्या शाहई जी इस्ते पहले कभी अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 29 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोस्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से FSL की टीम बुलवाई गई है लेकिन उसके बावजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारी के सारे 29 पॉर्ट माटम हो जाए और ये भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जिलों से एवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेट ब जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी FSL की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके और फिर ग्राइपो ये जो बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पर ले जाया जाएगा और वहां पर कुछ पुलिस विभ एटिये से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले 36 पुलिस को मिली है बाखे राजेश बहुत बड़ी सफलता 36 पुलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को IBC 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बिकुल तैसीन जैसे की राजेश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इससे का जा रहे है जायर से बाते नक्सल में बोकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चुनाओ होने है ऐसे कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हाड को नक्सरियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हाड को नक्सरिये हैं उनको मार गिराने का जो रिकॉर्ड है अब वो 36 के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहां पर आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिन पॉइंट इंफोर्मिशन बेस्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीस एफ समित डियार जी स्टी एफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी ए यह एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमीटी अरिया कमीटी जो है जो अबुजमान लाके में इक वर्चस रखती थी तो निश्चित लिए इसमें विजए रेड़ी भी अगर अगर इसमें धेर हुा है तो निश्चित लिए पूर पे पुष्टी हो चुकी है ललीता की मौत की पुष्टी हो चुकि है अगर विजए रेड़ी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निशित तौर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये अख बड़ा नाम है नकसल में कि विजए चोट वहाँ पर ये कर रहे थे वहाँ का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तरो पर वो काफी खाफ़नाक है लेकिन जिस तरीके से जवाणों ने बहुत जिस सबाहदूरी से वहाँ लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो B.S.F. के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौधरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में छोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डी अब इस्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौर्ट अरफा जवानों की बहादुरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समय जो अमिश्या है ग्रेमन्तरी उसके बाद जो प्रदेश की ग्रेमन्तरी हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके तरीके तरीफ किया और ज जो दो टॉप लीडर कमांडोस थे उनके बारे में तो शिनाक कुनकी हो गई है लेकिर इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखे लकातार हमारी का अपडेट श इस ये बायान पर अब सियम विश्रुदेव साय ने पल अड़वार किया है उन्होंने कहा है कि घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजिए हर चीज में फ्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने कालपनिक बताया था देखें पूर्व मोखी मंत्री बुपेश बगेले बहत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फरजी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार किया गया है आई आपको सुनवाते हैं उन् देखें हर चीज में इनको ब्रसंचिन खड़ानी करना चाहिए सर्जीकल स्टाइक एर स्टाइक को भी उन्होंने मलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है छत्रिगड की बात है अगर नहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुए आपको बतारे कि काकेर में मुटबेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पोशे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है पिया मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंदवारा में रोट सो कर रहे हैं भववे रोट सो है बड़ी संक्या में चिंदवारा की जनता ग्रह मंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहुची है और मैं सीधे ग्रवानतरी से वार्चेत करूँगा ग्र्मनतर जी क्या लगता इस बर मिसन चिंदवारा सक्सेस हो जाएगा मत्यप्रदेश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतीय जनता पार्टी जितने जा रहे है जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे है और चिंदवारा लंबे अर्षे से पीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता आप लोगी साथ ले जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वा जनुच्जा है पूरा चिंदवारा मोधी जी के साथ है सुरक्षा वालों ने बड़ी शबलता असिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवात के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवात के खिलाप लड़ाई निना एक पूरा आने वाले कुछी समय में मोधी जी के नेत्रुद में नक्सलवात को हम समाप्त करें ग्रहमंत्री जी कह रहे है कि चिनवाणा सहीद पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवाणा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला, चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही, बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लगा तार चनौती दे रहे थे और देखें किस तर पाच घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक कई प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं और देखिए सब बहुत खुश हैं और जवानों की ज़जबे को सलाम कर रहे हैं कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलीओं को मार गिराया गया है तो पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे यह बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलीओं के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही हैं उसके बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीओं को मार गिराया गया है आज तक ही सबसे बड़ी है बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीओं को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 29 नकसलीओं के शफ को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलीओं को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुचिए और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुचिए नकसलीओं के खिलाब ये अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुए है जोने राइपुर के रिजी अस्प पहुचिए और नकसल मुटभेर से जुरिया हुआ ये अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि 29 इस नकसलीओं के शब कांके लाए गए है और देखिए 29 इस नकसलीओं के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्मौत्रम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्मौत्रम किया जाएगा कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 इस नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्छा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्णा एक मोड़ पर है पीयमोदी के नित्रत्यु में नकसलवाद को खत्म क कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्यावी के लिए जवानों को बढ़ाई दी डियार जी ओम बियसेप की स्वक पार्टी और माओ वादियों के बीच मुडबेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान गहल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गहल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक कि सबसे बड़ी सफलता है इस मुड़भेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षाधिकारियों को मैं बधाई देता हूँ मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए हैं इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेज चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की 50CM विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्य दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीद 200 थी फिलाल क्रॉस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरी से नकसलीयों के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए है मारे गए नकसलीयों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया येरो रिपूर्ट, IBC 24 वाकरी लोगसबा चुनाओं के पहले ये बहुत बड़ी काम्याभी है सुरक्षा भलो के लिए और इस वक्त दो सही होगी हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है ये वो दो सही होगी है जो कल जब से खबर ब्रेक IBC 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक पहुचा रहे राजेश राज हमारे साथ आई जुड़ चुके हैं और राइपूर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन की शुड़ात हो चुकी है किया तो तस्वीर सीधी आपको लाइफ दिखाते हैं यहांसे कांकेर का यह अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामने की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गये हैं यह पुलीस के तीम अपनी कुछ प्रकरिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉड़ी को ले करके कांकेर एसपी प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखे डेट बॉड़ी वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने रैपो बस्तर के उतर क्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुबह आज जब वहाँ पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलकि अगर जवान वहाँ पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वह संक्या भी बाचीत करेंगे अमिद्, देर रात बोड़ी लेकर के आये हैं दो गारीयों में हमने उत स्वीरे दिखाई आपने उत स्वीरे भी एक्स्क्लिसिव तश्वीर आपने आप निजागी है तो रात तक यहां पर वी प्लोड़ी आ गई हैं अब जब हम यहां पर खड़े हैं आ हुआ आधिकारी यहाँ पर पहुँचेंगे और वह भषिट करके जो क्रेस कॉंफेंस होनी है पारा से लाने के बाद слушा प्रक्रे है जाईगी आपके बैम करने मेंस अगिंगे trying चाहिए एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात भो रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 29 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोस्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आज पास के जिलों से FSL की टीम बुलवाई गई है लेकिन उसके ब फ्रीजर नहीं है 29 इंकाउंटर इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शौबों को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स इस गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर प्रदेश करा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है ग पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इससे का जा रहा है जायर से नक्सल में बोकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चुनाओ होने ऐसे में अगर वो बोकलार्ट में कोई एक्शन लेते हैं तो इससे निपटने के लिए क्या तयार्या की जा रही क्योंकि अभी तक की अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नक्सलियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड कोर नक्सलियें उनको मार गिराने का जो है अब वो 36 फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि यह एक बड़ी सफलता है यहां पर आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट ललिता और विजयरेडी यह एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर यह इसमें विजयरेडी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश निश्चित तोर पे बड़ी सफलता और यह मानी जा रही है क्योंकि वो जो इक बड़ा नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हतियार थे वेपन थे उनसे ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत में बता दे कि आज जो है डीजी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ए से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समित जो अमिश्चा हैं ग्रह मंतरी उसके बाद जो प्रदेश की ग्रह मंतरी हैं विजे शर्मा जी उ बता रहे हैं अभी जो दो टॉप लिडर कमांडो थे उनके बारे में तो शिनाक कुनकी हो गई है लेकिन इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखिए लकाता को डरा घंका कर गिरफतार किया जा रहा है और वुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सीम विश्रुदेव साय ने पल अड़वार किया है उन्होंने कहा है कि घटना अगर फर्जी है तो आप रवारित कीजे हर चीज में प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल प्रपनिक बताया था देखें पूर्व मोखी मंत्री बुपेश बगेल ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपर सरकार में फर्जी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार क्या गया है देखें हर चीज में इनको ब्रसंचिन खड़ानी करना चाहिए सर्जीकल स्टाइक एर स्टाइक को भी उन्होंने मलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है छत्रिगड की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फर्जी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल आपरेशन हुआ है आपको बता दे कि काकेर में मुटबेड में 29 नकसली मारे गये है चिंदवारा पोचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है पिया मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंदवारा में रोट सो कर रहे हैं भववे रोट सो है बड़ी संक्या में चिंदवारा की जनता ग्रहमंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहुची है और मैं सीधे ग्रम तर्थी से बाच्शित करूगा ग्रम तरु मैं तर्थी क्मझे लगता है इस बार लकाना है जी जी प्रकार का रोड्सो आज मैंने देखा है अब उत्पुर साह है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ सुरक्षा वालों ने बड़ी शबलता आसिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक पूर में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवाडा सहित पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवाडा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुटबेड चली और मुटबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लगा तार चनौती दे रहे थे और देखें किस तरह स पाच घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं और देखें सब बहुत खुश हैं और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे हैं कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलीयों को मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलीयों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा और नमें टेजिल आई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खब बिजापूर हो या फिर कोंडा गा ओ कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीयों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी यह बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीयों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 29 नकसलियों के शफ को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिये ये संख्या 29 तक जा पहुची ये नकसलियों के खिलाब ये अब तक का करते हैं बताया जा रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जिने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्स्क्लूजिब लिए अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया बहले वो डेपटी के शब कांकेर लाए गए है और देखिए 29 नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्ट मौत्रम टीम यहाँ पर बुलाए गई है और अब इन शब्वों का पोस्ट मौत्रम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ओपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्यावी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्णा एक मोड़ पर है पियम मोदी के नित्रत्यु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्यावी के लिए जवानों को बधाई दी कि स्वक्त पाटी और माओ वादियों के बीच मुडबेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में 3 जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थित्री समानने और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुटभेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षाधी कारियों को मैं बधाई देता हूँ मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटभेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए हैं इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेज चंद्र चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाज की इप्टी सेम विजशर्मा ने से बस्तर पुलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्य दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरी से नकसली के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए है मारे गए नकसली के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया येरो रिपूर्ट, IBC 24 वाकरी लोगसबा चुनाओं के पहले ये बहुत बड़ी काम्याभी है सुरक्षा भलो के लिए और इस वक्त दो सही होगी हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है ये वो दो सही होगी है जो कल जब से खबर ब्रेक IBC 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक पहुचा रहे राजेश राज हमारे साथ आई जुड़ चुके हैं और राइपूर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन की शुड़ात हो चुकी है किया तो तस्वीर सीधी आपको लाइफ दिखाते हैं यहांसे कांकेर का यह अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामने की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाएगे हैं यह पुलीस के तमाम अध करेंगी और उसके बास सμभवत इन सारे बोडिज को ले कर के कांकेर ऐस्पी प्रेस कांफ्रेंस करें मीडिया के सामने वसारी बाते रखें ओर देट बोडी वहाँ पे कॉंट होगी और देर रात हमने राप करीब पांच सारे पांच बज़े तक क्रॉसफाइरिंग बंध उसके बाद ये सभी बॉडीज वहाँ पर ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडीज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब सबसे सक्सेस्फुल जो पुलिस ऑपरेशन वह है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देर रात बॉडी लेकर के आए हैं दो गारियों में हमने वह तस्वीरे दिखाई आपने वह तस्वीरे भेजी भी एक्स्क्लूसिव तस्वीर आपने जाए उसमें बांस में बांग कर लाया गया ताभी जो पर फिसल की पौशी है बाड़ी को ब्यश्टित करेंगी चुकी आला दिकारी यहां पर पहुंचेंगे और उनका भी उनको बश्रीट करके जो प्रेस कॉन वहां पर ले जाएगी और वहां से लाने की बाद जो है बा देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्त लिए इंकाउंटर हुआ है तो अच्छा एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्हों ने बताया था कि 29 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुन को बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है उन्तीस इंकाउंटर और इतने बड़ी चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शवों को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे सोयोगेमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके और फिर ग्राइपो यह जो बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पर ले जाया उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गर्चरावली का जो एटीय से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले चटीजगर पुलिस को मिली है जे बाखे राजेश बहुत बड़ी सफलता 34 कर पुलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बिकल तैसीन जैसे की राजेश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल आपरेशन इसे का जा रहे है जायर से बहते नक्सल में बॉकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाली दिनों में चुनाओ होने है ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्शन लेते हैं तो इसे निपटने के लिए क्या तयार्य की जा रही है निशित तोर पे जिस तरीके से छोटे बेटिया थानांतर का जो कलपर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मिली है निशित तोर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा क्योंकि अबी तक की अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड को नकसरीयों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महरास्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्टकोर नकसली हैं उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 गर्फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहाँ पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इन्फोर्मिशन बेज़ जो एक ऑपरेशन किया गया था जिस वहाँ पे शंकर राओ ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेडी भी अगर इसम शंकर राओ की मौट की फुष्ठी हो चुकी है ललिता की मौट की पुष्ठी हो चुकी है आगर विजयरेडी भी ऑगर उसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में की विजय रेड़ी भी लेकिं जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हत्यार थे वेपन थे उनसे ये हमला कर रहे थे और काफी चिला च रहे जिस तरीके से हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौदरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डीजी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो लेकिन जिस तरीके से चौ तरफा जवानों की बहद्दूरी के चर्चे हैं खुद पी-एम मोधी समेट जो अमिश्चा है गरेमंतरी उसके बाद जो प्रदेश की गरेमंतरी हैं विजे शर्मा जी उन्हों ने जिस तरीके तर तर तरीके तर बाहत्दूरी से लड़ने की उ पूरे मुटभेड में लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे हैं और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी ख़बर आपको बता दे पूर्व मुख्यमंतरी बुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है बातपस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और बुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सियम विश्रुदेव साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि ये घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजे हर चीज में प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने काल्पनिक बताया था देखें पूर्व मोखी मंत्री बुपेश बगेल ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार क्या गया है आए आए आपको सुनवा देखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ा नहीं करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने मलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बता दे की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है पियम मोदी के नेत्र इसे बात्षित करूंगा ग्रमंत्री जी क्या लगता है इस बार मिशन चिंदवारा सक्सेस हो जाएगा मत्यप्रदेश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जनता पार्टी जीतने जा रहे हैं जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे हैं और चिंदवारा लंबे अर्से से बी शबलता असिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोर में आने वाले कुछी समय में मोधी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवादा साहिद पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबी 24 चिनवादा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नक्सलियों के शब अब कांकेर लाएगा है देर रात सभी 29 नक्सलियों के शब कांकेर लाएगा है कांकेर जिला असपताल में शबो को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नक्सली लगा तार चनौती दे रहे थे और देखें किस तरह से नक्सलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नक्सलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाख रुपे का टॉप कमांडर शौंकर राओ भी शामिल है 10 लाख रुपे की नामी नक्सली ललिता को भी मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगे बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नक्सलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा और नमें तेजी लाई जाएगी भले वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नक्सलियों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी ये बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नक्सलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकेर लाया गया है नकसलियों के शफ को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुची है नकसलियों के खिलाब ये अब तक सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्बे को सलाम करते हैं बताया जा रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलू exclusively अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले वो deputy CM विजेशर्मा की हो या फिर CM विश्रुदेव साही की हो या फिर DIG नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड लीड ली है और अब इन शबों का पोस्ट मौटम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर केंद्वी ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया मुटबेड के लड़ाई अब निर्णा एक मोड़ पर है पियम मुदी के नित्रतु में नकसलियों को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रतु में नकसलवाद को हम समाप्त कर दो गायल जवानों की स्थिती समानने और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुटबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ इस सिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर रायपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाज की इप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बधाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरी कोशिश की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्ची दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल अपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों के स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीद 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है सर्चिंग के दोरन बिना गुंडा और जंगल में सुरक्षाबन ये मावधी के बीच मुद्बेड हुई मुद्बेड के परशाद अब तक लाकर के सर्चिंग में कुल 29 मावधी केड़ का डेड़ बाड़ी बरामत कीगे काफी बड़ी संख्या में EK47, इंसास, एसला, कारबें 303, यम अन्नी हत्या, यम गोड़ा बारत भी गटनासल से बरामत कीगे बीएसेफ और डियारजी के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रताप पूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गए नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट आईबी सी 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बाप यह की यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सरच अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको रेकर किके क्या इनफॉर्मेशन है आप पोस्ट माटम की शुरूएत हो चुकी है क्या राजेश देखें पहले आपको जवाब देदू पोस्ट माटम के शुरूएत हो चुकी है क्या तो तसवीर सीदSec épo को लाइब दिखाते हैं यहा से परक्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोस्ट मार्टम अभी शुरू नहीं हुई है ज़िसा कि हमारे सही होगी भी बता रहे है और जो सुत्र बता रहे है वो यह है कि ए abrupt की टीम अपनी कुछ प्रक्रिया है जो इसको बादचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडीज वहाँ पर ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडीज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़ है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सकसफुल जो पुलिस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देरात बॉडी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीर दिखाई है तो रात तक यहां पर डेट बॉड़ी जाए है अब जब हम यहां पर खड़े है आगे की चा परक्रिया होना है दिखें लगपक नड़ाई बजे करेंगी चुकी आला दिकारी यहां पर पहुंचेंगे और आवी उनको बश्चित करके जो प्रेस कान्पेंस होन सब्सक्राइब करने में समय लगेगा 29-29 बॉड़िया है और पहला बारा सा कांकर में हुआ है कि जब 17-29 बॉड़ी को का पीम किया जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 29 बॉड़ी को एक दिन में पोस्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलो से FSL की टीम बुलवाई गई है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारी के सारे 29 पॉर्ट माटम हो जाए और ये भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जिलो से एविन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है प्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी FSL की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेड़ बॉड़ी को पैक करके और फिर ग्राइपो ये जो बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पे ले जाया जाएगा और वह पर कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौझूद होंगे चुकि ये 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर प्रदेश करा त इसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गड़ चरौली का जो एटीए से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले 36 गड़ पुलिस को मिली है जे बाखे राजेश बहुत बड़ी सफलता 36 पुलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बिकुल तैसीन जैसे की राजेश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल आपरेशन इसे का जा रहे है जायर से बहते नक्सल में बॉकलार्ट भी आपर होगी और आने वाले दिनों में चुनाओ होने ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्शन लेते हैं तो इससे निपटने के लिए क्या तयारिया की जा रही है? है एक साथ जो उन्तिस लोग जो उन्तिस हार्टकोर नक्सली हैं उनको मार गिराने का जो रिकॉर्ड है अब वो छत्रीजगर फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि यह एक बड़ी सफलता है यहां पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इंफोर्मिशन केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समित डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नक्सलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहां पर ही बताया जा रहा है कि वहां पे शंकर राओ ललिटा और विजे रिड थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजे रेड़ी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नक्सल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों का परेक्शन होगा नक्सलियों के वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकिन जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हतियार थे वेपन थे उनसे यह हमला कर रहे थे और काफी चिला शोट वहाँ पे ये कर रहे थे वहाँ जो आया है उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डीजी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ समित जो अमिश्चा हैं ग्रह मंत्री उसके बाद जो प्रदेश की ग्रह मंत्री हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके से तारीफ किये और जिस तरीके से बाहत दूरी से लड़ने की उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि ह अब इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखे लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्चकों को बता रहे है और इस पूरे मामले में अब सियासत भ ही हो रही है कबरधा सही बड़ी कबर आपको बता दे पूर्व मुखी मंत्री वुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है बादपास सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार किया जा रहा है और वुपेश बगेल के इसी ब देखे पूर्व मुखी मंत्री वुपेश बगेल ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपास सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार किया आई आपको सुनवाते हैं देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खडान ने करना चाहिए सर्जिकल स्ट्राइक, एर स्ट्राइक को भी उन्होंने मलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगड की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फर्जी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुए आपको बता दे की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पोचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड पर है पियम मोदी के नेत्रितों मे नकसलवाद जल्द खत्म होगा अपने होरी लेकिन इस बार लग रहा है कि जंता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वत जनुच्जा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षा वालों ने बड़ी शबलता असिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक पूर में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप्त करें ग्रहमंत्री जी कह रहे है कि चिनवाणा सहीद पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवाणा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाख रुपे का टॉप कमांडर शौंकर राओ भी शामिल है 10 लाख रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा कि हम बात करने के लिए तयार है नकसलियों को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ओपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तक इस सबसे बड़ी बस्तर से भी खबर है और देखिये 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकेर लाया गया है 29 नकसलियों के शफ को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिये ये संख्या 29 तक जा पहुची है इसलिए जवानों की जुस्बे को सलाम करते हैं बताया जा रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलू exclusively अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भल इस नकसलियों के शब कांकेर लाए गए है और देखें इस नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्ट मौटरम टीम यहाँ पर बुलाए गई है और अब इन शबों का पोस्ट मौटरम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल उपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गड़ में अब तक नकसलियों के खिलाब सबसे बड़ी काम्यावी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए है मुटबेड को लेकर केंद्वी ग्रेमंत्री अमिच्छा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मुदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्यावी के लिए जवानों को बधाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रतु में नकसलवाद को हम समाप्त कर दो डियार जी ओम बियसेप की समक पाटी और माओ वादियों के बीच मुड़ भेड हुई इस मुड़ में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुड़ भेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुड़ भेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में बीसेफ इंस्पेक्टर और डियारजी के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल बीसेफ इंस्पेक्टर रमेश चंद्र चौधरी और डियारजी जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर रायपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजेशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाज की इप्टी सीम विजेशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्य दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग पचास की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरी से नकसली के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए है मारे गए नकसली के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया येरो रिपूर्ट, IBC 24 वाकरी लोगसबा चुनाओं के पहले ये बहुत बड़ी काम्याभी है सुरक्षा भलो के लिए और इस वक्त दो सही होगी हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है ये वो दो सही होगी है जो कल जब से खबर ब्रेक IBC 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक पहुचा रहे राजेश राज हमारे साथ आई जुड़ चुके हैं और राइपूर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन पोश्टमाटम की शुरुआत हो चुकी है कि तस्वीर सीधी आपको लाइफ दिखाते हैं यहां से कांकेर का यह इस्पताल का जो मर्चूरी है उसकी सामने की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाएगे हैं यह पुलीस के कि टीम अपनी कुछ प्रकरिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बाद समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर एसपी प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉड़ी वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने राप बस्तर के उतर बस्तर के जो एसपी है इंद्रा कलिया लेला सिला उसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहाँ पे ब्रामत किये गये थे और लाए गये थे लेकिन उन्होंने भी क रहा था कि ये बॉडिज की संख्या हो सकती है कि इसमें 30 बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सकस्फुल जो पुलिस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देरात बॉडि लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भी एक्स्क्लूसिव तस्वीर आपने आपने डिखाई है तो रात तक यहां पर वो डेट बॉडिज आ गई है अब जब हम यहां पर खड़े है पर पहुंचेंगे और बारा बजय के बादध करने पम करने में समय लागेगा 29 बॉडिया है और पहला बारा सा कांकेर में हुआ है कि जब एक साथ 29 बॉडिगों का प्यम किया जाएगा तका रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शाह जी इस्ते पहले काभी यहां पी भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्हों ने बताया था कि 39 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोस्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आज पास के जीलों से FSL की टीम बुलबाई गई है लेकिन उसके बावजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 39 पोस्ट माटम हो जाए और ये भी कोशिश की जा रही है कि आज पास के जीलों से इवन की रैपर से भी जो फ्रीजर है डेड बॉडी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहाँ पे उतने फ्रीजर नहीं है उनतीस एंकाउंटर और इतने बड़े छोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शवो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी FSL की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉडी को पैक करके और फिर बस्तर का इस पे मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहाँ पे ले जाया जाएगा और वहाँ पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौझूद होंगे चुकि ये 36 गड के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंधर प्रदेश करा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गर्चरॉली का जो एटीये से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले 36 गड पुलिस को मिली है बड़ी सफलता 36 कर पुलिस को मिली है और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को IBC 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बेकोल तैसीन जैसे की राजश में भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन इसे का जा रहे है जायर से बहुते नकसल में बॉकलाट भी आपर होगी और आने वाले दिनों में चनाओ होने है ऐसे में अगर वो बॉकलाट में कोई एक्शन लेते हैं तो इससे निपटने के लिए क्या तयारिया की जा रही है निश्चित तौर पे जिस तरीके से छोटे बेटिया ठाना अंतर का जो कल पर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मीली है निश्चित तौर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नकसरियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराश्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार् पॉइंट इन्फॉमिशन बीज्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समेथ डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसरियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पे बताया जा रहा है कि वहाँ पे प्राव ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेडी भी अगर इसमें धेर हुआ ह तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के परिक्शन होगा नकसलियों के अगर उसमें शंकर राव की मौत की पुश्टी हो चुकी है ललिता की मौत की पुश्टी हो चुकी अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निशित तौर्पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जव रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाख है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत जिस बहुत दूरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी हैं उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके यसे चौत अर्फा जवानों की बहाध्दूरी के चर्चे हैं, खुद पीम मोधी समय जो हमिशा हैं ग्रे मंत्रीं, उसके बाद प्रदेश के ग्रे मंत्रीं हैं विजे शर्मा जी उन्हों ने जिस तरीके तर तारी और जिस तरीके तर बहादोरी से लड़ने की उन्हों नह अब ही दूसरे नकसलियों की शिनाक्त होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखिए लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे हैं और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कहा है कि घटना अगर फर्जी है तो आप रवारित कीजिए हर चीज में प्रशन करना छीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने कालपनिक बताया था देखें पूर्व मोखी मंतरी बुपेश बगे ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार क्या गया है आई आपको सुनवाते हैं देखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ा ने करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बतारे कि काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्शा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड पर है पियम मोदी के नेत्रितों मे नकसलवाद जल्द खत्म होगा अपनी होरी लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप लोगी साथ जी जी प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अभूत पूरव जनुच्चा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षा वालों ने बड़ी शबलता असिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप्त कर दो ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवाडा सहित पुरी मत्यपदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबी 24 चिनवाडा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ही ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि इस तरह से नक्सलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नक्सलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाख रुपे का टॉप कमांडर शौंकर आओ भी शामलoton है तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसार सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं जो आपको एक सबसे बड़ा नकसर अभ्यान चलाए गया है और यहाँ पर जवानों को एक बड़ी सफलता मिली है तो इससे पहले भी ग्रेमंत्री विजे शर्मा यह साफ कर चुके थे कि हम बात करने के लिए तयार है नकसरियों को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उ अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 29 नकसलियों के शब को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुची ये नकसलियों के खिलाब सामने रखा हार एक प्रतिक्रिया भले वो डेपटी सीयम विजय शर्मा की हो या फिर सीयम विश्रुदेव साई की हो या फिर डियाई जी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार आईबी सुरेंडी 4 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हार एक इनफॉमेशन सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार, कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप, लाल गड़ में जवानों का शौरिय, 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है, कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत, कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं, मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है, पियम मोदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा, तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बधाई दी, खबर है, मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं, उनका उपचार किया जा रहा है, घायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है, यह एतिहासिक सफलता है, अभी तक कि सबसे बड़ी सफलता है, इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ, इस सिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है, हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो, वो लोग वार्ता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं। मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली माधवी ललिता भी शामिल है। मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए हैं। इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंद्र चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है। ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाज की। इप्टी सेम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया। ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है। उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी। फिलाल क्रॉस फाइरिंग बंध है लेकिन सर्चिंग जारी है। ADG NT नकसली के जवानों के शारी से नकसली के प्रताप पूर कमीची का खात्मा हो चुका है। गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं। मारे गए नकसली के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया। यह रिपूर्ट, IBC 24 तो वाकरी लोगसबा चुनाओं के पहले यह बहुत बड़ी काम्याभी है सुरक्षा भलो के लिए और इस वक्त दो सही होगी है हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है। देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी कहा जा रहा है कि शायद नकसलीयों के जो डेथ रिपोर्ट है और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है। पोस्टमाटम की शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश। देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्टमाटम की शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते हैं यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मरचुरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखे आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गये हैं यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पताल में पोस्टमाटम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी शुरू हुई है जो यह सही होगी भी बता रहे है और जो सूतर के जो एसपी है इंद्रा कल्या एलिया सिला उनसे बाचीट की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद यह सभी बॉडिज वहां पे बरामत किये गये थे और लाए गये थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि य लेकिन उन्तीस बॉडिज रिकावर है यह तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और यह चतीस गड़ के इतिहास में आप तक का सबसे बड़ा सबसे सकसफुल जो पुलीस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देर रात बॉ है एति आन्यटी में आपने ध्यान लिए खूद बेजय उसमें बांच में बांखकर लाए गया घाड़ी ज्यक्ति करेंगी चुकी आपर पोउचेंगे और करने में समय लगेगा उन्तिस बॉडिया है और पैला बारा सा कांकर में हुआ है कि जब एक साथ उन्तिस बॉड़ी को का पीम किया जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इस्ते पहले कभी मेरी जी जानकारी जब समय कामकार हूँ मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्ति लिए इंकाउंटर हुआ है तो अच्छा एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 39 डेट बॉड से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेट बॉडी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है 29 इंकाउंटर और इतने बड़े छोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर और वहां पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चुकि यह 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हाउंड जो आंदर प पुलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए मिल्कुल तैसीन जैसे की राजश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इससे का जा रहा है जायर से बाते नक्सल में बॉकलाट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चुनाओ होने ऐसे में अगर वो बॉकलाट में कोई एक्शन लेते हैं तो बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नक्सलियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड को नक्सलियें उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 गर फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहाँ पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इंफोर्मिशन बेस्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें ब हाँ पे शंकर राव ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नक्सल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेडी भी अगर इ उसमें शंकर राव की मौत की पुष्टी हो चुकी है ललिता की मौत की पुष्टी हो चुकी है अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नक् त्यार थे वेपन थे उन से ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पर काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत जिस बहुत दूरी से वहां पीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी हैं उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक की और जिस तरीके बात दूरी से लड़ने की उन्होंने काबिले तारीफ उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हमाँ पचास से जादा नकसलियों के बड़ी इंपूर्ट तैसीन देखिए जैसे कि आप बता रहे हैं अभी जो शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे है और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी ख़वर आपको बता दे पूर्व मुखी मंतरी बुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है भाजपस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदि स्ट्राइक को भी आपने काल्पनिक बताया था देखें पूर्व मुखी मंतरी बुपेश बगेल ने बहत बड़ा बयान दिया भाजपस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका क कर गिरफतार किया आई आए आपको सुनवाते हैं उन्होंने क्या खात और किस तरह से सीमसाय ने पलटबार किया है अब हिसे चार मेने में वह त्यूर्व में उन्होंन दाखने पर दाते आदवासियों को बंद करने कि जानतार जान आ रही है देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ा नहीं करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एरिस्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है, छत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं, यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल आपरेशन हुआ है, आपको बता दे कि काकेर में मुटबेड में 29 नकसली मारे गये है चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है पेम मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंदवारा में रोट सो कर रहे हैं, भववे रोट सो है, बड़ी संक्या में चिंदवारा की जनता ग्रैमंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहुची है मत्यप्रदेश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जन्ता पार्टी जितने जा रहे है जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे है और चिन्दवारा लंबे अर्से से बीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जन्ता आप लोगी साथ ले जी जी इस प्रकार का रोड सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वत जनुच्चा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षा बालोन एक बड़ी शबलता आसिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप्त करते हैं ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवाडा सहीद पुरी मत्यवदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवाडा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गया है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गया है कांकेर जिला अस्पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे प्रतिक्रियाई सामने आई है और देखिए सब बहुत खुश है और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे हैं कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलियों को मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगी बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो ख़बर सामने आ रही है उसके रुसार सबसे बड़ी ख़बर इस वक्त हम आपको दिखा रहे है जो आपक सबसे बड़ा नकसलियों को बात करना होगा लेकिन जिस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाय सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापुर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तक ये सबसे बड़ी बस्तर से भी ख़बर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अब्डेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 29 नक्सलियों के शव को पहरी ही सूचना मिल रही थी कि 12 नक्सलियों को मार गिरा गया फिर ये जो संक्या हुई वो 19 तक पहुची है ये संक्या 29 तक जा पहुच के फ़रेशन है। बहले वो डेपटी CM विजेशर्मा की हो या फिर CM विश्रुदेव साही की हो या फिर डियाईजी नकसल आपरेशन की हो तो लगातार IB24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हारे के इंफॉर्मेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ यह अभी एक सबसे बड़ा नकसल आपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिया 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब निर्णा एक मोड़ पर है पियम मोदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बधाई दी स्युक्त पाटी और माओं वादियों के बीच मुडबेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है मैं बधाई देता हूँ कि स्थिती बस्तर में सांती बाहली के जिश्टी से यह बड़ी सफलता है हालाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुड़़ा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर रायपूर लाया गया है ग्रिमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाज की जव्टी सेम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बधाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरी कोशिश की जाएगी पूरा प्रियास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्सी दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नक्सल अपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नक्सली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नक्सलियों के प्रताप पूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नक्सलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नक्सलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको ने करके क्या इंफर्मेशन है पोस्ट माटम के शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट माटम के शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का ये अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए हैं ये पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पताल में पोश्ट माटम करने वाले की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी और जो अइसके सामने इस पी परेस कांटिया के सामने बाते रखे डेट बाड़ी वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने उतर बस्तर के जो S.P. है इंद्रा कलिया लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडीज वहाँ पे ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे कि ये बॉडीज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहाँ पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जवान वहाँ पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वो संक्या भी बढ़े लेकिन उन 30 बॉडीज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इति तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भेजी भी एक्स्कुलिसिव तस्वीर आपने आपने डिखाई है तो रात तक यहां पर डेट बॉड़िज आ गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की क्या प्रक्रिया होनी है दिखिए लगपक नंठाई बज़े का सब सब्सक्राइब को लाए गया दो गाड़ी में बरकें डेट बड़ी को लाए गया था आपने ध्यान दिया होगा कि जो हमने विज्व बेजे हैं उसमें बांस में बांग कर लाया गया था अभी जो पिसल की पहुंची है बाड़ी को बश्तित करेगी चुकि आला दिकारी य जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी यहां पी हुई हुई है मेरी जियो जानकारी कि मैं कामकार हो मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्त लिए इंकाउंटर हुआ है तो अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना वो सारी के सारे 29 पॉर्ट माटम हो जाए और ये भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जिलो से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेट बॉड़ी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है 29 इंकाउंटर और इ और फिर ग्राइपो ये जो बस्तर का इस पे मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पे ले जाया जाएगा और वहां पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चुकि ये 36 गड़ के इतिहास में ही नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सकसे से सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हाउंड जो आंधर पुदेश करा तिलांगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गर्चरावली का जो एटीए से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलत पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इससे का जा रहे है जायर से बाते नक्सल में बॉकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चनाओ होने ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्शन लेते हैं तो इससे निपटने के लिए क्या तयार्या की ज जा रहा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नक्सलियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड कोर नक्सलिये हैं उनको मार ग information based केंप जो एक operation किया गया था जिसमें बीस एफ समित डियार जी स्टी एफ जिला बलके करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहां पर बताया जा रहा है कि वहां पर शंकर राव ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेडी भी अगर इसमें धेर हुआ तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के परिक्षण होगा नकसलियों के अगर उसमें शंकर राव की मौट की पुष्टी हो चुकी है ललीता की मौट की पुष्टी हो जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हतियार थे वेपन थे उनसे ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे व हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौधरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डीजी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीक कि उन्होंने काबिले तारीफ उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हुआ पटास से जादा नकसलियों की बड़ी इंपूर्ट तैसीन देखी जैसे कि आब बता रहे है अभी जो डो टॉप लीडर कमांडो थे उनके बारे में तो सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी कबर आपको बता दे पूर्व मुखी मंतरी बुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है भाजपास सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार किया जा रहा है और बुपेश बगेल के आपने काल्पनिक बताया था देखे पूर्व मुखी मंतरी बुपेश बगेल ने बहत बड़ा बयान दिया भाजपास सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार किया आई आपको सुनवाते हैं और उन्होंने क्या खात और फिर किस तरह से सीमसाय ने पलटबार किया अब देखे हर चीज में इनको ब्रसंचिन खडान ने करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एरिस्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगड की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बतारे कि काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड पर है पियम मोदी के नेत्रितो में नकसलवाद जल्द खत्म होगा अम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्व जनुच्चा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षा वालों एक बड़ी शबलता असिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप्त कर दो ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवाडा सहित पुरी मत्यपदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवाडा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिला अस्पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि इस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाख रुपे का टॉप कमांडर शौंकर राओ भी शामिल है 10 लाख रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पाच घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक कई प्रतिक्रियाएं सामने आई है और देखिए सब बहुत खुश है और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे है कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलियों को मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगी बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा कि हम बात करने के लिए तयार है नकसलियों को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तकी सबसे बड़ी है बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 29 नकसलियों के शब को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर यह जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए यह संख्या 29 तक जा पहुची यह नकसलियों के खिलाब यह अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुसमे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्स्क्रूजिबली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया बहले वो डेपटी सीम विजेश शर्मा की हो या फिर स नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हर एक इंफॉर्मेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुडिया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि उन्ती इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखे 29 नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्ट मॉटम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्ट मॉटम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ओपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मोदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रतु में नकसलवाद को हम समाप कर दो डियार जी ओम बियसेप की समक्त पार्टी और माओ वादियों के बीच मुड़ भेड हुई इस मुड़ भेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुड़ भेड में तीन जवान घायल भी हुए है उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिती सम अभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ कि स्थिती बस्तर में सांती बहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो लोग वारता के लिए तयार हो और विकास की मुझधारा से जूड जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए हैं इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सेम विजशर्मा ने इसे बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बढ़ाई देता हूं साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्सी दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग पचास की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंध है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरी से नकसली के प्रताप पूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनेस्तल से 7 AK47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए है मारे गए नकसली के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 वाकरी लोगसबा चुनाओं के पहले यह बहुत बड़ी काम्याबी है सुरक्षा बलो के लिए और इस वक्त दो सही होगी हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है, यह वो दो सही होगी है जो कल जब से खबर ब्रेक आईबी से 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट, पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक पहुचा रहे राजेश राज हमारे साथ ताही जुड़ चुके है, और राइपुर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन, सबसे पहले रुक कर लेते हैं कांकेर का, राजेश राजेश अभी वाह पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं, और एक बात यह की, यह भी का जा जा र यह अस्पताल का जो मरचूरी है, उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप, और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गये हैं, यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहाँ पर नज़र आएंगे, एफसल की टीम नज़र आएगी, अस्पताल में प भबता इन सारे बोडिस को ले करके कांकेर, एसपी प्रेस कांफिरेंस करें, मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें, डेट बोडि वहाँ पे कांट होगी, और देर रात हमने रैपो बस्तर के जो एसपी है, इंदरा कलिया लेला सिला, उनसे बाचीत की थी, और उनके मताब रही थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था, तो अल सुभा आज जब वहाँ पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जवान वहाँ पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वो संक्या भी बढ़े, लेकिन उन 30 bodies recover है, ये तमाम बातों से दिखाई, आपने वो तस्वीरे भी एक्स्कुलुसिव तस्वीर आपने आईवी संटी 24 पर दिखाई है, तो रात तक यहां पर वो dead bodies आ गई है, अब जब हम यहां पर खड़े हैं, आगे की क्या प्रक्रिया होनी है? जो है, बारा बजे के बाद प्रक्रिया सुरू की जाएगी, क्योंकि प्रक्रिया करने में समय लगेगा है, उन 30-29 बॉडिया है, और पहला बारा सा कांकेर में हुआ है, जब एक साथ 29 बॉडियों का प्रक्रिया जाएगा, इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी प्रक्रिया जाएगी, जब समय कामकार हूँ, मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्रिया इंकाउंटर हुआ है, तो अच्छा एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे, कल ही हमारी बात बहु रही थी, यहां के SP से, और उन्होंने बताया था कि 29 को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनाती होगी, क्योंकि आसपास के जिलो से, FSL की टीम बुलबाई गई है, लेकिन उसके बाबजूद, यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में, वो सारे के 29 पोश्ट माटम हो जाए, और यह भी कोशिश की जा रही है, कि आसपास क की टीम भी बुलाई गई है, और बाहर से शौबो को सुरक्षित रखने के लिए, डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है, जैसा कि हमारे स्वयूग अमित ने बताया, कि अभी FSL की कुछ प्रक्रिया होनी है, और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके, और फिर ग्राइपो यह जो बस्तर का, इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का, वहाँ पे ले जाया जाएगा, और वहाँ पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे, चुकि यह 36 गड़ के इतिहास में ही नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में, अब तक सब सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हाँड जो आंधर पुदेश करा तिलांगाना करा, उसने भी इतने जादा एक साथ इनकाउंटर नहीं किये है, गर्चरावली का जो ATS महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है, बाके राजेश बहुत बड़ी सफलता चोटीसकर पुलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को IBC 24 भी सलाम करता है, तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए, बिकुल तैसीन जैसे की राजेश ने भी का कि पूरे देश में सबसे इसको बड़ी सफलता है, इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है, क्योंकि अभी तक की अगर बात करें, तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नकसरियों को धेर करना, ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था, अब ये जो नाम ह एक साथ जो 29 लोगों, जो 29 हार्ड कोर नकसरियों हैं, उनको मार गिराने का जो रिकॉर्ड है, अब वो 36 गर फोर्स के नाम हो गया है, क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है, यहाँ पे आपको बता दे, कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इंफोर्मिशन बेस्ट के गया था, जिसमें बीएसेफ समित डियार जी, स्टी एफ, जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसरियों को मारा गया है, और निश्चित तोर पे वहाँ पे बताया जा रहा है, कि वहाँ पे शंकर राओ, ललिटा और विजे रिडी, ये एक बड़े नाम है जो कह सकते हैं की परताबूर जो आपूजमान अलाके में एक वर्चस रखती थी, तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजे रिडी भी अगर निश्चित तो निश्चित तोर पे पूरे अबूजमान में नकसरियों, ये जानकार मानते हैं, लेकिन जिस तरीके से मौत की पुष्टी हो चुकि अगर विजय रिड़ी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निशित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजय रिड़ी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हम पे ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निशित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत जिस बहुत दूरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमार जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौधरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डीजी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको क चौध अर्फा जवानों की बहात्दूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समिugh जो आमिश जाह हैं उसके बाद जो प्रदेश की ग्रह नंतरी है विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके से तारीफ कि और जिस तरीके से बाहत्गरी से लटने की उन्होंने बारे में तो शिनाक कुनकी हो गई है लेकिर इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलीओं की शिनाक होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखिए लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रह है और भुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सीम विश्रुदेव साय ने पल अड़वार किया है उन्होंने कहा है कि घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजे हर चीज में प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने कालपनिक बताया था आई आपको सुनवाते हैं और उन्हें क्या खात और फिर किस तरह से सीम साय ने पलटवार किया अगर फर्जी के रखते हर चीज में इनको ब्रसंचिन खडान ने करना चाहिए सर्जिकल स्ट्राइक को भी उन्होंने वलब कालपनिक कहा और यह तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फर्जी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बतारे कि काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गया है चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है पेम मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा जो 39 शीटे जितने का दावा कर रहे है और चिंदवारा लंबे अर्थे से बीजेपी काम्याब नहीं होरी लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्व जैनुच्छा है पूरा चिंदवड़ा मोदी जी के साथ है सुरक्षा वालों ने बड़ी शबलता असिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप्त कर दो ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवादा सहीद पुरी मत्यवदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवादा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नक्सलियों के शब अब कांकेर लाएगा है देर रात सभी 29 नक्सलियों के शब कांकेर लाएगा है कांकेर जिला अस्पताल में शबो को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नक्सली लगा तार चनौती दे रहे थे पास घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक कई प्रतिक्रियाएं सामने आई है और देखिए सब बहुत खुश है और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे है कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नक्सलियों को मार गिराया गया है तो पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगी बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नक्सलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा पहले जाए सामने आ रही थी भले वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडागा हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल उपरेशन इंतीस नक्सलियों को मार गिराया गया है आज तकी सबसे बड़ी ये बस्तर से भी खबर है और देखिए उनतीस नक्सलियो तक जा पहुचिए नकसीले के खिलाब या अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्बे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि 29 नकसलियों के शब कांके लाए गया है और देखिए 29 नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्मौत्रम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इ नकसल उपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय अब तक नकसलियों के खिलाफ सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मा मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्णा एक मोड़ पर है पीम मोदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रतु में नकसलवाद को हम समाप कर दें डियार जी ओम बियसेप की समक्त पार्टी और माववादियों के बीच मुड़ भेड हुई इस मुड़ भेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुड़ भेड में तीन जवान घायल भी हुए है उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिती सम यही जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ कि स्थिती बस्तर में सांती बहली की जिष्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो लोग वार्ता के लिए तयार हो और विकास की मुझधारा से जूड जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए हैं इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेज चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाज की जिप्टी सेम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बधाई देता हूं साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्य दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रॉस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरी से नकसली के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनेस्तल से 7 AK47, 3 LMG समेथ कई अत्याधूनिक हतियार बरामत किये गए है मारे गए नकसली के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 वाकरी लोगसबा चुनाओं के पहले यह बहुत बड़ी काम्याबी है सुरक्षा भलो के लिए और इस वक्त दो सही होगी हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है यह वो दो सही होगी है जो कल जब से एक खबर ब्रेक IBC 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक पहुचा रहे राजेश राज हमारे साथ आई जुड़ चुके हैं और राइपूर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन पोश्टमाटम की शुरुआत हो चुकी है कि तस्वीर सीधी आपको लाइफ दिखाते हैं यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामने की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गये हैं यह पुलीस के टीम अपनी कुछ प्रकरिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर एसपी प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉड़ी वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने रैपो बस्तर के उत संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहाँ पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जवान वहाँ पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वो संक्या भी बढ़े लेकिन उन तीस बॉडिज रिकावर है यह तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और यह चटीस गड़ के इतिहास में आप तक का सबसे बड़ा सबसे सकसफुल जो पुलीस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देर एक साथ बॉड़ी को लाए गया था आपने ध्यान दिया होगा कि जो हमने विजॉल बेजे हैं उसमें बांस में बांग कर लाए गया था अभी जो पिसल की पुछी है वाड़ी को बश्टित करेंगी चुकी आला दिकारी यहां पर पहुंचेंगे और उनका बश्टित करके करने में समय लगेगा 29-29 बॉड़िया है और पहला बारा सा कांकेर में हुआ है कि जब 17-29 बॉड़ी को का पीम किया जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी मेरी जी जानकारी जब समय कामकार हूँ मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्त लिए इंकाउंटर हुआ है तो अच्छा एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 29 डेट से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेट बॉडी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है 29 इंकाउंटर और इतने बड़े छोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर और वहां पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चुकि यह 36 गड़ के इतिहास में ही नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर पु पुलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बिकल तैसीन जैसे की राजश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इसे का जा रहा है जायर से बहते नक्सलों में बॉकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चनाओ होने ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्शन लेते हैं तो बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नक्सलियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड को नक्सलियें उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 गर फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहाँ पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इंफोर्मिशन बेस्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें ब हाँ पे शंकर राव ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नक्सल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेडी भी अगर इसमे शंकर राव की मौत की पुष्टी हो चुकी है ललिता की मौत की पुष्टी हो चुकी है अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नक्सल में क विजह लिदी भी लेकिं जिस तरीके से हमारे ज़वान जो हमने बात करी जो गायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हत्यार थे वेपन थे उनसे ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहाँ पे ये कर रहे थे वहाँ का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्च्चत तर्पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने जिस बहत दुरी से वहाँ लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो BSF के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौधरी से जो हमारी बात हुई उन्हों का उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में छोट लगीये अब इसमें बता दे कि आज जो है डी जी बीसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिकरम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समेट जो अमिश्चा हैं ग्रह मंतरी उसके बाद जो प्रदेश की ग्रह मंतरी हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके से तारीफ किये और जिस तरीके से बाद दूरी से लड़ने की उन्होंने काबिले तारीफ उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हुआँ पचास से जादा नकसलियों की बड़ी इंपुर्ट तैसीन देखि शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे हैं और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी ख़बर आपको बता दे पूर्व मुखी मंत्री बुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है भाजपास सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आद स्ट्राइक को भी आपने काल्पनिक बताया था देखे पूर्व मुखी मंत्री बुपेश बगेल ने बहत बड़ा बयान दिया भाजपास सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार क्या गया है आई आपको सुनवाते हैं उन्होंने क्या खात और फिर किस तरह से सीमसाय ने पलटवार किया देखे हर चीज में इनको ब्रसंचिन खडान ने करना चाहिए सर्जीकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यही कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बता दे कि काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गया है चिंदवारा पोचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्शा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड पर है पिया मोडी के नेत्रीतों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा इसे से पीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वाद जनुच्चा है पूरा चिंदवारा मोडी जी के साथ है सुरक्षा वालों एक बड़ी शबलता हासिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोडी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप्त करते हैं ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवादा सहीद पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवादा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में ढेड नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं पोस्त मॉटन के लिए ये दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाव से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लगा तार चनौती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकस सामने आई हैं और देखें सब बहुत खुश हैं और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे हैं कि चुनाव के ठीक पहले 29 नकसलीों को मार गिराया गया है तो पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगी बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापुर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीों को मार गिराया गया है आज तक ही सबसे बड़ी है बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीों को मार गिराना कोई 29 तक जा पहुचिए नकसलीों को खिलाब गया अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुसमे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुए है जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 उने हर एक खबर हर एक पहलू exclusively अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया बहले ही वो डेपटी सीम विजय शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साई की हो या फिर डिया जी नकसल आपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे प बुलाए गई है और अब इन शबों का पोस्ट मौटम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल आपरेशन लाल लडाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्णा एक मोड पर है पियम मोदी के नित्रत्यु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बधाई दी कि स्वक्त पाटी और माओं आदियों के बीच मुडबेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा अधिकारियों को मैं बधाई देता हूँ मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में बीएसेफ इंस्पेक्टर और डियारजी के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल बीएसेफ इंस्पेक्टर रमेश चंद्र चौधरी और डियारजी जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर रायपूर लाया गया है ग्रिमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने इसे बस्तर पूलिस का नकसलवात पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बढ़ाई देता हो साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्य दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुक्त धारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग पचास की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी कहा जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको ने कर कि क्या इंफरमेशन है आप पोस्टमाटम के शुरूअट हो चूड़ी है क्या राजेश देखेंज पहले आपको जवाब देदीho पोस्टमाटम के शुरूअट हो चूड़ा चूड़ी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए हैं यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नज़र आएंगे एफसल की टीम नज़र आएगी अस्पताल में पोश्ट माटम करने वाली की टीम नज़र आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्ट माटम अभी शुरू नहीं हुई है जो ऐसा की हमारे सही होगी भी बता रहे है और जो सूत की थी और उनके मुताबिक करीब पांस सारे पांस बिजे तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहां पे ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहां पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जवान वहां पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वो संक्या भी बढ़े लेकिन उन्तीस बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सकस्फुल जो पुलीस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देर रात बॉडि लेकर के आए हैं दो गारियों में हमने अब जो आपने ध्यान दिया होगा कि जो आमने बेजे हैं उसमें बांस में बांध कर लाया गया था अभी जो पिसल की पहुंची है बाड़ी को बश्चित करेंगी चुकि आला दिकारी यहां पर पॉंचेंगे और उनको बश्चित करके जो प्रेस कॉन्फेंस होनी है का रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी यहां पी हुई है मेरी जियो जानकारी किसे मैं कामकार हो मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्त में लिए इनकाउंटर हुआ है तो अच्छा एक चीज़ और भी अपडेट करना चाह कि आसपास के जिलो से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेट बॉडी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है उन्तीस इनकाउंटर और इतने बड़े छोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाए तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शौबो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोग अमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉडी को पैक करके और फिर ग्राइपो ये जो बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पर ले जाया जाएगा और वहां पर कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चुकि ये 36 गड़ के इतिहास में ही नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में इतनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले 36 गड़ पुलिस को मिली है जे बाखे राजेश बहुत बड़ी सफलता 36 गड़ पुलिस को मिली है और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़ लेए जिस तरीके से छोटे बेटिया ठानादर का जो कल पर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मिली है निस्प तो पर ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सा हाड को नकसरीयों को धेर करना यह सिर्फ अभी तक महाराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब यह जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 फोर्ड को नकसरी हैं उनको मार गिराने का जो रिकॉर्ड है अब वो 36 फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि यह एक बड़ डियार जी, स्टीएफ, जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसरीयों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पे बताया जा रहा है कि वहाँ पे शंकर राव, ललिता और विजयरेडी यह एक बड़े नाम है नकसरी के जिसमें जो कह सकते हैं कि परत निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है, यह जानकार मानते हैं, लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के परिक्षन होगा नकसलियों के, अगर उसमें शंकर राव की मौत की पुष्टी हो चुकी है, ललिता की मौत की पुष्टी हो चुक हमारे जवान जो हमने बात करी, जो घायलों के जो जवान आये हैं, उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में, काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे, जो हतियार थे, वेपन थे, उनसे यह हमला कर रहे थे, और काफी चिला चोट वहां पे यह कर रहे थे, वहा आरे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौधरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डीजी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उ जिस तरीके से चौध अर्फा जवानों की बाहदुरी के चर्चे हैं खुद पीएम मोदी समीit जो अमिश साह है ग्रह मंतरी उसके बाद जो प्रदेश की ग्रह मंतरी है विज्य शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके तर तरीफ किये और जिस तरीके बाहदूरी से लड़ने क उन्होंने काबिले तारीफ उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हुआ पटास से ज्यादा नकसलियों की बड़ी इंपूर्ट तैसीन देखिए जैसे कि आप बता रहे हैं अभी जो टॉप लीडर कमांडो थे उनके बारे में तो श स्यासत भी हो रही है कबरधा से ही बड़ी ख़बर आपको बता दे पूर्व मुखी मंत्री बुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है बादपास सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार किया जा रहा है और बुपेश भी आपने काल्पनिक बताया था देखें पूर्व मुखी मंत्री बुपेश बगेल ने बहत बड़ा बयान दिया भासपास सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार क कि आगया है आई आपको सुनवाते हैं उन्होंने क्या खात और फिर किस तरह से सीमसाय ने पलटवार किया अधिया है अधिया है अधिया है अधिया है अधिया है देखे हर चीज में इनको रसंचिन खड़ा नहीं करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एरिस्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगड की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बता दे की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है पियम मोदी के नेत्र इससे बाच्चित करूंगा ग्रमंत्री जी क्या लगता है इस बार मिसन चिंदवारा सक्सेस हो जाएगा मत्या प्रदेश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जनता पार्टी जीतने जा रहे हैं जो 29 सीटे जितने का दावाक कर रहे है और चिंदवारा लंबे आर्से से पीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जंता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वत जैनुच्चा है पूरा चिंदवड़ा मोधी जी के साथ है सुरक्षा वालों एक बड़ी शबलता असिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोर में आने वाले कुछी समय में मोधी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिंदवाड़ा सहित पुरी मत्वदेश की 29 से 29 सिटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेक पटिया आईबिस 24 चिंदवाड़ा इसन में 29 नक्सलियों को मार गिराया गया है और इसमें 25 लाख रुपे का इनामी नक्सली लीडर शंकर राओ भी धेर कर गया गया यसके साथ ही 10 लाख रुपे की इनामी नक्सला ललिता को भी मार गिराया गया है कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नक्सलियों के´शब अब कांकेर लाइगा है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिला अस्पताल में शबो को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए ये दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लगा तार चनाओती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शौंकराओ भी शामिल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पाच घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक प्रतिक्रिया है सामने आई है और देखें सब बहुत खुश है और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे है कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलियों को मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगी बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा कि हम बात करने के लिए तयार है नकसलियों को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो, बीजापुर हो या फिर कोंडा गां हो, कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल आपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी है बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 29 नकसलियों के शब को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर य ये संख्या 29 तक जा पहुचिए नकसीलेव के खिलाब ये अब तक सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुजबे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलू exclusively अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया बहले वो डेपटी CM विजय शर्मा की हो या फिर CM विश्रुदेव साई की हो या फिर DIG नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हर एक इ सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार, कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप, लाल गड़ में जवानों का शौरिय, 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है, कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत, कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं, मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्णा एक मोड़ पर है, पियम मुदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा, तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी, हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है, और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में, आने वाले कुछी समय में, मोदी जी के नेत्रतु में, नकसलवाद को हम समाप कर दें। डियार जी ओम, बियसेप की स्वक्त पार्टी और माववादियों के बीच मुड़ भेड हुई, इस मुड़ भेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है, मुड़ भेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं, उनका उपचार किया जा रहा है, घायल जवानों की स सित्वी समान्य और खत्रे से बाहर है, यह एतिहासिक सफलता है, अभी तक कि सबसे बड़ी सफलता है, इस मुड़ भेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ, इस सित्वी बस्तर में सान्ती बहली की जिष्टी से यह बड़ी सफल मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली माधवी ललिता भी शामिल है, मुडवेड में बीस एफ इंस्पेक्टर और डी आरजी के दो जवान घायल हुए है, इसमें घायल बीस एफ इंस्पेक्टर रमेश चंद्र चौधरी और डी आरजी जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर रायपूर लाया गया है, ग्रिमंत्री विजय शर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की, डिप्टी सेम विजय शर्मा ने इसे बस्तर पुलिस का नकसल वा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है, वो उसी का एक हिस्सा है, तो निस्सी दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है, उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी, फिलाल क्रॉस फाइरिंग बंध है लेकिन सर्चिंग जारी है ADG NT नकसलियों के जवानों के शौरी से नकसलियों के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है, गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं, मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया, वियरो रिपूर् ABC24 सरा क्या चल देख रहे हैं, और एक बात ये कि ये भी कहा जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है और भी बढ़ सकती है, क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है, इसको लेकर कि क्या इन्फोर्मेशन है, पोस्टमाटम की शुरु ये पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहाँ पर नजर आएंगे, एफसल की टीम नजर आएगी, अस्पताल में पोस्टमाटम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी, वो प्रक्रिया अभी शुरु हुई है, लेकिन पोस्टमाटम अभी शुरु नह उतरबस्तर के जो एसपी है, इंद्रा कलिया लेला सिला, उनसे बाचीट की थी, और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस मेजे तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी, उसके बाद ये सभी बॉडिज वहाँ पर बरामत किये गए थे, और लाए गए थे, लेकिन उन्होंन कवर है, ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है, और ये 36 गड़ के इतिहास में आप तक का सबसे बड़ा, सबसे सकस्फुल जो पुलीस ऑपरेशन वो है, हमारे जो कांकेर के साथ ही है, अमित उनसे बातचीत करेंगे, अमित देर रात बॉडि लेकर के आए हैं, दो ग अपने ध्यान दिया होगा कि जो हमने विज्वल भेजे हैं, उसमें बांस में बांग कर लाया गया, अभी जो पिसल की टीप पहुंची है, बाड़ी को बवस्तित करेंगी, चुकी आला दिकारी यहां पर पहुंचेंगे, और अभी उनको बवस्तित करके जो प्रेस किया जाएगा, तका रिकॉर्ड होगा, इतनी बड़ी संख्या शायदी, इससे पहले कभी यहां पी हुई हुई है, अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे, कल ही हमारी बात बहु रही थी, यहां के SP से, और उन्होंने बताया था कि 29 डेट बाड़ी को एक द पूशिश की जा रही है कि आसपास के जीलो से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है, डेट बाड़ी को रखने के लिए, उसको बुलाने की बात चल रही है, क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है, 29 इंकाउंटर और इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में, वो ह ख्याले है उत्तरबस्तर का, वहां पे ले जाया जाएगा, और वहां पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे, चुकि यह 36 गड़ के इतिहास में ही नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में, अब तक का सबसे बड़ा सक्सेस है बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंधर पुदेश करा तिलांगाना करा, उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है, गर्चरावली का जो एटीए से महराष्ट का, उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है, जितनी बड़ी सफलता पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इससे का जा रहा है, जायर से बाते नक्सलों में बॉकलार्ट भी आ पर होगी, और आने वाले दिनों में चुनाओ होने हैं, ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्शन लेते हैं, तो इससे निपटने के लिए क्या बड़ी सफलता है, इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है, क्योंकि अभी तक की अगर बात करें, तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नक्सलियों को धेर करना, ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था, अब ये जो नाम है, ए इस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इंफोर्मिशन बेज्ट केंप जो एक ऑप्रेशन किया गया था, जिसमें बीएसेफ समित डियार जी, स्टी एफ, जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नक्सलियों को मारा गया है, और निश्चित तोर पे वहाँ प जो अबुजमान अलाके में एक वर्चस रखती थी, तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजए रेड़ी भी अगर इसमें धेर हुआ है, तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नक्सल का खात्मा हो गया है, ये जानकार मानते हैं, लेकिन जिस तरीके से अ बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है, क्योंकि वो जो इलाका है, वो एक वो ये बड़ा नाम है नक्सल में, कि विजए रेड़ी भी, लेकिन जिस तरीके से हमारे जवान, जो हमने बात करी, जो घायलों के जो जवान आये हैं, उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी अफनाक है, लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत दूरी से वहान लड़े हैं, गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे, जिस तरीके से हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौधरी से जो हमारी बात हुई, उन्होंने बताया कि उसक अच्छा वाकि जो देश में रहनी हैं, उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है, इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था, वो अभी स्थागित हो गया है, लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहाद्दूरी के चर्चे हैं, खुद पीम मोदी समित जो अमिश्चा हैं, ग्रह मंत्री, उसके बाद जो प्रदेश की ग्रह मंत्री हैं, विजे शर्मा जी, उन्होंने जिस तरीके से तारीफ किये और जिस तरीके से बाहत्दूरी से लड़ने की उन्होंने बताया है, अब अगर बात करें, तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि ह पतास से ज़्यादा नकसलियों की एक बड़ी इंपूर्ट तैसीन देखी जैसे कि आप बता रहे हैं अभी जो दो टॉप लीडर कमांडो थे उनके बारे में तो शिनाक कुनकी हो गई है लेकिर इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक होना बाकी और हो सकता है कि क आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और भुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सीम विश्रुदेर साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि ये घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजे हर चीज में प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर् आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार क्या गया है आई आपको सुनवाते हैं उन्होंने क्या खात और किस तरह से सीमसाय ने पलटवार किया अधिए चार मेंने में वो फर्जी इंतांकर भी पूमें भी घृति भी है और फर्जी किरफतारियां भी धक्सली बताते आदवासियों को बंद करने की जानतार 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 आ लिए है देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ानी करना चाहिए सर्जीकल स्ट्राइक एर स्ट्राइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फर्जी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ आपको बतारे कि काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड पर है पियम मोदी के नेत्रितों म नकसलवाद जल्द खत्म होगा अपनी होरी लेकिन इस बार लग रहा है कि जंता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वाद जैनुच्चा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षा वालों एक बड़ी शबलता असिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप्त कर दो ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवाडा सहित पुरी मत्यवदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवाडा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाख रुपे का टॉप कमांडर शौंकर राओ भी शामिल है 10 लाख रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पाच घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक कई प्रतिक्रिया है सामने आई है और देखिए सब बहत खुश है और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे है कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलियों को मार गिराया गया है पोस्ट मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगी बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा कि हम बात करने के लिए तयार है नकसलियों को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी ये बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकेर लाया गया है 29 नकसलियों के शफ़ को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर यह जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए यह संख्या 29 तक जा पहुची यह नकसलियों के खिलाब गया अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुसमे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि ती 13 जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्स्क्लूजिवली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया बहले वो डेपटी सीम विजेश शर्मा की हो या फिर आपको सबसे पहले हर एक इन्फरमेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुडिया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि 19 इस नकसलियों के शब कांके लाए गया है और देखिए 19 इस नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्मौ सबसे बड़ा नकसल उपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरियों 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाफ सबसे बड़ी कांकेर के चोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड पर है पियम मोदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बधाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा हैं और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रतु में नकसलवाद को हम समाप कर दो डियार जी ओम बियसेप की समक पाटी और माओ आदियों के बीच मुडबेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिती समान्य और खत जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ कि स्थिती बस्तर में सांती बहली की जिष्टी से यह बड़ी सफलता है हालाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुड़़ा से जूड जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए हैं इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंद्र चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाज की डिप्टी सेम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्सी दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुक्त धारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रॉस फाइरिंग बंध है लेकिन सर्चिंग जारी है सर्चिंग के दोरन बिना गुंडा कोर्टा जंगल में सुरक्षाबन ये मावदी के बीच मुद्बेड हुई मुद्बेड के पशाद अब तक लाकर के सर्चिंग में कुल 29 मावदी के रड़का डेट बाडी बरामत कीगे काफी बड़ी संक्या में EK47, इनसास, कैसला, कार्बेट 303 ये अन्य हधिया ये गौडा बाल भी गटनासल से बरामत कीगे बीएसेफ और डियारजी के जवानों के शौरि से नकसलियों के प्रतापूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनासल से 7 AK47, 3 LMG समेथ कई अत्याधूनिक हथियार बरामत किये गए हैं मारे गटनासलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया ये रिपूर्ट, IBC 24 वाकरी लोगसबा चुनाओं के पहले ये बहुत बड़ी काम्याभी है सुरक्षा भलो के लिए और इस वक्त दो सहयोगी हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है ये वो दो सहयोगी है जो कल जब से एक खबर ब्रेक IBC 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक पहुचा रहे राजेश राज हमारे साथ ताही जुड़ चुके हैं और राइपूर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन पोश्ट मार्टम की शुड़ात हो चुकी है किया तो तस्वीर सीधी आपको लाइफ दिखाते हैं यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामने की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाएगे हैं यह कि टीम अपनी कुछ प्रकरिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर एसपी प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉड़ी वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने रैपो बस्तर के उतरबस्तर के जो एसपी है इंद्रा कलिया लेला सिला उनसे बाचीट की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहाँ पे बरामत किये गए थे और लाए गये थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहाँ पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जवान वहाँ पे हो और सर्च करें तो ह हो सकता है कि वह संक्या भी बढ़े लेकिन उन तीस बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में आप तक का सबसे बड़ा सबसे सक्सेस्फुल जो पुलीस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बा कुरिया होनी है देखिये लगपक टाही बजे के असपस जो है डाड़ी को लाए गया दो गाडी में बरकर ये टाई गया अपने ध्यान दिया होगा कि जो हमने बिस्वल बेजे हैं उसमें बांग कर लाए गया ताभी जो पर एपिसेल की पहूंची है बाड़ी को कांकर में हुआ है कि जब एक साथ उन्दीस बॉड़ी को का पीम किया जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी मेरी जू जानकारी कि मैं कामकार हो मैंने कभी देखा नहीं कि इतना बड़ा लंग्सिली इंकाउंटर हुआ है तो अच्छा एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बो रही थी यहां के एसपी से और उन्होंने बताया था कि 29 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोस्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से एफसल की टीम बुलबाई गई है लेकिन उसक को बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है 29 इंकाउंटर और इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शववों को सुरक्षित रखने के अधिकारी भी मौझूद होंगे चुकि यह 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हाउंड जो आंदर पुदेश करा तिलंगाना करा उसने भी इतन जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गड़ चरौली का जो एटीए से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले 36 गड़ पुलिस को मिली है और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को IBC 24 भी स अलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बिकुल तैसीन जैसे की राजेश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इसे का जा रहे है जाए जो कल पर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मिली है निशित तोर पे ये है क्योंकि अभी तक क्या अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हुआर्ड कोρ नक्सरी को ढियर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पिशल फोर्स के नाम था अभ ये जो रहत नाम है एक साथ जो 29 लोग जो 29 उनक्सरी हैं उनको मार गिराने का जो र जो एक operation किया गया था जिसमें BSF समित DRG, STF, जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पर वहां पर बताया जा रहा है कि वहां पर शंकर राव, ललिटा और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान अलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पर पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के परिक्षन होगा नकसलियों के अगर उसमें शंकर राव की मौत की पुष्टी हो चुकी है ललिता की मौत की पुष्टी हो चुकी है अगर विजय से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हतियार थे वेपन थे उन से ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे वहां का जिस जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत दूरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौ सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकि जो देश में रहनी हैं उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं ख वहाँ पतास से जादा नकसलियों की बड़ी इंपूर्ट तैसीन देखी जैसे कि आप बता रहे हैं अभी जो डो टॉप लीडर कमांडो थे उनके बारे में तो शिनाक कुनकी हो गई है लेकिन इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखी लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे हैं और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी ख़बर आपको बता दे पूर्व मुखी मंतरी बुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है भादपास सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और बुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सियम विश्रुदेव साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है क यह घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजे हर चीज में प्रश्ण करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने काल्पनिक बताया था देखें पूर्व मोखी मंत्री बुपेश बगेल ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार क्या गया है आई आपको सुनवाते है और उन्होंने क्या खात और किस तरह से सीमसाय ने पलटबार किया अब तरह प्रजी इंकाउंटर होतारा गिरफतार है अब दिखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ा ने करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एरिस्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगड की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बतारे कि काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पोचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है पेम मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंदवारा में रोट सो कर रहे हैं भववे रोट सो है बड़ी संक्या में चिंदवारा की जनता ग्रैमंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहुची है मत्यप्रदेश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जन्ता पार्टी जितने जा रहे है जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे है और चिन्दवारा लंबे अर्से से बीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जन्ता आप लोगी साथ ले जी जी इस प्रकार का रोड सो आज मैंने देखा है अभूत्पुर्वत जनुच्चा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षा वालोन एक बड़ी शबलता असिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप्त कर दो ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवादा सहीद पुरी मत्यवदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवादा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाख रुपे का टॉप कमांडर शौंकर राओ भी शामिल है 10 लाख रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पाच घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक कई प्रतिक्रियाएं सामने आई है और देखिए सब बहुत खुश है और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे है कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलियों को मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगी बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसर सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे है जो आप एक सबसे बड़ा नकसलियों चलाया गया है और यहाँ पर जवानों को एक बड़ी सफलता मिली है उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तक यह सबसे बड़ी बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो यह कि कांकिर लाया गया है 29 नकसलियों के शब को पहरी यह सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर यह जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुच ये नक्सिलेव के खिलाब ये अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुसमे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्सक्लूजिबली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले वो डेपटी सीम विजेश शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साई की हो या फिर डियाईजी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हरे के इन्फॉमेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि 29 नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए 29 नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्मौत्रम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्मौत्रम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल उपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाफ सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मोदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बधाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रतु में नकसलवाद को हम समाप्त कर दें डियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पार्टी और माओ आदियों के बीच मुड़ भेड हुई इस मुड़ भेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुड़ भेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक कि सबसे बड़ी सफलता है इस मुड़ भेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ इसी ती बस्तर में सान्ती बहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हालाकि सरका यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं। कर रायपूर लाया गया है। ग्रेमंत्री विजय शर्मा ने अस्पताल पहुचकर घायल जवानों से मुलाकाद की। डिप्टी सेम विजय शर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया। एक हिस्सा है तो निश्ची दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा। ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी घायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है। उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीद 200 थी। फिलाल क्रोस फाइरिंग बंध है लेकिन सर्चिंग जारी है। सर्चिंग के दोरन बिना गुंडा कोर्टा जंगल में सुरक्षाबन ये मावदी के बीच मुद्वेड भी। मुद्वेड के पशाद अब तक लाकर के सर्चिंग में कुल 29 मावदी के रटका डेट बाडी बरामत कीगे। काफी बड़ी संक्या में EK47, इंसास, एसला, कार्बेट 303 ये अन्य हद्या ये गौरा बाल भी गटनासल से बरामत कीगे। मारे गैन एकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया। ये रिपोर्ट आईबी सी 24 वाकरी लोकसबा चुनाओं के पहले ये बहुत बड़ी काम्याबी है सुरक्षा बलो के लिए और इस वक्त दो सहयोगी हैं हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन सबसे पहले रुक कर लेते हैं कांकेर का राजेश राज हमारे साथ जुड़े है राजेश अभी वापर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात ये कि ये भी कहा जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट ये और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफॉर्मेशन है आप पोस्टमाटम की शुरुआत हो चुकी है क्या हो राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्टमाटम की शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते हैं यहां से कांकेर का ये अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकस पर जो सूतर बता रहे है वो ये है कि एफसल की टीम अपनी कुछ प्रकरिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर एसपी प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखे डेट बॉड़ी वहां पे कांट होगी और देर रात हमने राप बस्तर के जो एसपी है इंद्रा कल्या लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहां पे ब्रामत किये गए थे और लाए गए लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहां पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जवान वहां पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वह संक्या भी बढ़े लेकिन उन्तीस बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में आप तक का सबसे बड़ा सबसे सक्सफुल जो पुलिस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देर रात बॉड़ी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भी एक्स्कुलुसिव तस्वीर आपने आपने आप दिखाई है तो रात तक यहां पर वो डेट बड़ी ज आ गई है अब जब बढब बड़ी कोई घाये जाएगी और वहां से लाने के बाद बारा बजे के बाद प्रिएम की प्रिक्रेव सुरू की जाएगी तका रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शाय जी इससे पहले कि अहां पी हो यह तो इस जानकरी में करो मैंने कभी देखा नहीं कि शतर अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बो रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 29 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनाती होगी क्योंकि आज पास के जिलों से FSL की टीम बुलबाई गई है लेकिन उसके बा बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शौबो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोग अमित ने बताया कि अभी FSL की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके और फिर यह जो बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पर ले जाया जाएगा और वहां पर कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चुकि यह 36 गड़ के इतिहास में ही नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे हाउंड जो आंधर पुदेश करा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गड़ चरौली का जो एटीए से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले 36 गड़ पुलिस को मिल है और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बिकुल तैसीन जैसे की राजेश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इसे का जा रहे है जायर से बहते नक अगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मिली है निश्चित तोर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नक्सरियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिख्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब यह जो नाम है एक साथ जो 29 लोग जो 29 हाटकोर नक्सली हैं उनको मार गिराने का जो रिकॉर्ड है अब वो 36 गर्फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि यह एक बड़ी सफलता है यहाँ पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इंफोर्मिशन बेस्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समित डियार जी, स्टी एफ, जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पे बताया जा रहा है कि वहाँ पे शंकर राव, ललिटा और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्च तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है, ये जानकार मानते हैं, लेकिन जिस तरीके से अभी और जो शाओ, शाओं के परिक्शन होगा, नकसलियों के, अगर उसमें शंकर राव की मौत की पुश्टी हो चुकी है, ललिता की मौत की पुश्टी हो चुकी अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निशित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हतियार थे वेपन 지 उन से ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निशित तोर पर वे काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत दूरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौधरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उस में जो सुरक्षा वाकि जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहाद दूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समीट जो बताया जा रहा है कि हुआँ पतास से जादा नकसलियों की बड़ी इंपूर्ट तैसीन देखिए जैसे कि आप बता रहे हैं अभी जो डो टॉप लीडर कमांडों थे उनके बारे में तो शिनाक कुनकी हो गई है लेकिर इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक ह होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखिए लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे है और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी ख़बर आपको बत प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने काल्पनिक बताया था देखें पूर्व मोखी मंतरी बुपेश बगे ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फरजी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार किया गया है आई आपको सुनवाते हैं उ देखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ानी करना चाहिए सर्जीकल स्टाइक एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल आपरेशन हुआ है आपको बता दे कि काकेर में मुटबेड में 29 नकसली मारे गया है चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है पेम मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा जो 29 सीटे जितने का दावाद कर रहे है और चिंदवारा लंबे अर्से से पीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जंता आप लोगी साथ जे रहे हैं जी जी इस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वा जैनुच्जा है पूरा चिंदवारा मोधी जी के साथ है सुरक्षा वालों एक बड़ी शबलता हासिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई निरा एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोधी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिंदवाडा सहित पुरी मत्वदेश की 29 से 29 सिटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेक पटिया आईबिस 24 चिंदवाडा इसन में 29 नक्सलियों को मार गिराया गया है और इसमें 25 लाख रुपे का इनामी नक्सली लीडर शंकर राओ भी धेर कर गया गया कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुटबेड चली और मुटबेड में ढेर नक्सलियों के शब अब कांकेर लाए गया है पोस्त मोटन के लिए ये दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ही ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाख रुपे का टॉप कमांडर शौंकर राओ भी शामिल है 10 लाख रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पाच घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक प्रतिक्रिया है सामने आई है और देखिए सब बहुत खुश है और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे है कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलियों को मार गिराया गया है पोस्ट मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगी बताया जारा और अकांच जो जैसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसरार सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे है जो आप एक सबसे बड़ा नकसलियों चलाया गया है और यहाँ पर जवानों को एक बड़ी सफलता मिली है उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तक यह सबसे बड़ी बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो यह कि कांके लाया गया है 29 नकसलियों के शब को पहरी यह सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर यह जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुचिए नकसीलेव के खिलाब ये अब तक सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुजबे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्सक्लूजिबली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले वो डेपटी सीम विजेश शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साही की हो या फिर डियाईजी नकसल आपरेशन की हो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हर एक इनफॉमेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुड़िया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि उन्ती इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए उन्ती इस नकसल सबसे बड़ा नकसल उपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय शर्टीस गड़ में अब तक नकसलियों के खिलाब सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के सिर्टिमें नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाब लड़ाई नेना एक मोड में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप कर दो गायल जवानों की स्थिती समानने और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुटभेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ इस इत्री बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकारियों चाहती है कि खुन खराबा नहीं हो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर रायपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिफ्टी सेम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बधाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रियास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्य दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रॉस फाइरिंग बंध है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलीयों के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलीयों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी कहा जा रहा है कि शायद नकसलीयों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको ने करके क्या इंफर्मेशन है पोस्ट माटम के शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट माटम के शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का ये अस्पिताल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए हैं ये पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पिताल में पोश्ट्माटम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रकριा अभी शुरू हूई है लेकिन पोश्ट्माटम अभी शुरू नहीं हूई है जो ऐसा कि हमारे सही होगी भी बता रहे है और जो सूत्र बता रहे है वो यह है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रकरिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बाद समभबता इन सारे बोडिज को ले करके कांकेर SP प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बोडिज वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने राप बस्तर के जो SP है इंदरा कलिया लेला सिला उनसे बादचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद य और सर्च करें तो हो सकता है कि वो संक्या भी बढ़े लेकिन उन 30 बोडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में आप तक का सबसे बड़ा सबसे सकसफुल जो पुलीस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उसे बातचीत करेंगे अमित देर रात बॉड़ी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भेजी भी एक्स्क्लूसिव तस्वीर आपने आपने आई वीशन 24 पर दिखाई है तो रात तक यहां पर डेट बोड़ी आ गई है आपर पहुंचेंगे और उनका वी अब बस्तित करके जो प्रेस कॉंफरेंस होनी है वाड़ी वहां पर ले जाए जाएगी और वहां से लाने के बाद जो है बारा बजे के बाद प्याम की प्रक्रिया शुरू की जाएगी तरी बजे क्योंकि प्यारा बजे करने में समय ले अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के एसपी से और उन्होंने बताया था कि 29 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोस्टमाटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से एफसल की टीम बुलबाई गई है ल चुकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है 29 इंकाउंटर और इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शववों को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोग अमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉडी को पैक करके और फिर ग्राइपो यह जो बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पे ले जाया जाएगा और वहां पे कुछ पुलिस व से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले चटीजगर पुलिस को मिली है जे बाखे राजेश बहुत बड़ी सफलता चटीजगर पुलिस को मिली है और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को देक्षन लेते हैं तो इसे निपटने के लिए क्या तायारिय की जा रही है तो इसको-बड़ी-स-फ अगर बात करें तो यह एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नकसरियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की C60 Special Force के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड कोर नकसरियें उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 गर्ड फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहाँ पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिन पॉइंट इन्फोर्मिशन बेज्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समित डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पे बताया जा रहा है कि वहाँ पे शंक्तर राओ ललिटा और विजयरेड़ी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेड़ी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खा चुकि अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निशित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो तर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निशित तोर पे वो काफी खौफनाख है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत जिस बहुत दूरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके स चौत अर्फा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समेट जो अमिश्चा हैं ग्रह मंतरी उसके बाद जो प्रदेश की ग्रह मंतरी हैं विजे शर्मा जी उन्हों ने जिस तरीके तरीके तर तारीफ की है और जिस तरीके तर बहादूरी से लड़ने की उन्होंने काबिले तारीफ उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हुआ पटास से जादा नकसलियों की बड़ी इंपूर्ट तैसीन देखिए जैसे कि आप बता रहे हैं अभी जो डो टॉप लीडर कमांडो थे उनके बारे में तो शनाक कुनकी हो गई है लेकिर इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शनाक होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखिए लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे है और इस प उन्होंने कहा है कि ये घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजे हर चीज में प्रश्ण करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने काल्पनिक बताया था देखें पूर्व मोखी मंत्री बुपेश बगेल ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार क्या गया है आई आपको सुनवाते है और उन्होंने क्या खात और फिर किस तरह से सीमसाय ने पलटबार किया अब देखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ा ने करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुए आपको बता दे की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्शा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है पेम मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंदवारा में रोड़सो करगा भावफिल रोटसो है बड़ी संक्या में चिंदवारा की जनता प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अभूत्पुर्वत जैनुच्छा है पूरा चिंदवाड़ा मोदी जी के साथ सुरक्षा वालोन एक बड़ी शबलता हासिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप्त कर दो ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवाडा सहित पुरी मत्यपदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवाडा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब पांच घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ही ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शौंकराओ भी शामिल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पाच घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक कई प्रतिक्रियाएं सामने आई है और देखिए सब बहुत खुश है और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे है कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलियों को मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगी बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा कि हम बात करने के लिए तयार है नकसलियों को बात करना होगा लेकिन जिस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाई सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तकी सबसे बड़ी है बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो आपडेट है वो ये कांकेर लाया गया है 29 नकसलियों को फिर को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर ये जो शंक्या होई वो 19 तक पहुचिए ये संक्या 29 तक जा पहुचिए इसलिए जवानों की जुजबे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्सक्लूजिबली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले वो डेपटी सीम विजय शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साही की हो या फिर डियाई जी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हर एक इनफॉमेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुडिया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि उन्ती इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए उन्ती इस नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्मौत्रम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्मौत्रम क पर प्रचंड प्रहार, कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप, लाल गड़ में जवानों का शौरिय, शतीस गड़ में अब तक नकसलियों के खिलाफ सबसे बड़ी काम्याबी मिली है, कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत, कलपर के जंगलों में 29 नकसलियों मारे गए हमारा नकसलवाद के खिलाफ एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है, और मकसलवाद के खिलाफ लड़ाई, निना एक मोर में, आने वाले कुछी समय में, मोदी जी के नेत्रुद में, नकसलवाद को हम समाप करें डियार जी ओम, बियसेप की समक्त पार्टी और माववादियों के बीच मुडबेड हुई, इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है, मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं, उनका उपचार किया जा रहा है, घायल जवानों की स्थिती सम यही जवानों और सुरक्षाधी कारियों को मैं बधाई देता हूँ, इसी थी बस्तर में सांती बहली की जिष्टी से यह बड़ी सफलता है, हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो, लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुगधारा से जूड़ जाएं मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए हैं, इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेज चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर रायपूर लाया गया है, ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल मुलाकाज की, जिप्टी सेम विजशर्मा ने इसे बस्तर पूलिस का नकसलवात पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया, नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं, उनको हरदय से बधाई देता हूँ, साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो, इसके आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा, एड़ी जी एंट्री नकसल आपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है, उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करी दोसों थी, फिलाल क्रोस फाइरिंग बंध है लेकिन सर्चिंग जारी है खात्मा हो चुका है, गटनैस्तल से 7 AK47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए हैं, मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैटिया लाए गया, येरो रिपूर्ट, IBC 24 तो वाकरी लोगसबा चुनाओं के पहले ये बहुत बड़ी काम्याबी है सुरक्षा भलो के लिए और इस वक्त दो सही होगी है, जो कल जब से एक खबर ब्रेक, IBC 24 ने की थी, आपको पल-पल की अपडेट, पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक देख रहे हैं और एक बाप ये कि ये भी कहा जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है ये और भी बढ़ सकती है, क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है, इसको लेकर कि क्या इंफोर्मेशन है, आप पोस्टमाटम की शुरुआत ह हो चुकी है क्या राजेश? पारे सहयोगी भी बता रहे है और जो सूत्र बता रहे है, वो ये है कि एफसल की टीम अपनी कुछ प्रक्रिया है, जो उसको पूरी करेंगी, और उसके बाद समभबता इन सारे बोडिज को लेकर के कांकेर SP प्रेस कांफिरेंस करें, मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बाडि वहाँ पे कांट होगी, और देर रात हमने राप बस्तर के, उतर बस्तर के जो SP है, इंद्रा कल्या लेला सिला, उनसे बादचीत की थी, और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी, उसके बाद ये सभी बाडिज वहाँ पे ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे, लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बाडिज की संक्या हो सकती है, कि संक्या बढ़े, क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था, तो अल सुबह आज जब वहाँ पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जबान वहाँ पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वह संक्या भी बढ़े, लेकिन उन्तीस बाडिज रिकावर है, ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में आप तक का सबसे बड़ा, सबसे सक्सफुल जो पुलीस ऑपरेशन वो है, हमारे जो कांकेर के साथ ही है, अमित उनसे बातचीत करेंगे, अमित देर रात बड़ी लेकर के आए हैं, दो गाड़ीों में हमने वो तस्वीरे दिखाई, आपने वो तस्वीरे भेजी भी, एक्स्कुलिसिव तस्वीर आपने आइवी सेंट कर लाया गया अब है, जो पर पर शोची है, बारे बजे करने में समय लेगा है, नितीस बोड़ी है और पहला बारासा कांकेर में हुआ एक साथ उन्तीस बोडी को का पीया जाएगा। कॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी यहां पी हुई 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 है और उन्हों ने बताया था कि 39 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोस्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से एफसल की टीम बुलबाई गई है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 29 पॉर्ट माटम हो जाए और यह भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जिलों से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेट बॉड़ी को रखने के लि यह डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोग अमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके और फिर यह जो बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पर ले जाया जाएगा और व है गर चरावली का जो ATS महाराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाप से ठीक पहले 36 पूलिस को मिली है जयए जवानों के होसले को उनके जस्पे को IBC 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभागी चुडे हुए पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इसे का जा रहा है जायर से बाते नक्सल में बॉकलार्ट भी आपर होगी और आने वाले दिनों में चनाओ होने ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्षन लेते हैं तो इससे निपटने के लिए क्या तयार्या की जा र धारा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें तो यह एक साथ इतने सारे हाड को नक्सरी town को ड्यर करना यह सिर्फ अभी तक महरास्ष्ट की सी 60 Special Force के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोग जो 29 हार्ट कोर नक्सली हैं उनको मार गिराने का जो record है अब वो 36 गर्फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहां पर आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिन पॉइंट इंफोर्मिशन बेस्ट के जो एक ऑप्रेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समित डियार जी एस्टी एफ जिला बलके करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहां पे बताया जा रहा है कि वहां पे शंकर राओ ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो मान में नकसल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों का परिक्षन होगा नकसलियों के अगर उसमें शंकर राओ की मौट की पुष्टी हो चुकी है ललिता की मौट की पुष्टी हो चुकी है अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी क काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हतियार थे वेपन थे उनसे ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाख है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत दूरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौधरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डीजी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ए से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी हैं उसक प्रदेश की ग्रह मंत्री हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके से तारीफ किये और जिस तरीके से बाहत्दूरी से लड़ने की उन्होंने काबिले तारीफ उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हुआ पतास से जादा नक नकसलियों की शिनाक्त होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखे लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे हैं और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी है तो आप प्रवारित कीजे हर चीज में प्रश्ण करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने काल्पनिक बताया था देखें पूर्व मोखी मंत्री बुपेश बगे ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फरजी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार क्या गया है आई आपको सुनवाते हैं देखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ा ने करना चाहिए सर्जिकल इस्टाइक, एरिस्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बतारे कि काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड पर है पियम मोदी के नेत्रितो में नकसलवाद जल्द खत्म होगा अम्याब नहीं होरी लेकिन इस बार लग रहा है कि जंता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्व जनुच्चा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षा वालों एक बड़ी शबलता हासिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप्त कर दो ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवादा सहीद पुरी मत्यवदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवादा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिला अस्पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाख रुपे का टॉप कमांडर शौंकर राओ भी शामिल है 10 लाख रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पाच घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक कई प्रतिक्रियाएं सामने आई है और देखिए सब बहुत खुश है और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे है कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलियों को मार गिराया गया है पोस्ट मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगी बताया जारा और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जारा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसरा सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं जो आपर एक सबसे बड़ा नकसलियों चलाया गया है और यहाँ पर जवानों को एक बड़ी सफलता मिली है तो इससे पहले भी ग्रेमंत्री विजय शर्मा यह साफ कर चुके थे कि हम बात करने के लिए तयार है नकसलियों को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी यह बस्तर से भी खबर है और देखिये 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अब जो अप्डेट है वो यह कि कांकेर लाया गया है 29 नकसलियों को इशचफ को पहरे यह सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया, फिर यह जो संख्या हुई, वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए, यह संख्या 29 तक जा पहुची है, नकसलियों के खिलाब यह अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है, इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं, बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं, जोने राइपोर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया, और सबसे बड़ी बात, IBC 24 ने हर एक खबर, हर एक पहलो एक्स्क्रूजिवली अपने दर्शकों के सामने रखा, हर एक प्रतिक्रिया, भले ही वो डेपटी सीम विजय शर्मा की की हो, या फिर सियम विश्रुदेव साई की हो, या फिर डी आईजी नकसल ऑपरेशन की हो, तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड लीड ली, आपको सबसे पहले हर एक इंफॉर्मेशन पहुचाई, और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ हुआ है, अभी एक और अपड सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन, लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार, कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप, लाल गड़ में जवानों का शौरिय, 37 गड़ में अब तक नकसलियों के खिलाब सबसे बड़ी काम्याबी मिली है, कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं, मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंतुरी अमिच्छा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है, पियम मोदी के नित्रत्रु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा, तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी, तीन जवान भायल भी हुए हैं, उनका उपचार किया जा रहा है, गायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है, यह एतिहासिक सफलता है, अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है, इस मुटबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा अधिकारियों को मैं इस मुटबेड में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है, हाला कि सरकारियों चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो, वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुटधारा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए हैं इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंद्र चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सेम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बधाई देता हूं साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपोर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सरच अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफरमेशन है पोस्ट माटम की शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट माटम की शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मर्चूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए है यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पताल में पोश्ट माटम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्ट माटम अभी शुरू नहीं हुई है जैसा की हमारे सहियोगी भी बता रहे है और जो सूतर बता है वो यह है कि एफसल की टीम अपनी कुछ प्रक्रिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर एसपी प्रेस कांफरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉड़ी वहाँ पे कांट होगी और देर रात ह सभी बॉडिज वहाँ पे ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बास सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहाँ पे आसपास क जो पुलिस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देर रात बॉड़ी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भेजी भी एक्स्क्लूसिव तस्वीर आपने आइवी सेंटी 24 पर दिखाई है तो रात तक यहां पर वो डेट बॉड़ी आ गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की क्या प्रक्रिया होनी है देखिए लगपक नटाई बज़े के असपस जो है डेट बड़ी को लाया गया था आपने ध्यान दिया होगा कि जो हमने विजुल सुरू की जाईगी क्योंकि प्यम करने में समय लगेगा 29-29 बॉड़िया है और पहला बारा सा कांकर में हुआ है कि जब एक साथ 29 बॉड़ी को का पीम किया जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी यहां पी हुई हुई है मेरी यह जान क्योंकि आसपास के जिलों से एफसल की टीम बुलवाई गई है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 29 बॉड़्स माटम हो जाए और यह भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जिलों से एवन की रैपर से भी जो फ्रीजर है डेड बॉड़ी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहाँ पे उतने फ्रीजर नहीं है उन तीस एंकाउंटर और इतने बड़े छोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शौबो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेड बॉड़ी को पैक करके और फिर ग्राइपो यह जो बस्तर का इस पे मुख्याले है उत्तरबस्तर का वहाँ पे ले जाया जाएगा और वहाँ पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चुकि यह 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंधर प्रुदेश का रहा तिलांगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गड़ चरौली का जो ATA से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाप से ठीक पह इससे का जा रहा है जायर से नक्षलों में बॉकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चुनाओं होने ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्षन लेते हैं तो इससे निपटने के लिए क्या तैयारिया की जा रही है निश्चित तोर पे जिस तरीके से छोटे बेटिया ठाना दरगज जो कलपर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मीली है निश्चित तोर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें त ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नकसरियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 कोр नकसरियें उनको मार गिराने का जो रिकॉर्ड है अब वो 36 के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहां पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिन पॉइंट इन्फोर्मिशन बेज्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समेथ डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब एक सो पिचासी से जादा क नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहां पे बताया जा रहा है कि वहां पे शंकर राओ ललिटा और विजे रिड़ी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान लाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजे रिड़ी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के परिक् और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजे रिड़ी भी लेकिन जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े अफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहादुरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौदरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावज अच्छा वाकि जो देश में रहनी हैं उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादुरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समीट जो आए दा रहा है कि हमाँ पता से जादा नकसलियों की बड़ी इंपुट की रहे हैं आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और वुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सीम विश्वदेव साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजिए हर चीज में प्रशन करना ठीक नहीं होत है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने काल्पनिक बताया था देखें पूर्व मोखिमंत्री बुपेश बगेल ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी अनकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को ड देखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ानी करना चाहिए सर्जिकल स्ट्राइक को भी उन्होंने वलब काल्पनिक कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर नहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फर्जी है तो उसको परमानित करें और चत्रिगर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुए आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गया है चिंदवारा पोँचे के इंद्री ग्री मंत्री अमिर्शा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोर पर है पिया मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा छिद्वारा में रोड सो कर रहा है भावर के जनता घ्रहमंत्री को आशिर्वाद देने के लिए पहुची है और मैं सीधे ग्रहमंत्री से वाच्शित करूगा मत्यप्रदीश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जनता पार्टी जितने जा रहे है जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे हैं और चिंदवारा लंबे अर्से से पीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्व जनुच्चा है पूरा चिंदव जान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप्त करते हैं तो ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिंदवारा सहीद पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीते जीतेगी भारत पूरी में 29 नकसलियों को मार गिराया गया है और इसमें 25 लाख रुपे का एनामी नकसली लीडर शंकर राव भी धेर कर दिया गया और उसके साथ ही 10 लाख रुपे की एनामी नकसला ललिता को भी मार गिराया गया है कांकेर के छोटे बेटिया में करीब 5 गंटे तक मुड़वेड चली और मुडवेड में ढेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाएगा है कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा किया है पोस्ट मॉटन के लिए ये दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनौती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 39 नकसलीों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामिल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है 5 गुंटे तक करेबी मुटबेड चली और उस नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाए और उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा ऑपरेशन यहापर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसार सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं जहापर एक सबसे बड़ा नकस तक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी यह बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीों को मार गि यह संक्या 29 तक जा पहुचिए नकसलीों के खिलाब यह अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुए है जिनने राइपूर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे पहले हो एक्स्क्रूजिवली अपने दर्शकों के सामने रखा हार एक प्रतिक्रिया भले ही वो डेपटी सीम विजेश शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साय की हो या फिर डी आईजी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार आईपी 74 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हरे के इंफॉर्मेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि 29 इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए 29 इस नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्मॉत्रम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्मॉत्रम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ओपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिया 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मुदी के नित्रत्र में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीम साय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंभीर प्रकार का भियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई निना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोडी जी के नेत्रत में नकसलवाद को हम समाप करें डियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पाटी और माओ आदियों के बीच मुड़बेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान गायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा अधिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ इस सिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हालाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपोर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफर्मेशन है पोस्ट माटम की शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट माटम की शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मर्चूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए हैं यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी एस्पताल में पोश्टमाटम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रकरिया अभी शूरू हुई है लेकिन पोश्टमाटम अभी शूरू नहीं हुई है जो ऐसकी हमारे सह calculating बता रहे है और ये है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रकरिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर SP प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉड़ी वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने राप बस्तर के उतर बस्तर के जो SP है इंद्रा कलिया लेला सिला उसे बाचीट की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फारिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहाँ पे ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था क कि ये बॉडिज की संख्या हो सकती है कि संख्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहाँ पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलकि अगर जवान वहाँ पे हो और सर्च करे तो हो सकता है कि वह संख्या भी बढ़े लेकिन उन्तीस बॉडिज रिकावर है यह तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और यह च्छतीस गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सक्सेस्फुल जो पुलिस ऑपरेशन वह है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देरात बाड़ी लेकर के आये हैं दो गाड़ियों में हमने वह तस्वीरे दिखाई आपने तस्वीरे भी एक्स्क्लूसिव तस्वीर आपने आपने डिखाई है तो रात तक यहां पर डेट बड़ी आ गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं बाड़ी कारी यहां पर पहुंचेंगे और वहां से लाने के बाद जो है बारा बज़े के बाद जो है प्रक्रिया सुरू की जाईगी क्योंकि प्यम करने में समय लेगेगा 29-29 बाड़िया है और पैला बारा सा कांकर में हुआ है कि जब 17-29 बाड़ी को का पीम किया अच्छा एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 39 बाड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से FSL की टीम बुलवाई गई है लेकिन उसके बा और इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शौबो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि देश के तियास में अब तक सबसे बड़ा सकसे से सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर प्रुदेश करा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गर्चरॉली का जो एटीये से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले चटीजगर पुलिस को मिली है बावाके राजेश बहुत बड़ी सफलता चटीजगर पुलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को IBC 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे निश्चित तौर पे जिस तरीके से छोटे बेटिया थाना अंतर का जो कलपर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मीली है निश्चित तौर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें त तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नक्सरियों को धेर करना, ये सिर्फ अभी तक महाराश्ट की C60 Special Force के नाम था, अब ये जो नाम है, एक साथ जो 29 लोगों, जो 29 हार्ड कोर नक्सरियें, उनको मार गिराने का जो रिकॉर्ड है, अब वो 36 के नाम हो गया है, क्योंकि ये ए इसमें बीएसेफ समित डियार जी, स्टीएफ, जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहां पर बताया जा रहा है कि वहां पर शंकर राओ, ललिटा और विजेरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापूर जो कमीटी एरिया कमीटी जो है, जो अबुजमान आलाके में एक वर्चस रखती थी, तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजेरेडी भी अगर इसमें धेर हुआ है, तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गय है ललिता की मौत की पुष्टी हो चुकि है अगर विजय रेड़ी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निश्चित तौर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजय रेड़ी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हतियार थे वेपन थे उनसे ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे वहां का जिस जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत दूरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौ सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी हैं उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौर तरफा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हमाँ पतास से जादा नकसलियों की एक बड़ी इंपुट की में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और वुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सीम विश्युदेव साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि घटना अगर फर्जी है तो आप रवारित कीजे हर चीज में करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने कालपनिक बताया था देखे पूर्व मोखिमंद्री बुपेश बगेल ने बहत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि किया आए आए आपको सुनवाते हैं उन्होंने क्या खाता और फिर किस तरह से सीमसाई ने पलटवार किया अब देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ान ने करना चाहिए सर्जीकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और चत्रिगर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चंदवाऍा पोंचे केंदरी ग्री मंत्री अमिटर ने कहा कि नकसलवाट की किलाफ लड़ाई निन्डायक मोड़ पर है पीए मोधी के नेतरेंतों में नकसलवाट जल्द खत्म होगा जो है चिंद्वारा में रोट सो कर रहे हैं भवे जोड़्ों है बड़ी शंक्या में चिट्वारा की जन्ता ग्रह्मंतरी को आसिरवात देने के लिए पहुची है और मैं सीधे ग्रह्मंतरी से भाचशित करूगा मत्यप्रदेश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जनता पार्टी जीतने जा रहे है जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे है और चिंदवारा लंबे अर्से से बीजेपी काम्याद नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार क रोड सुआज मैंने देखा है अभूत्पुर्वा जनुट्चा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षा वालों ने बड़ी शबलता आसिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक पूर में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप्त करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवाडा सहीद पूरी मत्यपदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबी 24 चिनवाडा देशन में 29 नकसलीओं को मार गिर आई गया है और इसमें 25 लाख रुपए का इनामी नकसली लीडर शंकर राव भी धेर कर गया गया और इसके साथ ही 10 लाख रुपए की इनामी नकसला ललिता को भी मार गिर आई गया है कांकेर के छोटे बेटिया में करीब पाच घंटे तक मुडबेड चली और मुडबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए है कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाई गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनाओती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलीों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पोस्मॉर्टम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे यह बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा कि हम बात करने के लिए तयार है नकसलीों को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल आपरेशन 29 नकसलीों को मार गिराए गया है आज तक ही सबसे बड़ी है बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकेर लाया गया है 29 नकसलियों के शब को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुची है नकसलियों के खिलाब ये अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि 3 जवान भी घायल हुएं जिनने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलू exclusively अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले ही वो deputy CM विजेश शर्मा की हो या फिर CM विश्रुदेव साई की हो या फिर DIG नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड लीड ली है और अब इन शबों का पोस्ट मौटम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन लाल लडाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर केंद्री ग्रेमंतुरी अमिच्छा ने का कि नकसलवाद के लड़ाई अब निर्णा एक मोड पर है पियम मुदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बधाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई नेना एक मोड में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रत में नकसलवाद को हम समाप कर दो गायल जवानों की सबसे बड़ी सफलता है इस मोड बेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा अधिकारियों को मैं बधाई देता हूँ इसी थी बस्तर में सांती बहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हालाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुकधारा से जूड जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में B.S.F. इंस्पेक्टर और डियार जी के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल B.S.F. इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और डियार जी जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर रायपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की इप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बधाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरी कोशिश की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्सी दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल अपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बाप यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इन फॉर्मेशन है पुष्ट मॉट्ट है है क्या राजेश पहले आपको जवाब दे दूँ पुष्ट मॉट्व की शूरु आपको लाइब दिखाते हैं यहांसे कांकेर क्या ये अस्पिताल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए है ये पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहाँ पे नजर आएंगे FSL की टीम नजर आएगी अस्पिताल में पोश्टमाटम करने वाले की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रख्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्टमाटम अभी शुरू नहीं हुई है जो ऐसा की हमारे सहियोगी भी बता रहे है और जो सूतर बता रहे है वो ये है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रकरिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बाद समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर SP प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉडि वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने रैपो बस्तर के उतर बस्तर के जो SP है इंदरा कलिया लेला सिला उनसे बादचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहाँ पे ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वह से सकसफुल जो पुलिस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देर रात बॉड़ी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भी एक्स्कूलिसिव तस्वीर आपने आए बीस इंट 24 पर दिखाई है तो रात तक यहां पर वो डेट बॉड़ी आ गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की क्या प्रक्रिया होनी है देखिए लगपक नठाई बजे के असपस जो है डेट बड़ी को लाए गया दो गाड़ी में बरकें डेट बड़ी को लागया था आ बड़ी को लिए चाहेंगे कर दो यहां के सब्सक्राइब करने में चाहेंगे कर दो एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात पूर रही थी यहां के से और उन्हों ने बताया था कि 39 डेट बाड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनाती होगी क्योंकि आसपास के जिलो से एफसल की टीम बुलबाई गई है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 39 पोश्ट माटम हो जाए और ये भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जिलो से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेट बाड़ी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है उन्तीस एंकाउंटर इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शवो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके और फिर ग्राइपो ये जो बस्तर का इस पे मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पे ले जाया जाएगा और वहां पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौझूद होंगे चुकि ये 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास म को मिली है वाके राजेश बहुत बड़ी सफलता 36 कर पुलिस को मिली है और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बेकुल तैसीन जैसे की राजेश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल आउपरेशन इससे का जा रहा है जायर से बहुते नक्सल में बोकलाट भी आपर होगी और आने वाले दिनों में चनाओ होने ऐसे में अगर वो बोकलाट में कोई एक्शन लेते है तो इ कि अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अबी तक की अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड हो नक्सरीओं को ढिले करना ये जिर्फ अभी तक महाराश्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ट कोर नक्सली हैं उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहां पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक प पूरी एक घेर के नक्सली को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहां पे बताया जा रहा है कि वहां पे शंकर राओ ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नक्सल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो उस जो अबुजमान अलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेडी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नक्सल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये एक बड़ा नाम है नक्सल में कि विजयरेडी भी लेकिन जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आ तरीखे से जवानों ने बहुत जिस बहद्दुरी से वहें। लड़े हैं। गोली लगने के बाद भी हो फायर करते रहे। जिस तरीखे उमारे जो BCF के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौदरी से जो हमारी बात हुई। उन्हों ने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डी जी बीसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमे जो अमिश्चा हैं ग्रे मंत्री उसके बाद जो प्रदेश की ग्रे मंत्री हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके दे तारीफ किये और जिस तरीके बात दूरी से लड़ने की उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हुआ प बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखिए लकातारम हरी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी ख़बर आपको बता दे पूर्व मुखी मंतरी भुपे प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने काल्पनिक बताया था देखें पूर्व मुखी मंतरी भुपेश बगे ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फरजी अनकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार क्या गया है आई आपको सुनवाते हैं और उन्होंने क्या खाता और फिर किस तरह से सीमसाय ने पलटवार किया अब प्रजी गिरफतारियां भी है अब प्रजी गिरफतारियां भी है देखें हर चीज में इनको ब्रसंचिन खड़ान ने करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगड की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुंचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोर पर है पियम मोदी के नेत्रितो में नकसलवाद जल्द खत्म होगा अम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जंता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वत जैनुच्छा है पूरा चिंदवड़ा मोधी जी के साथ है सुरक्षावलों ने बड़ी शबलता आसिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नक्सलवाद के खिलाप लड़ाई निना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोधी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप करें ग्रह मंत्री जी कह रहे हैं कि चिन्दवाडा सहित पूरी मत्वडेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी केमा प्रसंद संजे के साथ वेक पटिया आईपीस 24 चिन्दवाडा इसन में 29 नक्सलियों को मार गिराया गया है और इसमें 25 लाक रुपे का इनामी नक्सली लीडर शंकर राओ भी धेर कर दिया गया और इसके साथ ही 10 लाक रुपे की नामी नक्सला ललिता को भी मार गिराया गया है कांकेर के छोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुटबेड चली और मुटबेड में धेर नक्सलियों के शब अब कांकेर लाए गया है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गया है कांकेर जिला अस्पताल में शबो को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए ये दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनाओती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे यह बताया जा रहा है और अकांजुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा रही थी भले वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल आपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तक ही सबसे बड़ी यह बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 29 नकसलियों के सपफ को पहरे ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलियों को मार गिराया क्या फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुचिए और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुचिए नक्सिलियों के खिलाब ये अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक ख़बर हर एक पहलू exclusively अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले वो deputy CM विजए शर्मा की हो या फिर CM विश्रुदेव साही की हो या फिर DIG नक्सल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस ख़बर पर लीड ली आपको सबसे पहले हरे के इंफॉर्मेशन पहुचाई और नक्सल मुटभेड से जुरिया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि 19 नक्सलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए 19 नक्सलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्मौत्रम टीम सबसे बड़ा नक्सल उपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नक्सलियों के खिलाफ सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नक्सली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नक्सलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मुदी के नित्रतु में नक्सलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीयम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नक्सलवाद के खिलाफ एक गंबीर प्रकार का भियान चल रहा है और नक्सलवाद के खिलाफ लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रतु में नक्सलवाद को हम समाप करें बियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पार्टी और माओ आदियों के बीच मुड़बेड हुई इस मुड़बेड में अभी तक 29 नक्सलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुड़बेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा अधिकारियों को मैं बधाई देता हूँ कि स्थिती बस्तर में सान्ती बाहली की जिष्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकारियों चाहती है कि खुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपै का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपै की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में BASF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BASF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को इयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँच कर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने सिबस्तर पुलिस का नकसल वाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरी कोशिश की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्ची दूर्प से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल अपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपोर्ट, IBC 24 शबलों के लिए और इस वक्त दो सही होगी हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है यह वो दो सही होगी है जो कल जब से खबर ब्रेक IBC 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक पहुंचा रहे पहले आपको जवाब देदे जिए पोच्माटकी की शुरूआद हो चुकी है की तर तस्वीर सीधी आपका लाइफ दिखाते हैं यासे कांकेर का ये अस्पिताल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए हैं ये पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पताल में पोश्ट माटम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्ट माटम अभी शुरू नहीं हुई है जैसा की हमारे सही होगी भी बता रहे है और जो सूतर बता है वो ये है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रक्रिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर SP प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉडिज वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने राप बस्तर के उतर बस्तर के जो SP है इंद्रा कलिया लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फ बलकि अगर जबान वहाँ पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वो संक्या भी बढ़े लेकिन उन्तीस बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सकस्फुल जो पुलिस ऑपरेशन वो रात तक यहां पर वो डेड़ बड़ी आ गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की क्या प्रक्रिया होनी है देखिए लगपक अठाई बजे के असपस जो है डेड़ बड़ी को लाया गया था आपने ध्यान दिया होगा कि जो हमने विजुल बेजे हैं उसमें बां करने में समय लेगे गए 29-29 बॉडिया है और पहला बारा सा कांके में हुआ है कि जब एक साथ 29 बॉड़ी को का पीम किया जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी यहां पी हुई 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 और उन्होंने बताया था कि 29 बॉड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से एफसल की टीम बुलबाई गई है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के 29 पोश्ट माटम हो जाए और य यह भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जिलों से एवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेट बॉड़ी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है उन्तीस एंकाउंटर और इतने बड़ी चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शवो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उस का सबसे बड़ा सकसे से सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर प्रुदेश का रहा तिलांगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गर्चरौली का जो एटीये से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नही पुलिस को मिली है वाके राजेश बहुत बड़ी सफलता चोतीसकर पुलिस को मिली है और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए मिकोल तैसेन जैसे की राजेश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल आपरेशन इससे का जा रहा है जायर से बहते नक्सल में बॉकलाट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चनाओं होने है ऐसे में अगर बॉकलाट में कोई एक्षन लेते है तो इससे तौर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड को नकसरियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो उनतिस लोगों जो उनतिस हार्ड कोर नकसरियें उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो छट्रिस गर फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहां पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इन् नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहां पे बताया जा रहा है कि वहां पे शंकर राओ ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो उस जो अबुजमान इलाके में एक व तरीके से अभी जो शाओ के परिक्ष्ण होगा नकसलियों के अगर उसमें शंकर राओ की मौत की पूश्टी हो चुकी एललिता की मौत की पूश्ची हो चुकी अगर विजयरेडी भी अगर उसमें ठेर हुा है तो निशित तौरप एक बड़ी सपलता और ये मानी जा रही ह क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये एक बड़ा नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो ह हाँ जिस भाहाददूरी से यह उन्होंने बताय उसके सरगरंभी की वज़े से उसमें त giờ में ने वह दे 1973 क्या अज लेकी वाकि अदो चलंगे और उनका जो आने का जो कारिकर्म था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समय जो अमिश्चा हैं ग्रेमंत्री उसके बाद जो प्रदेश की ग्रेमंत्री हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके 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 दे तरीके पहब दुरी शुचित लड़ने की उन्होंने प्घाविनि-धार जपस्था दू पता जा रहा हैं इस पूरे मुटभेड में और देखिए लकातार हमारे का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी खबर आपको बता दे पूर्व मुखी मंतरी भुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है भाजपस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और भुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सियम विशुदेव साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि ये घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजे हर चीज में प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने कालपनिक बताया था देखें पूर्व मोखिमंद्री बुपेश बगेले बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी अनकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा सब्सक्राइक कालपनिक कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फर्जी है तो उसको परमानित करें और चत्रिशकर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गया है चिंदवारा पहुंचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्शा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोर पर है पिया मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा इसे से पीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वा जनुच्चा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षावलों ने बड़ी शबलता आसिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिंदवारा सहित पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेक पटिया आईबी 24 चिंदवारा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुडबेड चली और मुडबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिलास पताल में शबो को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनौती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलीों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामिल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है 5 गुंटे तक करेबी मुटबेड चली और उस नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाए और उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा ऑपरेशन यहापर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसार सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं जहापे एक सबसे बड़ा नकस तक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी यह बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीों को मार गि यह संक्या 29 तक जा पहुचिए नकसलीों के खिलाब यह अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुए है जिनने राइपूर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे एक्स्क्रूजिबली अपने दर्शकों के सामने रखा हार एक प्रतिक्रिया भले वो डेपटी सीम विजेश शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साही की हो या फिर डी आईजी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार आईपी 74 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पह पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्ट मॉटम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन लाल लडाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मोदी के नित्रत्य में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीमसाय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बढ़ाई दी मुटबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुटबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा अधिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ कि स्थिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हालाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो हो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सरच अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इन्फमेशन है, पोस्ट माचंळ नकसलियों के श्रूब हो चुकी है क्या राजेश पहले आपको जवाब दे दूओं पोस्ट माचंळ नकसलियों के शव लाये गए पलीस के तमाम अधिकारी आपको यहाँ पे नजर आएंगे FSL की टीम नजर आएगी अस्पताल में पोश्ट माटम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्ट माटम अभी शुरू नहीं हुई है जैसा कि हमारे सही होगी भी बता रहे है और जो सुत्र बता रहे है वो यह है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रक्रिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर SP प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉडि वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने राप बस्तर के उत्र बस्तर के जो SP है इंद्रा कलिया लेला सिला उनसे बाचीट की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फारिरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहाँ पे ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहाँ पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जबान वहाँ पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वो संक्या भी बढ़े लेकिन उन्तीस बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सकसफुल जो पुलिस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देरात बॉड़ी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भेजी भी एक्स्क्लूसिव तस्वीर आपने आईवी सेंटी 24 पर दिखाई है तो रात तक यहां पर वो डेट बॉड़ी ज आ गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की क्या प्रक्रिया होनी है आपने ध्यान दिया होगा कि जो हमने विजूल बेज़े है उसमें बांस में बांध कर लाया गया था अभी जो एपिसल की टीप पहुंची है वाड़ी को बिवस्तित करगी चुकि आला दिकारी यहां पर पहुंचेंगे और उनको वश्तित करके जो फ्रेस कॉंपेंस होनी है वाड़ी वहां पर ले जाएगी और वहां से लाने के बाद जो है 12 बजे के बाद पीम की प्रेक्रिया शुरू की जाएगी क्योंकि प्यम करने में समय लगेगा ही हमारी बात बो रही थी यहां के SP से और उन्हों ने बताया था कि 39 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से FSL की टीम बुलबाई गई है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो स इस इंकाउंटर और इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शौबो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगे हम इतने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉडी को पैक करके और फिर ग्राइपो ये जो बस्तर का इस पे मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पे ले जाया जाएगा और वहां पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद ह होंगे चुकि ये 36 गड के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंधर प्रदेश करा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर न करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए तैसीन जैसे कि राजश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑप्रेशन इसे का जा रहे है जाए जो कल पर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मीली है निशित तोर पे ये अब तक की एक जा रहा है क्योंकि अभी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नक्सरियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड कोर नक्सरियें उनको मार गिर आने का जो रिकार्ड है अब वो 36 फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहां पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इन्फॉमिशन बेज्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समेट डियार जी स्ट्री और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेडी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चि पराओ की मौत की पुष्टी हो चुकी है ललीता की मौत की पुष्टी हो चुकी है अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि पंस थे उनसे ये حमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहाँ पे ये कर रहे थे वहाँ आइक जिस तरीके का जो उडियो भी जो आयाएँ निस्चित तौर इस तो उन्होंने बताया कि उसके बावजूद उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उने पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डी जी बीसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिकर्म था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समीट जो अमिश्चा हैं ग्रेमंत्री उसके बाद जो प्रदेश की ग्रेमंत्री हैं जैसे कि आप बता रहे हैं अभी जो दो टॉप लीडर कमांडो थे उनके बारे में तो शिनाक कुनकी हो गई है लेकिन इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और दे बासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और भुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सीम विश्रुदेर साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि घटना अगर फरजी है तो आप रवारित कीजे हर चीज में प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्र में फरजी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार क्या गया है आए आपको सुनवाते हैं उन्होंने क्या खाता और फिर किस तरह से सीमसाय ने पलटवार किया अब प्रजी इंटांगर भी कृमे भी कृति भी है और फर्जी इंटांगर भी भी खृति है और फर्जी किरफतारियां भी धक्सली ब्तार के आदवासियों को बंद करने की जानका जानकारी आ रहे है देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ा नहीं करना चाहिए सर्जिकल स्ट्राइक, एर स्ट्राइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है छत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुए आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये है चिंदवारा पोँचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोर पर है पियमोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंदुद्वारा में रोट सो कर रहा है भावफे ज्रोट सो है बड़ी संक्यामेें चिंद्वारा की जन्ता ग्रै मंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहूंची है और मैं सीधे 1 कि से वा फट्रोओगा में मंत्री जी क्या लगता है इसarem阯सण सिद्वारा सक्सेस हो जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वत जैनुच्छा है पूरा चिंदवड़ा मोदी जी के साथ है सुरक्षावलों ने बड़ी शबलता आसिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप्त कर दो ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवाडा सहीद पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबी 24 चिनवाडा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुडबेड चली और मुडबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाएगा है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाएगा है कांकेर जिलास पताल में शबो को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनौती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलीों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है 5 गुंटे तक करेबी मुटबेड चली और उस नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाए और उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा ऑपरेशन यहापर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसार सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं जहापर एक सबसे बड़ा नकस तक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी यह बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीों को मार गि देखिए यह संख्या 29 तक जा पहुचिए नकसलीों के खिलाब यह अब तक सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुए है जिनने राइपूर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सब सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्स्क्रूजिवली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया बले ही वो डेपटी सीम विजए शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साही की हो या फिर डिया जी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हरे के इंफॉर्मेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ है अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि 19 इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए 19 इस नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्ट मौटम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्ट मौटम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ओपरेशन लाल लडाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिया 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्वी ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मुदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बढ़ाई दी मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए है उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ कि स्थिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हाला कि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंद्र चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7-EK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सरच अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफरमेशन है पोस्ट मॉत्र 我們 की शरुआध हो चुकी है क्या हो राजेश देगेज़े पहले आपको जवाब दफ़दी हूँ पोस्ट मॉइटम की शरुआध हो चुकी है क्या है लेकिन पोस्ट माटम अभी शुरूर नहीं हुई है जैसा कि हमारे सहयोगी भी बता रहे है और जो सूत्र बता रहे है वो यह है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रकरिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बाद समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर SP प्रेस कॉंफ किये गये थे और लाए गये थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुबह आज जब वहां पर आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा अमित उनसे बातचीत करेंगे आमित देरात बॉड़ी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भेजी भी एक्स्कुलसिव तस्वीर आपने आप वीसिंटी 24 पर दिखाई है तो रात तक यहां पर वो डेट बाड़ी आ गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की क्या प्रक्रिया होनी है और पहला बारा सा कांकेर में हुआ है कि जब 17-19 बड़ी को का पी-म किया जाएगा इतनी बड़ी संख्या शाय दिए इससे पहले कभी पी-म यहां पी हुई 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 है अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 39 बड़ी को एक दिन में पोस्ट माटम करना भी चुनाती होगी क्योंकि आसपास के जिलो से FSL की टीम बुलवाई गई है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 29 पॉर्ट माटम हो जाए और यह भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जिलो से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेड़ बॉडी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहाँ पे उतने फ्रीजर नहीं है 29 एंकाउंटर और इतने बड़े छोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शवो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर प्रुदेश का रहा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गर्चरॉली का जो एटीये से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं जैसे की राजश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नकसल आप्रेशन इसे का जा रहे है जायर से बहुते नक्सले में बौकलाट भी आ पर होगी और आने वाली दिनों में चुनाओ होने एसे मैं अगर वो बौकलाट में कोई एक्शन लेते हैं तो इससे निपटन इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हाड कोर नकसरियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महाराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हाड कोर नकसरियें उनको मा गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहाँ पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इन्फोर्मिशन बेज्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समेट डियार जी एस्टियेफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पे बताया जा रहा है कि वहाँ पे शंकर राओ ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कम अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के परिक्शन होगा नकसलियों के अगर उसमें शंकर राओ की मौत की पुष्टी हो चुकी है ललिता की मौत की पुष्टी हो चुकी है अगर विजयरेडी भी अगर ने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हतियार थे वेपन थे उनसे ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडिय चौदरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डी जी बीसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिकरम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादूरी के तरीके से बताया जा रहा है कि वहाँ पतास से जादा नकसलियों की एक बड़ी इंपुट की जैसे क्या बता रहे है अभी जो डो टॉप लीडर कमांडो थे उनके बारे में तो शिनाक्त कुनकी हो गई है लेकिन इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक्त होना और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखिए लकातार हमारे का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे है और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी ख़बर आपको बता दे पूर हर चीज में प्रशन करना छीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने कालपनिक बताया था देखें पूर्व मोखी मंतरी बुपेश बगे ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपव सरकार में फरजी अनकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार क्या गया है आई आपको सुनवाते हैं इनको प्रसंचिन खड़ा ने करना चाहिए अगर यह तो उनके यहां की बात है चत्रिगड की बात है अगर यही कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिन्दवारा पहुंचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवात की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोर पर है पिया मोदी के नेत्रेतों में नकसलवात जल्द खत्म होगा इसे से पीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जंता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वा जनुच्जा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षावलों ने बड़ी शबलता आशिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवात के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवात के खिलाप लड़ाई निना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवात को हम समाप करें ग्रह मंत्री जी कह रहे हैं कि चिंदवारा सहित पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबी 24 चिंदवारा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुडबेड चुली और मुडबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाएगा है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाएगा है कांकेर जिला अस्पताल में शबो को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए ये दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनाओती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलीों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा ऑपरेशन यहाँ पर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसर सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे है जो आप एक सबसे बड़ा नकसली अभियान चलाया गया है भले ही वो बस्तर हो, बीजापूर हो, या फिर कोंडा गाँ हो, कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी यह बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो यह कि कांकेर लाया गया है 29 नकसलीों के शब को पहरे यह सूचना मिल रही थी पहलो एक्स्क्रूजिवली अपने दर्शकों के सामने रखा हार एक प्रतिक्रिया भले ही वो डेपटी सीम विजेश शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साय की हो या फिर डियाई जी नकसल ऑपरेशन की हो सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गड़ में अब तक नकसलीों के खिलाब सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर केंद्वी ग्रेमंतुरी अमिच्छा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मुदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रतु में नकसलवाद को हम समाप्त कर दो गायल जवानों की स्थिती समानने और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुटबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ इस इत्री बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हालाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में B.S.F. इंस्पेक्टर और D.R.G. के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल B.S.F. इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और D.R.G. जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की इप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बधाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी, पूरी कोशिश की जाएगी, पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुट भेड हुई है, वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्ची दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों के स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपोर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सरच अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफर्मेशन है पोस्ट मार्टम की शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट मार्टम की शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गए नकसलियों के शव लाए गए है यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पताल में पोश्ट माटम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्ट माटम अभी शुरू नहीं हुई है जैसा की हमारे सही होगी भी बता रहे है और जो सूतर बता होगी और देर रात हमने रैपो बस्तर के उत्र बस्तर के जो एस्पी है इंद्रा कल्या लेला सिला उनसे बाचीट की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बजे तक क्रॉस फारिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहाँ पे ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सक्सेस्फुल जो पुलिस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देरात बॉड़ी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की चाप्रक्रिया होनी है देखे लगपक अधाई बजे के असपस जो है डेड़ बड़ी को लाया गया था आपने ध्यान दिया होगा कि जो हमने विजुल बेजे हैं उसमें बांस में बांद कर लाया गया था अभी जो पिसल की समय लगे गाई 29-29 बॉड़ी है और पहला बारा सा कांके में हुआ है कि जब एक साथ 29 बॉड़ी को का पी-म किया जाएगा डिकार्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शाय दी इससे पहले कभी यहां पी हुई हुई है मेरी जानकारी कि समय काम करो मैंने कभी देखा नहीं कि 36 अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 39 बॉड़ी को एक दिन में पोश्टमाटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से FSL की टीम बुलबाई गयी है लेकिन उसके चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है उन्तीस एंकाउंटर इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शववों को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीज बाहरी भी मौझूद होंगे चुकि यह 36 गट के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर प्रुदेश करा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गट चरौली का जो ATA से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले 36 गट पूलिस को मिली है बावाके राज़ेश बहुत बड़ी सफलता 36 गट पूलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को IBC 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए तैसीन जैसे की राजश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इसे का जा रहे है जायर से बहते नक्सल में बॉकलार्ट भी आ पर हो बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड को नक्सलियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराश्ट की C60 Special Force के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड को नक्सलियें उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहाँ पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इन्फॉमिशन बेज्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समित डियार जी, स्टियाफ, जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नक्सलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पे बताया जा रहा है कि वहाँ पे शंकर राओ, ललिटा और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नक्सल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी, एरिया कमिटी जो है, जो अबुजमान अलाके में एक वर्चस रखती थी, तो न निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नक्सल का खात्मा हो गया है, ये जानकार मानते हैं, लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के परिक्शन होगा नक्सलियों के, अगर उसमें शंकर राओ की मौत की पुष्टी हो चुकी है, ललिता की मौत की पुष्टी हो तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी, जो घायलों के जो जवान आये हैं, उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में, काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे, जो हतियार थे, वेपन थे, उनसे ये हमला कर रहे थे, और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे जिस तरीके से हमारे जो B.S.F. के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौधरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डीजी B.S.F. नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकि जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिकर्म था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं और भी ग्रे में चर्चे हैं उसके बाद प्रदेश के ग्रेमंतरी हैं cayrem में जिस तरीके से बाहत दूरी से लड़ने की उनलिक उन्हें पे अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि वहाँ पतास से जादा नकसलियों की एक बड़ी इंकुट की आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और वुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सीम विश्युदेव साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि ये घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजे हर चीज में प्रशन करना छीक नहीं होता है कार में फर्जी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार क्या गया है आए आपको सुनवाते हैं उन्होंने क्या खाता और फिर किस तरह से सीमसाई ने पलटवार किया देखे हर चीज में इनको ब्रसंचिन खडानी करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चंदवारा पहुंचे किंद्रि ग्री मंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवात की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मूर पर है पियमोदी के नेत्रितों में नकसलवात जल्द खत्म होगा प्राइब ग्राय मंत्री को आशिर्वात देने के लिए पहुंची है और मैं सीधे घ्राय मंतुर जी डावा करूंगा ग्राय मंत्री जी जी पुद्द ऑप मत्यप्रदेश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जन्ता पार्टी जीतने जा रहे हैं जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे हैं और चिंदवारा लंबे अर्शे से पीजेपी काम्याब नहीं हो रहे हैं लेकिन इस बार लग रहा है कि जन्ता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वा जनुच्चा है पूरा चिं चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप्त करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिंदवारा सहीद पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीते जीतेगी भारती जन्ता पा तरिशन में 29 नक्सलियों को मार गिराया गया है और इसमें 25 लाख रुपए का एनामी नक्सली लीडर शंकर राओ भी ढेर कर गया गया है जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नक्सली लगा तार चनौती दे रहे थे और देखें किस तरह से नक्सलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नक्सलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है इसे की लगतार कहा जा रहा था कि नक्सलियों के लिए जो अभियान चलाया जाए जाए और में तेजी लाई जाएगी एक बड़ा ऑपरेशन यहापर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसार सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा जाप एक सबसे बड़ा नक्सलियों को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नक्सलियों को मार गिर लाया गया है आज तो की सबसे बड़ी है बस्तर से भी खबर है और देखिये 29 नक्सलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 29 नक्सलियों को मार गिराया गया फिर यह जो संख्या हुई वो 19 तक पहुच और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलू exclusively अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले वो deputy CM विजय शर्मा की हो या फिर CM विश्रुदेव साही की हो या फिर DIG नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पह पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्टम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्वी ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पीएम मोदी के नित्रत्र में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोडी जी के नेत्रत में नकसलवाद को हम समाप करें डियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पाटी और माओ आदियों के बीच मुड़बेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान गायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा अधिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ इस सिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सरच अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफरमेशन है पोस्ट माटम की शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट माटम की शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मर्चूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए हैं यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पताल में पोश्ट माटम करने वाले की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्ट माटम अभी शुरू नहीं हुई है जैसा की हमारे सहयोगी भी बता रहे है और जो सूतर बता र की थी और उनके मुताबिक करीब 5-5 बिजे तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडी वहां पे ब्रामत किये गये थे और लाए गये थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडी की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहां पर आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जवान वहां पर हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वह संक्या भी बढ़े लेकिन उन 30 bodies recover है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे successful जो पुलिस operation वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देरात बॉड़ी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भेजी भी exclusive तस् जान दिया होगा कि जो हमें विजूल बेजे हैं उसमें बांस में बांद कर लाया गया ताभी जो पिसल की पहुंची है वाड़ी को ब्यूस्तित करेंगी चुकि अला दीकारी यहां पर पहुंचेंगे और उनका भी उनको बश्तित करके जो प्रेस कॉन्पेंस होनी है जान का नहीं जिब समय काम कर हो मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्सिली इंकाउंटर हुआ है तो अच्छा एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 39 डेट बॉड़ी को एक डेट बॉड़ी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है उन्तीस एंकाउंटर और इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शवो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके और फिर बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का व इसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गर्चरौली का जो एटीये से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाप से ठीक पहले चटीजगर पुलिस को मिली है जे बावाके राजेश बहुत बड़ी सफलत जिस तरीके से चोटे थानांतर कजो कल पर के जंगलों में जो कल इक बड़ी सफलता मिली है निशित तोर पे यह अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हाड को नकसर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो उन्तिस लोग जो उन्तिस हाड कोर नक्सली हैं उनको मार गिराने का जो रिकॉर्ड है अब वो च्छतिसगर फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी बलके करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नक्सलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पर बताया जा रहा है कि वहाँ पे शंकर राओ ललिटा और विजे रिड़ी ये एक बड़े नाम है नक्सल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया जो है जो अबुजमान अलाके में एक वर्चस रख्ती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजे रिड़ी भी अगर इसमें ढेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नक्सल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं अगिन जिस तरीके से अभी जो शावों को परेक्षन होगा नकसली हो के अगर उसमें संकरराओ की मौट की पुष्टी हो चुकि है, ललिता की मौट की पुष्टी हो चुकि है, अगर विजैरेदी भी अगर उसमें धेhर हुआ है, तो निशिवत तौर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है, क कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हतियार थे वेपन थे उनसे ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन ज उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डी जी बीसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक प्रदेश की ग्रेमंत्री उसके बाद जो प्रदेश की ग्रेमंत्री है विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके दे तारीफ किये और जिस तरीके बात दूरी से लड़ने की उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हुआ पचास से मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखिए लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कवरधा सही बड़ी ख़बर आपको बता दे पूर्व मुख्यमंत्री वुपेश बगेल न ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने काल्पनिक बताया था देखें पूर्व मुख्यमंत्री वुपेश बगेल ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फरजी अनकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार क्या गया है आई आपको सुनवाते ह और उन्होंने क्या खाता और फिर किस तरह से सीमसाई ने पलटवार किया अधिया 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 देखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ानी करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गए चिंद्वारा पोचय केंद्री ग्रीमंत्रि अमिट्षान भी नकसलवाथ की खिलाफ लड़ाई निर्डैक मोर है ब्याइम मोदी के नेत्रेतों में नकसलवाथ जल्द खत्म होगा आ छिंडवारा में रोड़ों कर रहे हैं भववर जो रोड़्सो है बड़ी शंक्य बहारतिय जन्ता पार्टी जीतने जा रहे हैं जो 29 सीठे जितने का धावा कर रहे हैं और' चिंदवारा लंबे अर्षे से पीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वा जनुच्चा है पूरा चिंदवारा मोधी जी के साथ है सुरक्षावलों ने बड़ी शबलता आसिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोधी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिंदवारा सहित पूरी मत्यपदेश की 29 से 29 सिटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेक पटिया आईबी 24 चिंदवारा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुडबेड चली और मुडबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए है कांकेर जिलास पताल में शबो को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनाओती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानोंने शौरे दिखाया है और 29 नकसलीों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामिल है 10 लाक रुपे के नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो ख घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी ये बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिर पहुच ये नकसलियों के खिलाब गया अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जिनने राइपूर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्स्क्लूजिवली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया बले वो डेपटी सीम विजेश शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साय की हो या फिर डी आईजी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड लीड कुछ सबसे पहले हरे के इंफॉर्मेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुड़िया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि 19 इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए 19 इस नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस् सबसे बड़ा नकसल ओपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी कांकेर के चोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवात के लड़ाई अब नणा एक मोड़ पर है पियम मुदी के नित्रतु में नकसलवात को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवात के खिलाब एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवात के खिलाब लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रतु में नकसलवात को हम समाप्त कर दियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पार्टी और माओ आदिय के बीच मुडबेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिति समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबस साधी कारियों को मैं बधाई देता हूँ कि स्थिति बस्तर में सांती बाहली की ज़िष्टि से यह बड़ी सफलता है हाला कि सरकार्य चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हो और विकास की मुगधारा से जूड जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए हैं इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंद्र चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सेम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बढ़ाई देता हूं साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर आईबी सी 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बाप यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफर्मेशन है पोस्ट मार्टम के शुरूआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट मार्टम के शुरूआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का यह अस्पिताल का जो मर्चूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए है यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पताल में पोष्ट माटम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रकरिया अभी शुरू हुए है लेकिन पोस्ट मार्टम अभी शुरूर नहीं हुई है जैसा कि हमारे सहयोगी भी बता रहे है और जो सूतर बता रहे है वो यह है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रकरिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर SP प्रेस कॉंफ हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहां पर ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहां पर आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलकि अगर जबान वहां पर हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वह संक्या भी बढ़े लेकिन उन्तीस बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सकसफुल जो पुलिस ऑपरेशन वह है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देरात बॉड़ी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भेजी भी एक्स्क्लूसिव तस्वीर पर दिखाई है तो रात तक यहां पर डेट बॉड़ी आ गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे कि क्या प्रक्रिया होनी है देखिए लगपक नटाई बज़े के असपस जो है डेट बड़ी को लाए गया दो गारी में बरकें डेट बड़ी को लागया था आपने ध्यान दिया होगा कि जो हमने बेज़े हैं उसमें बांस में बांध कर लाया गया ताभी जो पिसल की टीप पहुंची है बाड़ी को ब्यवस्तित करेंगी चुकि आला दीकारी यहां पर पहुंचेंगे और उनका भी उनको बश्तित करके जो प्रेस कॉन्पेंस होनी है वा अच्छा एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि उन्तीस डेट बॉड़ी को एक दिन में पोस्टमाटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से एफसल की टीम बुलबाई गयी ह लेकिन उसके बावजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारी के सारी 29 पॉड़ी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है 29 एंकाउंटर और इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नह होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके और फिर यह जो बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पे ले जाया जाएगा और वहां पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चुकि यह 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा ह कि पूरे देश के तियास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंधर प्रुदेश का रहा तिलांगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गड़ चरौली का जो एटिये से उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले 36गर पुलिस को मिली है बावाके राजेश बहुत बड़ी सफलता 36गर पुलिस को मिली है और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को IBC 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमार निश्चित तौर पे जिस तरीके से छोटे बेटिया थाना अंतर कर जो कलपर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मीली है निश्चित तौर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें त तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नकसरीयों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की C60 special force के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 हार्ड कोर नकसरीयें उनको मार गिराने का जो record है अब वो 36 ग़ाष्ट के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहाँ पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इन्फॉमिशन बेज्ट केम्प जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समेट डियार जी, स्टियाफ, जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पे बताया जा रहा है कि वहाँ पे शंकर राओ, ललिटा और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान अलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्च तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है, ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरिके से अभी जो शौवों के परिक्शन होगा नकसलियों के, अगर उसमें शंकर राओ की मौत की पुश्टी हो चुकिया, ललिटा की मौत की पुश्टी हो चुकि अगर वि विजय रिड़ी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं। उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटॉमैटिक जो गंस थे जो हतियार थे वैपन थे उनसे यी हमला कर रहे थे। और काफी चिला चोट वहाँ पे ये कर रहे थे, वहाँ का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है, निश्चित तोर पे वो काफी खौफ़नाक है, लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत दूरी से वहाँ लड़े हैं, गोली लगने के बाद भी वो फायर क को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो है लेकिन जिस तरीके से चौट अर्फा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समय जो अमिश्चा हैं ग्रे मंत्री उसके बाद जो प्रदेश की ग्रे मंत्री हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके से तारीफ किये और जिस तरीके बहादूरी से उनके बारे में तो शिनाक्त उनकी हो गई है लेकिन इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक्त होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखिए लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों क बता रहे हैं और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी ख़बर आपको बता दे पूर्व मुख्यमंत्री भुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है भाजपस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धंका कर बताया था देखे पूर्व मुख्यमंत्री भुपेश बगेल ने बहुत बड़ा बयान दिया भाजपस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार क्या गया है आई पर देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खडानी करना चाहिए रजी कल इस्टाइक एर श्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगड की बात अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ओपरेशन हुए आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गया है चिंदवारा पोँचे केंद्री ग्री मंत्री अमिर्शानी कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोर पर है पियमोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंदवारा में रोड्य परेश अंग्रायक roku पॉच्प को आशिर्वाद देने के लिए मैं शीज़ाई करें सबी सीटे इस बार भारतिय जनता पार्टी जीतने जा रहे हैं जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे हैं और चिंदवारा लंबे अर्से से पीजेपी काम्याब नहीं हो रहे हैं लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वा जनुच्जा है पूरा चिंदवा चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाब लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप्त करें तो ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिंदवारा सहीद पुरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीटे जीतेगी भारती जन अग्रिशन में 29 नक्सलीों को मारगिरा गया है और इसमें 25 लाख रुपए का इनामी नक्सली लीडर शंकर राव कर गया गया और उसके साथ ही 10 लाख रुपए की नामी नक्सला लिता को भी मार ια गया है कांकेर के छोटे बेटिया में करीब पाच घंटे तक मुडबेड चली और मुडबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए है कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाई गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनाओती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलीों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है तो पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे यह बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा है कि नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा जा रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी ये बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकेर लाया गया है 29 नकसलीों के शफ को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलीों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुची है नकसलीों के खिलाब ये अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं जाय जो रहा है कि 3 जवान भी घायल हुएं जिनने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्स्क्लूजिवली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले वो डेपटी सीम विजेश शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साई की हो या फिर डी आईजी नकसल ऑपरेशन की हो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हर एक इंफोर्मेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ ये अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि उन्ती इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए उन्ती इस नकसलिय टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्टम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ओपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिया 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मुदी के नित्रत्र में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बधाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंबीर प्रकार का भियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई निना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोडी जी के नेत्रत में नकसलवाद को हम समाप करें डियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पाटी और माओ आदियों के बीच मुड़बेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान गायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ इस इत्री बस्तर में सांती बाहली की ज़िष्टी से यह बड़ी सफलता है हालाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्ची दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर आईबी सी 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बाप यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफर्मेशन है पोस्ट माटम की शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट माटम की शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गए नकसलियों के शव लाए गए है यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पताल में पोश्ट माटम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्ट माटम अभी शुरू नहीं हुई है जैसा की हमारे सही होगी भी बता रहे है और जो सूतर बता है वो ये है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रक्रिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर SP प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉडिज वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने राप बस्तर के उतर बस्तर के जो SP है इंद्रा कलिया लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फ बलकि अगर जबान वहाँ पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वो संक्या भी बढ़े लेकिन उन तीस बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सक्सेस्फुल जो पुलिस ऑपरेशन वो है हमारे जो काँकेर के साथ ही है अमित उस से बातشीत करेंगे अमित देरात बॉड़ी लेकर के आये हैं दो गारीों में हमने و तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भी एक्स्क्सिट्वी तसवीर आपने फ़ए दिखाई है तो रात तक यहाँ पर डाइज आ गई करने में समय लगेगा उनतीस बॉडिया है और तैला बारा सा कांकर में हुआ है कि जब एक साथ उनतीस बॉडिकों का पीम किया जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शाहिदी इस्ते पहले कभी यहां पी हुई हुई मेरी जानकारी चिपसे में काम कारो मैंने अच्छा एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के एसपी से और उन्होंने बताया था कि उन्तीस डेट बॉडिकों एक दिन में पोस्टमाटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से एफसल की टीम बुलबाई ही है लेकिन उसके बावजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारी के सारे उन्तीस पोस्टमाटम हो जाए और ये भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जिलों से एवन की रैपर से भी जो फ्रीजर है डेट बॉडिकों रखने के लिए उसको बुलाने की बा आया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉडि को पैक करके और फिर ग्राइपो ये जो बस्तर का इस पे मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहाँ पे ले जाया जाएगा और वहाँ पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चुकि ये 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंधर प्रदेश करा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं क करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए मिकुल तैसीन जैसे कि राजश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इसे का जा रहा है जाए जो कल पर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मीरी है निशित तोर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नक्सलियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराश्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक सा के से कल जो एक पिंट पॉइंट इंफॉमिशन बीज़ केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समेथ डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब एक सो पिचासी से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहां पर बत जो अबुजमान अलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विज़े रेड़ी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के परिक्षन होगा नकसलियों के अगर उसमें शंकर राओ की मौत की पुष्टी हो चुकी है ललिता की मौत की पुष्टी हो चुकी है अगर विज़े रेड़ी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्य आटोमेटिक जो गंस थे जो हत्यार थे वेपन थे उनसे ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहु प्रशुरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौदरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी ह अब इसमें बता दे कि आज जो है डी जी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ए से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी हैं उसको लेके मीटिंगों का दौर इसलिए उनका जो आने का जो कारिकर्म था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पियम मोदी समेट जो अमिश्चा हैं ग्रे मंतरी उसके बाद जो प्रदेश की ग्रे मंतरी हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके से तारीफ की और जिस तरीके से बात दूरी से लड़ने की उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हमाँ पटास से जादा नकसलियों की बड़ी इंपुट तैसीन देखी जैसे कि आब बता रहे हैं अभी जो पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है, कबरधा से ही बड़ी ख़बर आपको बता दे, पूर्व मुखी मंत्री वुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है, भाजपस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं, आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है, और वुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सियम विश्युदेव साय ने पलटवार किया है, उन्होंने कहा है कि ये घटना अगर फर्जी है, तो आप प्रवारित कीजिए, हर चीज में प्रशन करना छीक नहीं होता है, सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने कालपिनिक बताया था, देखें, पूर्व मोखिमंद्री बुपेश बगेले बहत बड़ा बयान दिया, भासपा सरकार में फर्जी अनकाउंटर होते रहे, उन्होंने ये कहा, और इसके साथ इन्हों ने ये भी कहा, कि आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफ्तार क्या गया है, आई आपको सुनवाते हैं, उन्होंने क्या खाता और फिर किस तरह से सीमसाई ने पलड़वार किया। देखे हर चीज में इनको ब्रसंचिन खड़ानी करना चाहिए। सर्जिकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा। और ये तो उनके यहां की बात है, छत्रिगर की बात है। अगर यहीं कहीं, यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें। और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है, आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं। चिंद्वारा पोचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वानी कहा कि नकसलवात की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोर पर है। जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे हैं और चिंद्वारा लंबे अर्शे से बीजेपी काम्याद नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वा जनुच्चा है पूरा जान चल रहा है और मकसलवाद के खिला प्लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप्त करें ग्रह मंत्री जी कह रहे हैं कि चिंद्वारा साहित पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीते जितेगी भारती जन इसमें 29 नकसलियों को मार गिराया गया है और इसमें 25 लाख रुपे का इनामी नकसली लीडर शंकर राओ भी धेर कर दिया गया है और इसके साथ ही 10 लाख रुपे की इनामी नकसला ललिता को भी मार गिराया गया है कांकेर के छोटे बेटिया में करीब 5 गंटे तक मुढबेर चली और मुढबेर में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गया है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गया है कांकेर जिला अस्पताल में शबो को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गया है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लगा तार चनाओती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा ऑपरेशन यहाँ पर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसर सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे है जो आप एक सबसे बड़ा नकसलियों चलाया गया है भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गाँ हो कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तो किस सबसे बड़ी यह बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो यह कि कांकेर लाया गया है 29 नकसलियों के शब को पहरी यह सूचना मिल रही थी अपने दर्शकों के सामने रखा हार एक प्रतिक्रिया भले ही वो डेपटी सीम विजय शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साई की हो या फिर दी आई जी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार आई बी 74 ने इस खबर पर लीड लीड ली आपको सबसे पहले हारे के इंफ सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मुदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सियम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का भियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रतु में नकसलवाद को हम समाप कर दो बियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पार्टी और माओ आदियों के बीच मुड़बेड हुई इस मुड़बेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुड़बेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा अधिकारियों को मैं बधाई देता हूँ कि स्थिती बस्तर में सांती बाहली की जिष्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकारियों चाहती है कि खुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटवेड में BASF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BASF इंस्पेक्टर रमेश चंद्र चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को इयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने सिबस्तर पुलिस का नकसल वाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7-EK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपोर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बाप यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफर्मेशन है पोस्ट मार्टम की शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट मार्टम की शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मर्चूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए हैं यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पताल में पोश्ट माटम करने वाले की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्ट माटम अभी शुरू नहीं हुई है जैसा की हमारे सही होगी भी बता रहे है और जो सूतर बता रहे वो ये है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रक्रिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिज को ले करके कांकेर SP प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉडिज वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने राप बस्तर के उतर बस्तर के जो SP है इंद्रा कलिया लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फ बलकि अगर जबान वहाँ पे हो और सार्च करें तो हो सकता है कि वो संक्या भी बढ़े लेकिन उन तीस बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सक्सफुल जो पुलिस ऑपरेशन व अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की चाप्रक्रिया होनी है देखिए लगपक नठाई बजए के असपस जो है डेट बड़ी को लाए गया दो गाड़ी में बरकें डेट बड़ी को लागया था आपने ध्यान दिया होगा कि जो आपने बेज़े हैं उसमें बांस में बांग कर लाए गया था भी जो प्रिव की पोँछी है बाड़ी को बिस्तित करी चुकि आला दीकारी यहां पर पहुंचेंगे और उनका वहीं ही उनको बशुक्त करेंगे जो प्रेस कौनफेंस होनी है वाड़ी पोहां पर ले जाए जाएगी और वहां से लाने बाद जो ह पहले कभी पीम यहां पी हुई हुई है अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 39 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलो से FSL की टीम बुलवाई गई है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 39 पोश्ट माटम हो जाए और यह भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जिलो से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेट बॉड़ी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहाँ पे उतने फ्रीजर नहीं है उनतीस एंकाउंटर और इतने बड़े छोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शवो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉडी को पैक करके और फिर बस्तर का इस पे मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहाँ पे ले जाया जाएगा और वहाँ पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी जैसा कि पुरे देश के इतियास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंधर प्रुदेश का रहा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गर्चरौली का जो एटीये से अलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बेकुल तैसीन जैसे कि राजश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑप्रेशन इसे का जा रहे है जाए जो कल पर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मीली है निशित तोर पे ये है क्योंकि अभी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्डकोर नकसरी हो को धेर करना ये सिर्फ महराष्ट की सी 60 इस्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों 29 नकसरी हैं उनको मार गिराने का जो रिकॉर्ड है अब वो 36 फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहां पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इन्फॉमिशन बेज्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समेट डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब एक सो पिचासी से ज नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान अलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजए रेड़ी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के परिक्षन होगा नकसलियों के अगर उसमें शंकर राव की मौत की पुष्टी हो चुकी है ललिता की मौत की पुष्टी हो चुकी है अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ ह तो निशित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये एक बड़ा नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी यो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहादुरी से महां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो बी एस एफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौदरी से ज चाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी हैं उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बह copper मोधी समेट जो अमिश्चा है ग्रेमंट्री उसके बाद प्रडेश की ग्रेमंट्री हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके तर तारीफ की है और जिस तरीके बहत दूरी से लड़ने की उन्होंने काबिले तारीफ उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि वहाँ पतास से जादा नकसलियों की एक बड़ी इंपुट की। परजी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और बुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सीम विशुदेव साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि घटना अगर परजी है तो आप प्रवारित कीजिए हर चीज में प्रश परजी एंकाउंटर होते रहे हैं उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया आए आपको सुनवाते हैं उन्होंने क्या खाता और पर किस तरह से सीमसाय ने पलटवार किया देखे हर चीज में इनको ब्रसंचिन खड़ानी करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्री मंत्री अमिर्श्वानी कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड पर है प्या मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा है चिन्वारा में रोट्स ओ कर रहे हैं भव नौश रोट्स है बड़ी संक्या में चल्टवाड के जनता ग्रह्मंतरी को आशिर्षा देने के लिए पहुची है मत्यप्रदेश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जनता पार्टी जीतने जा रहे हैं जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे हैं और चिंदवारा लंबे अर्शे से बीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रक प्रक्षावलों ने बड़ी शबलता आसिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप करें ग्रह मंत्री जी कह रहे हैं कि चिन्दवाडा सहित पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी केमा प्रसंद संजे के साथ वेक पटिया आईपीस 24 चिन्दवाडा इसमें पचीस लाख रुपे का इनामी नकसली लीडर शंकर राओ भी धेर कर दिया गया और इसके साथ ही दस लाख रुपे की इनामी नकसला ललिता को भी मार गिरा गया है कांकेर के छोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुडबेड चली और मुडबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गया है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गया है कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाई गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनाओती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलीों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है तो पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे यह बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा जा रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी ये बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकेर लाया गया है 29 नकसलीों के शफ को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलीों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुची है नकसलीों के खिलाब ये अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपूर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्माटरम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्माटरम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ओपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाफ सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मोदी के नित्रत्यु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बधाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाब लड़ाई निना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोडी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप करें डियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पाटी और माओ वादियों के बीच मुड़बेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान गायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बधाई देता हूँ इस सिती बस्तर में सांती बाहली की जिष्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाज की डिप्टी सेम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बधाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्सी दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रॉस फाइरिंग बंध है लेकिन सर्चिंग जारी है सर्चिंग के दोरन बिना गुंडा कोर्टा जंगल में सुरक्षाबन या मावदी के बीच मुद्बेड हुई मुद्बेड के पशाद अब तक लाकर के सर्चिंग में कुल 29 मावदी के रटका डेट बाडी बरामत कीगे काफी बड़ी संक्या में EK-47, इनसास, कैसला, कारबेट 303 या अन्य हद्यार या गौडा बाल भी गटनासल से बरामत कीगे BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनासल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हथियार बरामत किए गए है मारे गटनासलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया येरो रिपूर्ट, IBC 24 वाकरी लोगसबा चुनाओं के पहले ये बहुत बड़ी काम्याबी है सुरक्षा भलो के लिए और इस वक्त दो सहयोगी हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है ये वो दो सहयोगी है जो कल जब से एक खबर ब्रेक IBC 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट, पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक पहुचा रहे राजेश राज हमारे साथ आई जुड़ चुके हैं और राइपूर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन पोश्टमाटम की शुड़ात हो चुकी है किया तो तस्वीर सीधी आपको लाइफ दिखाते हैं यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाएगे हैं यह पुल भी करेंगी और उसके बाद संभबतर इन सारे बोड्यीज को लेकर के कांकेर सपी प्रेस कॉंट्यक्ज करे मीडिया के सामने वा सारी बात हैं रखें डेट बड़ी वहाँ पर आपूंट होगी और देर रात हमने अव्तियों किती और उनके मताबिक करीब 5-5 विज़े तक क दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहां पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और शुरक्षा बलके अगर जवान वहां पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वह संक्या भी बढ़े लेकिन उन पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सकस्फुल जो पुलीस ऑपरेशन वह है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देर रात बॉड़ी लेकर के आए हैं दो गारियों में हमने वह तस्वीरे को लाए गया है दो गाड़ी में बरकें डेट बड़ी को लाए गया था आपने ध्यान दिया होगा कि जो हमने विज्वल बेजे हैं उसमें बांस में बांग कर लाए गया ताभी जो पर एपिसल की पहुंची है बाड़ी को बश्तित करेंगी चुकि आला दिकारी यहां पर जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी यहां पी हुई हुई है मेरी जियो जानकारी जब समय कामकार हो मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्त में लिए इनकाउंटर हुआ है तो तो अच्छा एक चीज़ और भी आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 29 पॉर्ट माटम हो जाए और ये भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जीलों से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेट बॉड़ी को रखने के लिए उसको बलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं ह 29 इंकाउंटर और इतने बड़े छोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शवो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे सवयोग अमित ने बताया कि अभी FSL की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉडी को पैक करके और फिर ग्राइपो ये जो बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पर ले जाया जाएगा और वहां पर कुछ पुलिस विभा की आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चु इसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाव से ठीक पहले 36गर पुलिस को मिली है जी आबाखे राजेश बहुत बड़ी सफलता 36गर पुलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के हौसले को उनKEN जोस्पे को IBC 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए तो इससे निपटने के लिए क्या तयारिया की जा रही है निश्चित तौर पे जिस तरीके से छोटे बेटिया थाना अंतर का जो कल पर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मिली है निश्चित तौर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नकसरियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की C60 Special Force के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड कोर नकसरियों उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 गर फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहाँ पर आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इंफोर्मिशन बेस्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समित डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसरियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पर बताया जा रहा है कि वहाँ पर शंकर राव ललिटा और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो तरी के से अभी जो शावों के परिक्शन होगा नकसलियों के अगर उसमें शंकर राव की मौत की पुष्टी हो चुकि है ललिटा की मौती पुष्टी हो चुकि है अगर विजयरेडी ये एगर उसमें ढेर हुआ है तो निशित तारवे एक बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हत्यार थे वेपन थे उन से ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहाँ पर ये कर रहे थे वहाँ का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पर काफी खौफ़नाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहद्दूरी से वहां लड़ अब इसमें बता दे कि आज जो है डी जी बीसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिकर्म था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समेट जो अमिश्चा हैं ग्रह मंतरी उसके बाद जो प्रदेश की ग्रह मंतरी हैं विजे शर्मा ज अब ही जो दो टॉप लीडर कमांडो थे उनके बार में तो शिनाक कुनकी हो गई है लेकिन इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखिए लकातार हमारी का और भुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सीम विश्रुदेव साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि ये घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजिए हर चीज में प्रशन करना छीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने कालपनिक बताया था देखें पूर्व मोखी मंतरी बुपेश बगेल ने बहत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार किया गया है आई आपको सुनवाते हैं उ देखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ानी करना चाहिए सर्जीकल स्टाइक एरिस्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है छत्रिगड की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फर्जी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल आपरेशन हुआ है आपको बतारे कि काकेर में मुटबेड में 29 नकसली मारे गया है चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड पर है पियम मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंदवारा में रोट सो कर रहे हैं भावफिल रोट सो है बड़ी संक्या में चिंदवारा की जनता ग्रैमंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहुची है और मैं सीधे ग्रैमंत्री से वाचित करूँगा ग्रमणत्र जी क्या लगता इस बार मिजसन चिंदवारा सकसेस हो जाएगा मत्यप्रदेश की सभी की सभी सिटे इस बार भारतिय जंता पार्टी जितने जा रहे है जो 29 सिटे जितने का दावा करहे हैं और चिंदवारा लंबे आरे से पीजेपी काम्याब नी हो रहे इस बार लग रहा है कि जंता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्व जैनुच्छा है पूरा चिंदवड़ा मोदी जी के साथ है सुरक्षा वालों एक बड़ी शबलता असिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप्त करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिनवादा सहीद पुरी मत्यवदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवादा अगर गया है और इसमें 25 लाख रुपे का इनामी नक्सली लीडर शंकर राओ भी धेर कर गया गया और इसके साथ ही 10 लाख रुपे की इनामी नक्सला ललिता को भी मार गिराया गया है कांकेर के छोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेर चली और मुढबेर में ढेर नक्सलीयों के शब अब कांकेर लाए गया है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिला अस्पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ही ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लगा तार चनाओती दे रहे थे रोजबे को सलाम कर रहे हैं कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलीओं को मार गिराया गया है तो पोस्ट मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगी बताया जा रहा है तो इस वक्त जो खबर सामने आ रहे है उसके रुसार सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे है जो आप एक सबसे बड़ा नकसलीओं चलाएगा है और यहाँ पर जवानों को एक बड़ी सफलता मिली है तो इससे पहले भी ग्रेमंत्री विजे शर्मा यह साफ कर चुके थे कि हम बात करने के लिए तयार है नकसलीओं को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाई सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडागा हो कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ओपरेशन 29 नकसलीओं को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी ये बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीओं को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकेर लाया गया है 29 नकसलीओं के शफ को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलीओं को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुची ये नकसलीओं के खिलाब ये अब तक सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों के जुसमे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलू exclusively अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया बहले ही वो डेपटी सीयम विजय शर्मा की हो या फिर सीयम विश्रुदेव साई की हो या फिर डिया जी नकसल आपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड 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 आ और अब इन शबों का पोस्ट मौटम किया जाएगा कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंत्री अमिच्छा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्णा एक मोड पर है पीयम मोदी के नित्रत्य में नकसलवाद को खत्म कर दिया एक कुछी समय में मोदी जी के नेत्रत्य में नकसलवाद को हम समाप करें डियार जी ओम बियसेप की संवक्त पार्टी और माओ आदियों के बीच मुडबेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ इस सिती बस्तर में सांती बाहली की जिष्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली माधवी ललिता भी शामिल है मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाज की डिप्टी सेम विजशर्मा ने से बस्तर पुलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्य दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग पचास की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलीयों के प्रतापपूर कमीची का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलीयों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी कहा जा रहा है कि शायद नकसलीयों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफर्मेशन है आप पोस्ट माटम के शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट माटम के शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का ये अस्पताल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए हैं ये पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पताल में पोश्ट माटम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रकरिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्ट माटम अभी शुरू नहीं हुई है जो ऐसा की हमारे सही होगी भी बता रहे है और जो सूतर बता की थी और उनके मुताबिक करीब पांस सारे पांस मुझे तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहां पे ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहां पे आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जवान वहां पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वह संक्या भी बढ़े लेकिन उन्तीस बॉडिज रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सकस्फुल जो पुलीस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देर रात बॉडि लेकर के आए हैं दो गारियों में हमने देड़ बाड़ी को लाए गया है दो गारी में बरकें डेड़ बाड़ी को लाए था आपने ध्यान दिया होगा कि जो हमने घ्ञान बेजे हैं उसमें बांकर लाए गया ताभी जोपर फिसल की टीप पहुंची है वाड़ी को बश्टित करेगी चुकी आला दिकारी यहां पर पहुंचेंगे और भी उनको बश्रीद करके जो प्रेस नहीं है वाडी पहां पर ले जाएगी और वहां से लाने के बाद घुट करने में समय लगे गए उन्तिस बॉड़िया है और फेला बारा से कंकर में हुआ है कि जब एक साथ उन्तिस बॉड़ी को का पी एम किया जा न चाहेंगे कल ही हमारी बात बो रही थी यहां के S.P. से और उन्होंने बताया था कि 29 डेड़ बॉड़ी को एक दिन में पोस्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलो से F.S.L. की टीम बुलबाई गई है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज पर उतने फ्रीजर नहीं है 29 इंकाउंटर और इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शौबो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जै ये 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हाउंड जो आंदर प्रुदेश करा तिलांगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं कि करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए तैसीन जैसे कि राजेश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इसे का जा रहे है जाए जो कल पर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मिली है निशित तोर पे ये अब तक की एक जा रहा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हाड को नक्सरियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हाड को नक्सरिये हैं उनको मार गिराने क जो record है अब वो 36 गर्फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहां पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इंफोर्मिशन बेस्ट केंप जो एक ऑप्रेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समेट डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पर बताया जा रहा है कि वहाँ पर शंकर राव ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इस शवों के परिक्षन होगा नकसलियों के अगर उसमें शंकर राव की मौत की पुष्टी हो चुकी है ललिता की मौत की पुष्टी हो चुकी है अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो ज सिर्मेटिक जो गंस थे जो हतियार थे वेपन थे उन से ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहाँ पे ये कर रहे थे वहाँ का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पर वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस हैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डी जी बीस एफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ए से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी है उसको लेके मी जरेश की ग्रह मंतरी हैं विजए शर्मा जी उन्होंने जिस टरीके से तरीके तरीकी और जिस तरीके बादूरी से लड़ने की उन्होने काबीलिट तारीफ उन्होने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि वहाँ पतास से ज़ादा नकसलियों की एक बड़ी इंपुट तैसीन देखी जैसे कि आप बता रहे हैं अभी जो दो टॉप लीडर कमांडो थे उनके बारे में तो शिनाक कुनकी हो गई है लेकिर इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलि कि शिनाक्त होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखी लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे है और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी खबर पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि ये घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजे हर चीज में प्रश्ण करना छीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने कालपनिक बताया था देखें पूर्व मोखी मंत्री बुपेश बगेल ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार किया गया है आई आपको सुनवाते है और उन्होंने क्या खात और फिर किस तरह से सीमसाय ने पलटवार किया अब देखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ा ने करना चाहिए सर्जिकल इस्टाइक, एरिस्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगड की बात है अगर यही कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बता दे की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गया है चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड़ पर है पेम मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंदवारा में रोट सो कर रहे हैं भववे रोट सो है बड़ी संक्या में चिंदवारा की जनता ग्रैमंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहुची है और में सीधे गरमंती से बाचित करूगा मध्यप्रदेश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जन्ता पाटी जितने जा रहे है जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे है और चिंदवाडा लंबे अरसे से पीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वत जैनुच्छा है पूरा चिंदवड़ा मोदी जी के साथ है सुरक्षा वालों एक बड़ी शबलता असिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलिवाद के खिलाप एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलिवाद के खिलाप लड़ाई निना एक मोड में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलिवाद को हम समाप्त कर दो ग्रैमंत्री जी कह रहे है कि चिनवाला सहीदपुरी मत्यवदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जनता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवाला कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिला अस्पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ही ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाख रुपे का टॉप कमांडर शौंकर राओ भी शामिल है 10 लाख रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पाच घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक प्रतिक्रिया है सामने आई है और देखिए सब बहुत खुश हैं और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे है कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलियों को मार गिराया गया है पोस्ट मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर गुलाएगी बताया जा रहा है और अकांच जैसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा कि हम बात करने के लिए तयार है नकसलियों को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाई सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तक इस सबसे बड़ी है बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 39 नक्सलियों के शब को पहरी ये सुचना मिल रही थी कि 12 नक्सलियों को मार गे राया Nah, फिर ये जो संक्या हुई, वो 19 तक पहुची और अब आप देखिये, ये संक्या 29 तक जा पहुचिये. इसलिए जवानों की जुजबे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्सक्रूजिबली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले वो डेपटी सीम विजेशर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साही की हो या फिर डियाईजी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हर एक इन्फॉमेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि उन्ती इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए उन्ती इस नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्मौत्रम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्मौत्रम क पर प्रचंड प्रहार, कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप, लाल गड़ में जवानों का शौरिय। नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप करें। डियार जी ओम, बियसेप की स्वक्त पार्टी और माववादियों के बीच मुड़बेड हुई। इस मुड़बेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है। यह बड़ी सफलता है, हलाकि सरकार यह चाहती है कि खुन खराबा नहीं हो, लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुड़धरा से जूड़ जाएं। मारे गे नकसलियों में 25 लाक रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाक रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है। मुडवेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए हैं। इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है। ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुचकर घायल जवानों से मुलाकाज की। इप्टी सेम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया। ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है। उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीद 200 थी। फिलाल क्रॉस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है। ADG NT नकसली लगबग 50 की संख्या में एकिफोर्टी सवन इन्सास, एकिफोर्टी सेवन, तीन एलमजी समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए। मारे गैन एकिसलीओ के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया। येरे रिपोर्ट, IBC 24 तो वाकरी लोगसबा चुनाओं के पहले ये बहुत बड़ी काम्याबी है सुरक्षा भलो के लिए और इस वक्त दो सहयोगी हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है ये वो दो सहयोगी है जो कल जब से एक खबर ब्रेक IBC 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट, पल-पल क पहुचा रहे राजेश राज हमारे साथ आई जुड़ चुके हैं और राइपुर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन सबसे पहले रुख कर लेते कांकेर का राजेश राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्याल चल देख रहे हैं और एक बात ये कि ये भी का पोश्ट मार्टम के शुरुआत हो चुकी है किया तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते हैं यहां से कांकेर का ये अस्पताल का जो मर्चूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गये हैं ये तमाम अधिकारी आपको यहाँ पे नजर आएगे एफ अलग में पोश्ट मार्टम करने वाले की तीम तस्वीर नजर आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी शुरू हूई है लकिन पोश्ट मार्टम अभी शुरू नहीं हूई है जैसा की हमारे सही होगी भी बता रहे हैं और जो उसको पूरी करेंगी और उसके बाद सम्भबता इन सारे बॉडिज को लेकर के कांकेर SP प्रेस कांफिरिंस करें मीडिया के सामने उस सारी बाते रखें डेट बॉड़ी वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने रैपु बस्तर के उत्तर बस्तर के जो पी है इंद्रा कल्या लेला सिला उनसे बादचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस मुझे तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडीज वहां पे बरामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडीज क पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सकसफुल जो पुलीस ऑपरेशन वो है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देर रात बॉडी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिख तो रात तक यहां पर डेट बोड़ी जा गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की प्रक्रिया होनी है देखिए लगपक नटाइब जो है डेट बड़ी को लाए गया गया था आपने ध्यान दिया होगा कि जो हमने विजुल भेजे हैं उसमें बांस में बांग कर करने में समय लगेगा है और पैला बारा सा कांकेर में हुआ है कि जब एक साथ उन्तिस बोड़ी को का पीम किया जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शाय जी इससे पहले कभी यहां पी हुई हुई है मेरी जी जानकरी जब समय कामकार हो मैंने कभी देखा नह अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के एसपी से और उन्होंने बताया था कि 29 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनाती होगी क्योंकि आसपास के जिलो से एफसल की टीम बुलबाई गई है ले को बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है 29 इंकाउंटर और इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शवबो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगे अमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉडी को पैक करके और फिर बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पे ले जाया जाएगा और वहां पे कारी भी मौझूद होंगे चुकि ये 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर प्रदेश करा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गर चरौली का जो एटी ए से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले 36 गड़ पुलिस को मिली है और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को IBC 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए अबी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड को नकसरी को ढेर करना ये सिर्फ अभी तक महाराष्ट की C60 Special Force के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड को नकसरी है उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 गल फोर्स के नाम हो ग operation किया गया था जिसमें BSF समित DRG, STF, जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पे बताया जा रहा है कि वहाँ पे शंकर राओ, ललिटा और विजे रिड़ी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजे रेड़ी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के परिक्षन होगा नकसलियों के अगर उसमें शंकर राव की मौत की पुष्टी हो चुकी है ललीता की मौत की पुष्टी हो चुकी है अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो नि हाय लोंके जो जवान आये हैं, उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में, काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे, जो हतियार थे, वेपन थे, उन से ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहाँ पर ये कर रहे थे, वहाँ का जिस तरीके का जो वीडियो भी वो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत दूरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौधरी से जो हमारी अच्छा वाकी जो देश में रहनी हैं उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहाद्दूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समीट जो जा जा रहा है कि हमाँ पता से जादा नकसलियों की बड़ी इंपुट थी जैसे कि आप बता रहे हैं अभी जो टॉप लीडर कमांडो थे उनके बारे में तो शिनाक्त कुनकी हो गई है लेकिन इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक्त होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखे लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे हैं और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी ख़बर आपको बता दे पूर्व मुखी मंत ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने काल्पनिक बताया था देखे पूर्व मुखी मंतरी बुपेश बगेल ने बहत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फरजी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवा अब इसे चार मेंने में फरजी इंको अंकर भी में भी मृतिवी है और फरजी के रप्तेहरियां भी धक्सली बताते आद्वासियों को बंद करने की जानतार जानतारी आ रही है देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खडानी करना चाहिए सर्जीकल स्टाइक एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है छत्रिगर की बात है अगर यह कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बतारे कि काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोड पर है पियम मोदी के नेत्रितो में नकसलवाद जल्द खत्म होगा अम्याब नहीं होरी लेकिन इस बार लग रहा है कि जंता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्व जनुच्चा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षा वालों एक बड़ी शबलता असिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप्त करते हैं ग्रह मंत्री जी कह रहे हैं कि चिनवादा सहीद पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबी 24 चिनवादा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुडबेड चली और मुडबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिला अस्पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनौती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलीों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है 5 गुंटे तक करेबी मुटबेड चली और उस नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाए और उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा ऑपरेशन यहापर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसार सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं जहापर एक सबसे बड़ा नकस तक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी यह बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीों को मार गि किये यह संख्या 29 तक जा पहुचिए नकसलीों के खिलाब यह अब तक का सबसे बड़ा ऑपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुए है जोने राइपूर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्स्क्लूजिवली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया बले वो डेपटी सीम विजय शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साही की हो या फिर डिया जी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस पोस्मौटम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्मौटम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्वी ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मोदी के नित्रत्यु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंबीर प्रकार का भियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोडी जी के नेत्रत में नकसलवाद को हम समाप करें गायल जवानों की स्थिती समानने और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुटबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा अधिकारियों को मैं बधाई देता हूँ इस इत्री बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकारियों चाहती है कि खुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटवेड में बीस एफ इंस्पेक्टर और डियार जी के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल बीस एफ इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और डियार जी जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर रायपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की इप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बधाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरी कोशिश की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निश्ची दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT NXL Operation विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों के स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलीओं के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलीओं के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपोर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलीओं के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सरच अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफर्मेशन है पोस्ट माटम की शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट माटम की शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का यह अस्पताल का जो मर्चूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए है यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफेसल की टीम नजर आएगी असपताल में पोश्टमाटम करने वाली टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रकरिया अभी शुरू हैiern लेकिन पोश्टमाटम अभी शुरू नहीं हुई है जैसकि हमारे सही होगी भी बता रहSTR रहे है उर जो सूतर बता रहे ह हमने रैपो बस्तर के उत्र बस्तर के जो एस्पी है इंद्रा कलिया लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहाँ पर ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिज की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहाँ पर आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलकि अगर जवान वहाँ पर देरात बॉडिया आपने और भी को ला गया आपने ध्यान दिया होगा कि जो आपने विजुल बेजई हैं उसमें बांस में बांध कर लायागा, अबी जो फिसल के टीम पहुची है, बारी को बिवस्टित करगी चुकि आला दिकारी यहां पर पहुचेंगे, और अबी उनको बिवस्टित करके जो प्रेस कॉन्पेंस होनी है, बारी पोहां पर ले जाएगी, और वहां से लाने की करो मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्त में इंकाउंटर हुआ है तो अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 39 डेट बाड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनाती होगी क्योंकि आसपास के जिलो से FSL की टीम बुलवाई गयी है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 39 पोश्ट माटम हो जाए औ पास-पास के जिलो से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेट बाड़ी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है उन्तीस एंकाउंटर इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएग तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शवो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके और ग्राइपो ये जो बस्तर का इस पे मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहाँ पे ले जाया जाएगा और वहाँ पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चुकि ये 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सकसेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंधर प्रुदेश का रहा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गर्चरौली का जो एटीये से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नही पुलिस को मिली है वाके राजेश बहुत बड़ी सफलता चोतीसकर पुलिस को मिली है और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बेकोर तैसिन जैसे की राजेश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इसे कहा जा रहा हे जायर से बाते नक्सलों में बॉकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चनाव होने ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्षन लेते हैं तो इससे निपटने के लिए क्या तयार्य की जा रही है? एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड कोर नक्सली हैं उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि यह एक बड़ी सफलता है यहां पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पॉइंट इन्फोर्मिशन बेज़्ट केंप जो एक ऑपरेश निश्चित तोर पे वहां पे बताया जा रहा है कि वहां पे शंकर राओ ललिता और विजयरेडी यह एक बड़े नाम है नक्सल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित त तरीके से अभी जो शावों के परेक्षन होगा नक्सलियों के अगर उसमें शंकर्राओ की मौट की पुश्चियों चुकी है ललिता की मौट की पुश्चियों चुके अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निशित तinalsपर ऐक बड़ी सफलता और ये मानी ज लाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजे रेडी भी लेकिन जिस तरीके से हमारे जभान जो हमने बात करी जो गाइलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बात करी कि काफी तरी काफी पर आटोमेटिक जो गंजS थे. जो हत्यार थे वेपन थे. उनसे ये حملہ کر رہے تھے اور کافی چلہ چوٹ وہاں پہ یہ کر رہے تھے وہاں کا جس طریقے کا جو ویڈیو بھی جو آیا ہے نشید طور پہ وہ کافی خوفناک ہے لیکن جس طریقے سے جوانوں نے بہت جس بہت دوری سے وہاں لڑے ہیں گولی لگنے کے بعد بھی وہ فائر کرتے رہے جس طریقے سے ہمارے جو بی ایس ایف کے انسپیکٹر رمیش چند چودری سے جو ہماری بات ہوئی انہوں نے بتایا کہ اس کے باوجود بھی وہ فائر کرتے رہے ان کے پیر میں چھوٹ لگیے اب اس میں بتا دے کہ آج جو ہے آہ ڈی جی بی ایس ایف نتیش اگروال کو یہاں آنا تھا اور ان کو کانکیر آہ دکاریوں کے ساتھ میں جانا تھا لیکن آہ چناوی سرگرمی کی وجہ سے اس میں جو سرکشہ واقعی جو دیش میں رہنی ہے اس کو لے کے میٹنگوں کا دور چل رہا ہے جی ان کا جو آنے کا جو کارکرم تھا وہ ابھی استھاگیت ہو گیا ہے لیکن جس طریقے سے چوت عرفہ جوانوں کی بہدوری کے چرچے ہیں خود پی ایم موڈی آہ سمیت جو امیس شاہ ہیں آہ گریہ منتری اس کے بعد آہ جو پردیش کی گریہ منتری ہیں وجہ شرما جی انہوں نے جس طریقے سے تعریف کی اور جس طریقے سے بہدوری سے لڑنے کی انہوں نے آہ قابل تاریف انہوں نے بتایا ہے اب اب اگر بات کریں تو جس طریقے سے آہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ پچاس سے زیادہ نقسلیوں کی ایک بڑی آہ بلکل تحسین دیکھیں جیسے کہ آپ بتا رہے ہیں ابھی جو دو ٹاپ لیڈر کمانڈوز تھے ان کے بارے میں تو شناک کنکی ہو گئی ہے لیکن اس کے بعد بھی ابھی دوسرے نقسلیوں کی شناکت ہونا باقی اور ہو سکتا ہے کہ کئی بڑے نقسلی مار گرائے گئے ہوں اس پورے مڈبھیڑ میں اور دیکھیں لقاتارہ ہماری کا اپ ڈیٹ شبھانگی اپنے درشکوں کو بتا رہے اور اس پورے ماملے میں اب سیاست بھی ہو رہی ہے कबردھا سہی بڑی خبر آپ کو بتا دے پورو مکھی منتری بھوپیش بگیل نے بڑا بیان دیا ہے بھاج پاس سرکار میں فرضی انکاؤنٹر ہوتے رہے ہیں آدی واسیوں کو ڈرہا دھمکا کر گرفتار کیا جا رہا ہے اور بھوپیش بگیل کے اسی بیان پر اب سی ایم وشہ دیر سائے نے پلٹ وار کیا ہے انہوں نے کہا ہے کہ یہ گھٹنا اگر فرضی ہے تو آپ پرمارت کیجئے ہر چیز میں پرشن کرنا چھیک نہیں ہوتا ہے سرجکل سٹرائک کو بھی آپ نے کالپنک بتایا تھا دیکھیں پورو مکھی منتری بھوپیش بگیل نے بہت بڑا بیان دیا بھاسپا سرکار میں فرضی انکاؤنٹر ہوتے رہے انہوں نے یہ کہا اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آدی واسیوں کو ڈرہا دھمکا کر گرفتار کیا گیا آئے آپ کو سنواتے ہیں انہوں نے کیا کہا تو پھر کس طرح سے سی ایم سائے نے پلٹ وار کیا دیکھیں ہر چیز میں ان کو برسنچن کھڑا نہیں کرنا چاہیے سرجکل سٹرائک केर سٹرائک को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है छत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल उपरेशन हुआ आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गए है चिंद्वारा पोँचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्णायक मोर पर है पिया मोदी के नेत्रेतों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंद्वारा में रोट सो कर रहे है भववे रोट सो है बड़ी संक्या में चिंद्वारा की जनता ग्रह मंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहुची है करेंगा जा रहे है कि ज appropri ज़िस परकार का रोट सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वट जनुत्सा है पूरा चिंद्वारा मोदी जी के साथ सुरक्षावलों ने बड़ी शबलता आसिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप करें ग्रह मंत्री जी कह रहे हैं कि चिनवाडा सहित पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सिटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबिस 24 चिनवाडा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुडबेड चली और मुडबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गया है किस तरह से नकसलियों के मांद में खुसकर जवानों ने शौरी दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे बताया जा रहा है और अकांडर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खब कर रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडागा हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सरजिकल ओपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तकी सबसे बड़ी ये बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बा पहुच ये नकसीलेओं के खिलाब गया अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जिनने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलू exclusively अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले ही वो deputy CM विज़ेश शर्मा की हो या फिर CM विश्रुदेव साही की हो या फिर DIG नकसल ऑपरेशन की हो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हर एक इंफोर्मेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि उन्ती इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए उन्ती इस नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों से भी पोस्ट मॉटम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्ट मॉटम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन लाल लडाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप, लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गड़ में अब तक नकसलियों के खिलाब सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत, कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए है मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंतुरी अमित्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मोदी के नित्रत्र में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंभीर प्रकार का भियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई निना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रत में नकसलवाद को हम समाप करें डियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पाटी और माओ आदियों के बीच मुड़बेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान गायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ इस सिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेज चंद्र चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने सिबस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बाप यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफर्मेशन है पोस्ट मार्टम की शुरुआत हो चुकी है क्या राजेश देखे पहले आपको जवाब देदू पोस्ट मार्टम की शुरुआत हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते है यहां से कांकेर का यह अस्पिताल का जो मर्चूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए है यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पिताल में पोश्ट माटम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्ट माटम अभी शुरू नहीं हुई है जैसा की हमारे सही होगी भी बता रहे है और जो सूतर बता की थी और उनके मुताबिक करीब पांस सारे पांस बजे तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडी वहां पर ब्रामत किये गये थे और लाए गये थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडी की संख्या हो सकती है कि संख्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहां पर आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जवान वहां पर हो और सर्च करे तो हो सकता है कि वह संख्या भी बढ़े लेकिन उन्तीस बाड़ी रिकावर है ये त तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भेजी भी एक्स्क्लूसिव तस्वीर आपने आएवी संटी 24 पर दिखाई है तो रात तक यहां पर वो डेट बाड़ी आ गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे कि क्या प्रक्रिया होनी है दिखिए लगपक नंठाई ब हुआ अपने एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही ती यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 39 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से FSL की टीम बुलबाई गई है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 29 पॉर्ट माटम हो जाए और यह भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जिलों से एवन की रैपर से भी जो फ्रीजर है डेट बॉ प्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी FSL की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके और फिर यह जो बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहाँ पे ले जाया जाएगा और वहाँ पे कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चुकि यह 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर प्रुदेश का रहा तिलं पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल आपर होगी और आने वाले दिनों में चुनाओ होने ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्शन लेते हैं तो इससे निपटने के लिए क्या तैयारिया की जा रही है निश्चित तौर पे जिस तरीके से छोटे बेटिया थाना अंतर का जो कलपर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मीली है निश्चित तौर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड कोर नकसरियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की C60 Special Force के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड कोर नकसरियें उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 गर फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहाँ पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिन पॉइंट इन्फोर्मिशन बेज्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बी एसेफ समित डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहाँ पे बताया जा रहा है कि वहाँ पे शंकर राओ ललिता और विजयरेड़ी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेड़ी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के परेक्शन होगा नकसलियों के अगर उसम वो येक बड़ा नाम है नकसल में, कि विज़े रेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे ज़वान जो हमने बात करी, जो घायलों के जवान आये हैं, उन्होंने जो बात करी कि काफी बड़ी संख्या में, काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे, जो हत्यार थे, विपन थे, उन लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो बीस एफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौदरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे, उनके पैर में चोट लगी है, अब इसमें बता दे कि आज जो है, डी पागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समय जो अमिश्चा हैं ग्रेमंत्री उसके बाद जो प्रदेश की ग्रेमंत्री हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके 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 तरीक कमांडोस थे उनके बारे में तो शिनाक्त उनकी हो गई है लेकिन इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक्त होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखे लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्चकों को बता रहे और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कवरधा सही बड़ी ख़बर आपको बता दे पूर्व मुखी मंतरी भुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है भाजपास सरकार में फरजी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धंक आकर गिरफतार किया जा रहा है और भुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सियम विश्योदेर साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि घटना अगर फरजी है तो आप रवारित कीजे हर चीज में प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने का देखें पूर्व मोखिमंद्री बुपेश बगेल ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फरजी अनकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार क्या गया है आई आपको सुनवाते है और उन्होंने क्या खाता और फिर किस तरह से सीमसाई ने पलटवार किया अधिया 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 देखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ानी करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पोचे केंद्री ग्री मंत्री अमिर्शानी कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोर पर है प्या मोदी के नेत्रितों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंद्वारा में रोट्सो कर रहे हैं भाव एठ रोट्सों है बड़ी शंक्या मेरे लिए जनता ग्रह मंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहुंच ए और मैं सीधे कशलोंगा ग्रह मंत्री जी क्या लगता है इस वार मिसंद्वारा सक्सेद हो जाएगा मद्यप्रदेश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जन्ता पार्टी जीतने जा रहे हैं जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे हैं और चिंदवारा लंबे अर्शे से पीजेपी काम्याब नहीं हो रहे हैं लेकिन इस बार लग रहा है कि जन्ता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वत जनुच्चा है पूरा चिं चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाब लड़ाई नेना एक बोड में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप्त करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिंदवारा सहीद पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीटे जीतेगी भारती जन्ता प जीटेशन में 29 नक्सलियों को मार गिराया गया है और इसमें 25 लाख रुपे का एनामी नक्सली लीडर शंकर राओ भी धेर कर दिया गया है और इसके साथ ही 10 लाख रुपे की एनामी नक्सला ललिता को भी मार गिराया गया है कांकेर के छोटे बेटिया में करीब पाच घंटे तक मुडबेड चली और मुडबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गया है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गया है कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाई गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनाओती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलीों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शौंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे यह बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा जा रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी ये बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकेर लाया गया है 29 नकसलीों के शब को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलीों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुची है नकसलीों के खिलाब ये अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं जाय जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्स्क्लूजिवली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले वो डेपटी सीम विजेश शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेफ साई की हो या फिर डी आईजी नकसल ऑपरेशन की हो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हर एक इंफोर्मेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ ये अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि उन्ती इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए उन्ती इस नकसलिय टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्ट मॉटम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ओपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिया 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मुदी के नित्रत्र में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंबीर प्रकार का भियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई निना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोडी जी के नेत्रत में नकसलवाद को हम समाप करें डियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पाटी और माओ आदियों के बीच मुड़बेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान गायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ इस इत्री बस्तर में सांती बाहली की ज़िष्टी से यह बड़ी सफलता है हालाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेज चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बढ़ाई देता हो साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7-EK-47, 3 LMG समित कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बाप यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफॉर्मेशन है, अप पोस्ट मार्ट नकसलियों के शव लाएगा है अप पोस्ट मार्टम करने वाले की टीम नजर आपको तस्वीरों में आ रही होगी प्रक्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोस्ट माटम अभी शुरू नहीं हुई है जैसा कि हमारे सहयोगी भी बता रहे है और जो सूत्र बता रहे है वो ये है कि FSL की टीम अपनी कुछ प्रक्रिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बोडी को करके कांकेर SP प्रेस कांफरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखे डेट बोडी वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने राप बस्तर के उत्र बस्तर के जो SP है इंद्रा कलिया लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब 5 सारे 5 बिजे तक क्रॉस फा आज जब वहाँ पे आसपास की ग्रामीन आएंगे और सुरक्षा बलके अगर जवान वहाँ पे हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वो संक्या भी बढ़े लेकिन उन्तीस बाडी रिकावर है ये तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और ये 36 गड़ के इतिहास में अब त प्रखाई है तो रात तक यहां पर वो डेट बोड़ी जा गई है अब जब हम यहां पर खड़े हैं आगे की क्या परक्रिया होनी है देखें लगपक नदाई बजे क्या देट बड़ी को लाया गया था आपने ध्यान दिया होगा जो आपने विजुल बेज़ें सब्समें बांध कर लायागाए अभी जो पिसल की टीप पहुची है बाड़ी को बेश्थित करेंगे चूकि अला दीकारी यहां पर पहुचेंगे और उनके बादी को फोर्ट करने के पार देखे जाएगी और वहाँ से लाने के बाद जो है 12 बज़े के बाद जो है प्याद की प्रेकर अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 39 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोस्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जीलों से FSL की टीम बुलबाई गई है लेकिन उसके बावजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 29 पॉर्ट माटम हो जाए और ये भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जीलों से एवन की रैपर से भी जो फ्रीजर है पर फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे सोयोगे हम इतने बताया कि अभी FSL की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉड़ी को पैक करके और फिर बस्तर का इस पर मुख्याले है उत्तर बस्तर का वहां पे ले जाया जाएगा और वहां पे कुछ पुलि का जो ATA से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी बड़ी सफलता चुनाफ से ठीक पहले 36 पुलिस को मिली है बावाके राजेश बहुत बड़ी सफलता 36 पुलिस को मिली हो और इसके लिए जवानों के होसले को उनके जस्पे को IBC 24 भी सलाम करता ह तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए बेकुल तैसीन जैसे की राजेश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इससे का जा रहे है जायर से बहते नक्सल में बॉकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चुनाओ होने है ऐस सब्सक्राइश इसको बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बूला जा रहा है क्योंकि अबी तक कि अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हार्ड को नक्सरियों को देर करना ये सिर्फ अभी तक महाराश्र की सिश्छी स्पेशल fours के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड कोर नक्सली हैं उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 गर्फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहां पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इन्फोर्मिशन बेज़्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समित डियार जी, स्टियाफ, जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नक्सलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहां पे बताया जा रहा है कि वहां पे शंकर राओ, ललिता और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नक्सल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी, एरिया कमिटी जो है, जो अबुजमान अलाके में एक वर्चस रखती थी, तो निश तरीके से अभी जो शावों के परिक्षन होगा नक्सलियों के, अगर उसमें शंकर राओ की मौत की पुष्टी हो चुकी है, ललिता की मौत की पुष्टी हो चुकी है, अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है, तो निशित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी ज ज़वान आये हैं, उन्होंने जो बात करी की काफी बड़ी संख्या में, काफी बड़े आटोमेटिक जो गंज थे, जो हतियार थे, वेपन थे, उनसे ये हमला कर रहे थे, और काफी चिला चोट वहां पर ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पर वो काफी खौफनाख है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत दूरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो B.S.F. के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौधरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डीजी B.S.F. नितीश अगरवाल को यहां आना है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बाहदूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समेट जो अमिश्चा हैं ग्रे मंत्री उसके बाद जो प्रदेश की ग्रे मंत्री हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके तर तारीफ किये और जिस तरीके बाहदूरी स उनके बारे में तो शनाक्त उनकी हो गई है लिकेर इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शनाक्त होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराये गए हो इस पूरे मुझभेड में और दrition मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा सही बड़ी खबर आपको बता दे पूर्व मुखी मंत्री वुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है भाजपस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और वुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सीम विश्योदेव साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि ये घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजिए हर चीज में प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने कालपनिक बताया था देखें पूर्व मोखिमंद्री बुपेश बगेले बहत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी अनकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा कि आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफ्तार क्या गया है आई आपको सुनवाते हैं और उन्होंने क्या खाता और फिर किस तरह से सीमसाई ने पलटवार किया अब प्रशन करने की जानतार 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 आ रही है देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खडानी करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है छत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बतारी की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गया है चिंदवारा पोँचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्शा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्णायक मोर पर है पिया मोदी के नेत्रेतों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा इसे से पीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वा जैनुच्जा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षावलों ने बड़ी शबलता आसिर की 29 नकसलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नकसलवाद को हम समाप करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिंदवारा सहित पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबी 24 चिंदवारा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुढबेड चली और मुढबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाएगा है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाएगा है कांकेर जिलास पताल में शबो को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनौती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलीों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है 5 गुंटे तक करेबी मुटबेड चली और उस नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाए और उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा ऑपरेशन यहापर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो खबर सामने आ रही है उसके नुसार सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं जहापर एक सबसे बड़ा नकस तक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तक ही सबसे बड़ी यह बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो यह कि कांकिर लाया गया है 29 नकसलियों को मार गिराया गया फिर यह जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए यह संख्या 29 तक जा पहुची है नकसलियों के खिलाब यह अब तक का सबसे अपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्बे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जिनने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्स्क्लूजिवली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले वो डेपटी सीम विजय शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेफ साही की हो या फिर डियाईज नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हर एक इंफोर्मेशन पहुँचाई और नकसल सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार, कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप, लाल गड़ में जवानों का शौरियर, 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है, कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत, कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं, मुटबेड को लेकर खेंद्वी ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है, पियम मुदी के नित्रतु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा, तो वहीं सीयम साय ने इस काम्याबी के लिए जवानों को बढ़ाई दी, हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है, और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई नेना एक मोड़ में, आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रतु में नकसलवाद को हम समाप्त कर दें। डियार जी ओम, बियसेप की स्वक्त पार्टी और माववादियों के बीच मुड़बेड हुई, इस मुड़बेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है, मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए हैं, उनका उपचार किया जा रहा है, घायल जवानों की जमानने और खत्रे से बाहर है, यह एतिहासिक सफलता है, अभी तक कि सबसे बड़ी सफलता है, इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा अधिकारियों को मैं बधाई देता हूं, इस सित्री बस्तर में सांती बहली की जिष्टी से यह बड़ी सफलता है, हाला मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है, मुडबेड में बीएसेफ इंस्पेक्टर और डियारजी के दो जवान घायल हुए हैं, इसमें घायल बीएसेफ इंस्पेक् नकसल बात पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया ADG NT नकसल अपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों के स्वास्त की जानकारी ली है, उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी, फिलाल क्रॉस फाइरिंग बंध है लेकिन सर्चिंग जारी है सर्चिंग के दोरन बिना गुंडा और जंगल में सुरक्षाबल या मावधी के बीच मुद्बेड भी, मुद्बेड के पशाद अब तक लाकर के सर्चिंग में कुल 29 मावधी के रटका डेट बाडी बरामत कीगे, काफी बड़ी संख्या में एके 47, इंसास, एसला, कारबे 303 या अन्य हथिया या गौडा बाल भी गटनेसल से बरामत कीगे बीएसेफ और डियारजी के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनेसल से साथ एके 47, तीन LMG समेथ कई अत्याधुनिक हथियार बरामत किये गए हैं मारे गटनेसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपोर्ट, IBC 24 तो वाकरी लोकसबा चुनाओं के पहले यह बहुत बड़ी काम्याबी है सुरक्षा बलो के लिए और इस वक्त दो सहयोगी है हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है यह वो दो सहयोगी है जो कल जब से एक खबर ब्रेक IBC 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट, पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक पहुंचा रहे राजेश राज हमारे साथ आई जुड़ चुके हैं और राइपुर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन पोश्टमाटम की शुरूरात हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइफ दिखाते हैं यहां से कांकेर का यह अस्पटाल का जो मरचुड़ी है उसकी सामने की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाएगे हैं यह पे नज़र आएंगे एफसल की टीम नज़र आएगी अस्पताल में पोश्टमाटम करने वाली की टीम नज़र आपको तस्वीरों में आ रही होगी वो प्रक्रिया अभी शुरू हुई है लेकिन पोश्टमाटम अभी शुरू नहीं हुई है जैसा की हमारे सही होगी भी ब बस्तर के उत्र बस्तर के जो एस्पी है इंद्रा कल्या लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फाइरिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिज वहाँ पर ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन् सबसे बड़ा सबसे सकसफुल जो पुलिस ऑपरेशन वह है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देरात बॉडि लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भी एक्स्क्लूसिव तस्वीर आपने दो गारी में बरकेंडेट बड़ी को लागया था आपने ध्यान दिया होगा कि जो आपने बेज़े हैं उसमें बांस में बांध कर लाए गया था भी जो पिसल की टीप पहुंची है बाड़ी को ब्यूस्तित करेंगी चुकि आला दीकारी यहां पर पहुंचेंगे और उनक साथ 29 बड़ी को का पीम किया जाएगा रिकॉर्ड होगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी यहां पी हुई हुई है मेरी यह जानकारी किसमें काम करो मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्त में लिए इंकांटर हुआ है तो एक चीज़ और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 39 बड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से FSL की टीम बुलबाई गयी है लेकिन उसके बाबजूद यह डाउट है कि आज के पूरे दिन में वो सारे के सारे 29 बड़ी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है 29 एंकाउंटर और इतने बड़ी चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शौबो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उसको डेट बॉडी को पैक करके और फिर ग्राइपो यह जो बस्तर से सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर प्रुदेश का रहा तिलांगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गर्चरौली का जो एटीये से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं मिली है जितनी कि देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑप्रेशन इससे का जा रहा है जायर से बहुते नक्सलों में बॉकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चुनाओं होने ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्शन लेते हैं तो इससे निपटने के लिए क्या तैयारिय कि जा रही है निश्चित तौर पे जिस तरीके से छोटे बेटिया थानांतर का जो कल पर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मीली है निश्चित तौर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक की अग 29 लोग जो 29 हार्ड कोर नक्सली हैं उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 गर्फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहां पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इन्फोर्मिशन बेज्ट केंप जो एक ऑपरेशन किय गया था जिसमें बीएसेफ समित डियार जी एस्टियेफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नक्सलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहां पे बताया जा रहा है कि वहां पे शंकर राओ ललिटा और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नक्सल क जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेडी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नक्सल का खात हो चुकि अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निशित तोर्पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निशित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत जिस बहुत दुरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे ज को कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकी जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीक बात दूरी से लड़ने की उन्होंने काबिले तारीफ उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हुआ पचास से ज़्यादा नकसलियों की बड़ी इंपूर्ट तैसीन देखी जैसे क्या बता रहे हैं अभी जो टॉप लीडर कमांड दोस्त है उनके बारे में तो शिनाक कुनकी हो गई है लेकिन इसके बाद भी अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक्त होना बाकी हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखिए लकतार हम हारे का अपडेट शिभांगी अपनी दर् अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजिए हर चीज में प्रशन करना छीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने काल्पिनिक बताया था देखें पूर्व मोखिमंद्री बुपेश बगे ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी अनकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफ्तार क्या गया है आए आपको सुनवाते हैं और पर किस तरह से सीमसाय ने पलटवार किया है है अब इसे चार मेंने में फूर्जी इनकाउंटर भी कुमें भी मृतिवी है और फजी गिरफ्तारियां भी धक्सली बदाते हैं आदबासियों को बंद करने की जानतार जानतार जानतारी आ रही है देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खडानी करना चाहिए सर्जीकल स्ट्राइक एर स्ट्राइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है छत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर यह फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बतारे की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुंचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोर पर है पियम मोदी के नेत्रितो में नकसलवाद जल्द खत्म होगा अब कि चिंद्वारा में रोट सो कर रहे हैं भव जो यह बडी शंक्या में चिंद्वारा के जंता ग्रह मंतरी को आशिरवाद देने के लिए पहुंची है और मैं सीधे करना इस बार मिसंद्वारा सक्सेश हो जाएगा मत्यप्रदेश क सबी की सबी सीटे इस बार भारतिय जन्ता पार्टी जीतने जा रहे हैं जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे हैं और चिंदवारा लंबे अर्शे से पीजेपी काम्याद नहीं हो रहे हैं लेकिन इस बार लग रहा है कि जन्ता आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वा जनुच्चा है पूरा चिंदवा चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक बोड में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप्त करते हैं तो ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिंदवारा सहीद पुरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीटे जीतेगी भारती ज जीटेशन में 29 नक्सलियों को मार गिराया गया है और इसमें 25 लाख रुपे का एनामी नक्सली लीडर शंकर राओ भी धेर कर गया गया है और इसके साथ ही 10 लाख रुपे की एनामी नक्सला ललिता को भी मार गिराया गया है कांकेर के छोटे बेटिया में करीब पाच घंटे तक मुडबेड चली और मुडबेड में धेर नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गए है देर रात सभी 29 नकसलियों के शब कांकेर लाए गए है कांकेर जिलास पताल में शबों को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाई गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनाओती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलीों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलीों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामिल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है पोस्मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे यह बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलीों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा जा रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी ये बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकेर लाया गया है 29 नकसलीों के शफ को पहरी ये सूचना मिल रही थी कि 12 नकसलीों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुची है नकसलीों के खिलाब ये अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं जाय जो रहा है कि 3 जवान भी घायल हुएं जिनने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलो एक्स्क्लूजिवली अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले वो डेपटी सीम विजेश शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साई की हो या फिर डी आईजी नकसल ऑपरेशन की हो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हर एक इंफोर्मेशन पहुचाई और नकसल मुटभेड से जुरिया हुआ ये अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि उन्ती इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए उन्ती इस नकसलिय टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्ट मौटम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ओपरेशन लाल लडाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड में जवानों का शौरिया 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड पर है पियम मुदी के नित्रत्र में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीम साय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई नेना एक मोड में आने वाले कुछी समय में मोडी जी के नेत्रत में नकसलवाद को हम समाप करें डियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पाटी और माओ आदियों के बीच मुड़बेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान घायल भी हुए है उनका उपचार किया जा रहा है घायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा अधिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ इस सिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने से बस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपोर्ट IBC 24 शबलों के लिए और इस वक्त दो सहयोगी हमारे साथ लाइफ जुड़े हुआ है यह वो दो सहयोगी है जो कल जब से खबर ब्रेक IBC 24 ने की थी आपको पल-पल की अपडेट पल-पल की इंफोर्मेशन एक्स्क्लूसिवली आप तक पहुंचा रहे राजेश राज हमारे साथ आई जुड़ चुके हैं और राइपुर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए तैसीन सबसे पहले रुक कर लेते हैं कांग के इरका राजेश राजेश अभी वाह पर आप किस तरह क्याल चल देख रहे हैं और एक बाप यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको लेकर कि क्या इंफोर्मेशन है आप पोस्ट मॉत्रम की शिरुवात हो चुकी है क तो तस्वीर सीधी आपको लाइव दिखाते हैं यहां से कांकेर का यह अस्पटाल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गये हैं यह पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहाँ पे नज करिया है जो उसको पूरी करेंगी और उसके बास समभबता इन सारे बॉडिस को ले करके कांकेर एसपी प्रेस कांफरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखे डेट बॉड़ी वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने राप बस्तर के उतर बस्तर के जो एसपी है इं संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहां पर आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलकि अगर जवान वहां पर हो और सर्च करें तो हो सकता है कि वह संक्या भी बढ़े लेकिन उन तीस बाड़ी रिकावर है यह तमाम बातों से पुष्टी हो चुकी है और यह 36 गड़ के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सकसफुल जो पुलिस ऑपरेशन वह है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देरात बाड़ी लेकर के आये हैं द दो गाड़ी में बरकें डेट बड़ी को लाए गया था आपने ध्यान दिया होगा कि जो हमें विजुल बेजे हैं उसमें बांस में बांध कर लाया गया था भी जो पिसल की टीप पहुंची है बाड़ी को बिवस्तित करेंगी चुकी आला दीकारी यहां पर पहुंचेंग बड़ी को का पीम किया जाएगा इतनी बड़ी संख्या शायदी इससे पहले कभी पीम यहां पी हुई होई है मेरी जो जानकारी किप समय काम करो मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्त मतल्प लिए इंकाउंटर हुआ है तो तो अच्छा एक चीज और भ हो जाए और ये भी कोशिश की जा रही है कि आसपास के जीलो से इवन की रैपूर से भी जो फ्रीजर है डेड बॉडी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है उन्तीस एंकाउंटर और इतने बड़े चोटे सिट और वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शवो को सुरक्षित रखने के लिए डीप फ्रीजर भी मंगवाया जा रहा है जैसा कि हमारे स्वयोगेमित ने बताया कि अभी एफसल की कुछ प्रक्रिया होनी है और उस का सबसे बड़ा सकसे से सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर प्रुदेश का रहा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं किये है गर्चरौली का जो एटीये से महराष्ट का उसको भी इतनी बड़ी सफलता नहीं आपर होगी और आने वाले दिनों में चुनाओ होने ऐसे में अगर वो बॉकलार्ट में कोई एक्षन लेते हैं तो इससे निपटने के लिए क्या तैयारिया की जा रही है झितने के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मीरी है निश्चित तोर पे यह अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें तो ये एक साथ इतने सारे हाड को नकसरियों को धेर करना ये सिर्फ अभी तक महराष्ट की सी सिक्स्टी स्पेशल फोर्स के नाम था अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ट कोर नक्सली हैं उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहाँ पे आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इन्फोर्मिशन बेज्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समेट डियार जी एस्टियाफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नक्सलियों को मारा गया है और नि जो अबुजमान अलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयर एड़ी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नक्सल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी ज कर उसमें धेर हुआ है तो निशित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के जो जवान आये हैं उन्होंने जो बा और पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहुत दूरी से वहान लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौदरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने ने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डी जी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ में जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ए से उसमें जो सुरक्षा वाकि जो देश में रहनी है उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिकर्म था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पी-एम मोदी जो अमिश्चा हैं ग्रे मंत्री उसके बाद जो प्रदेश की ग्रे मंत्री हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके से तारीफ किये और जिस तरीके से बात दूरी से लड़ने की उन्होंने बताया है अब अगर बात करें तो जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हुआ पतास से जादा नकसलियों की एक बड़ी इंपुट की आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और वुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सीम विश्युदेव साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजे हर चीज में प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिक आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया आई आपको सुनवाते हैं उन्होंने क्या खात और फिर किस तरह से सीमसाय ने पलटवार किया अब टर्वारित करने कि जानतार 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 आ रही है देखे हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ा नहीं करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और यह तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंद्वारा पोंचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोर पर है पिया मोदी के नेत्रेतों में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंद्वारा में रोट सो कर रहे हैं भव जोर सो है बड़ी संक्या में चिंद्वारा की जनता ग्रह मंंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहुची है और मैं सीधे क्रन दिसे बात्षित करूगा मत्यप्रदेश की सभी की सभी सीटे इस बार भारतिय जनता पार्टी जीतने जा रहे है जो 29 सीटे जितने का दावा कर रहे है और चिंदवारा लंबे अरसे से बीजेपी काम्याब नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जनता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड सुआज मैंने देखा है अभूत पुर्वा जनुत्सा है पूरा चिंदवारा मोदी जी के साथ है सुरक्षा बालों ने बड़ी शबलता आसिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई निना एक बोड़ में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप्त कर दो ग्रह मंत्री जी कह रहे हैं कि चिनवादा सहीद पूरी मत्वदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबी 24 चिनवादा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुडबेड चली और मुडबेड में धेर नक्सलियों के शब अब कांकेर लाएगा है देर रात सभी 29 नक्सलियों के शब कांकेर लाएगा है कांकेर जिला अस्पताल में शबो को रखा गया है पोस्ट मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगर में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नक्सली लकातार चनाओती दे रहे थे और देखें किस तरह से नक्सलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 39 नक्सलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नक्सली ललिता को भी मार गिराया गया है पोस्ट मॉटम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा है कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक्त जो बात करने के लिए तयार है नकसलियों को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापुर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिर लाया गया है आज तो की सबसे बड़ी है बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 29 नकसलियों को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुचिए नक्सिलियों के खिलाब ये अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुस्मे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुएं जोने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कराया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलू exclusively अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया भले ही वो deputy CM विजए शर्मा की हो या फिर CM विश्रुदेव साही की हो या फिर DIG नक्सल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस खबर पर लीड लीड ली पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्ट मौटम किया जाएगा सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप, लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गड़ में अब तक नक्सलियों के खिलाब सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत, कलपर के जंगलों में 29 नक्सली मारे गए है मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नक्सलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मोदी के नित्रत्र में नक्सलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीमसाय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नक्सलवाद के खिलाब एक गंबीर प्रकार का भियान चल रहा है और नक्सलवाद के खिलाब लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोडी जी के नेत्रत में नक्सलवाद को हम समाप करें बियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पाटी और माओ आदियों के बीच मुड़बेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नक्सलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान भायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ इस सिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेश चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने सिबस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदर से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जुड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हतियार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बाप यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सर्च अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है इसको रेकर कि क्या इनफॉर्मेशन है अब पोस्ट मार्टम की शुरुआत हो चुकी है क्या हो राजेश देखे पहले яपको जबाब देदू पोस्ट मार्टम की शुरुआत हो चुकी है क्या तो तश्विर सीधी आपको लाइव दिखाते हैं यहासे कांकेर का ये अस्पिताल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गये हैं ये पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफसल की टीम नजर आएगी अस्पिताल में अब तर इन सारे बॉडिस को ले करके कांकेर एसपि प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने वो सारी बाते रखें डेट बॉड़ी वहां पे काउंट होगी और देर रात हमने रैपो बस्तर के उतर बस्तर के जो एसपि है इंद्रा कलिया लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फारिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडिस वहां पे ब्रामत किये गये थे और लाए गये थे लेकिन उन्होंने भी कहा था कि ये बॉडिस की संक्या हो सकती है कि संक्या बढ़े क्योंकि शाम हो इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा सबसे सकस्फुल जो पुलिस ऑपरेशन वह है हमारे जो कांकेर के साथ ही है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देर रात बॉड़ी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भी एक्स्क् अब जान दिया होगा कि जो हमने विज्वाजे उसमें बांस में बांध कर लाया गया है कि अब जो पिसल की पहुंची है वाडी को बेस्टित करेंगी चुकि आला दीकारी यहां पर पहुंचेंगे और उनका भी उनको बश्तित करके जो प्रेस कॉन पर ले जाएगी और व जान कारी जिब समय काम कर हो मैंने कभी देखा नहीं कि 36 गल में इतना बड़ा लंक्तित करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के SP से और उन्होंने बताया था कि 39 डेट बॉड़ी को एक दिन में पोश्ट माटम करना भी चुनाती होगी क्योंकि आसपास के ज फ्रीजर है डेट बॉड़ी को रखने के लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पर उतने फ्रीजर नहीं है उन्तीस एंकाउंटर इतने बड़े चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई जाएगा और वहां पर कुछ पुलिस विभा के आला अधिकारी भी मौजूद होंगे चुकि यह 36 गड़ के इतिहास में नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो जानों के होसले को उनके जस्पे को आई बीसी 24 भी सलाम करता है तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए निषिट तोर पे जिस तरीके से छोटे बेठिया ठाना अंतर का जो कल पर के जंगलों में जो कल एक बड़ी सफलता मिली है निषित तोर पे ये अब तक की एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बूला अब ये जो नाम है एक साथ जो 29 लोगों जो 29 हार्ड कोर नक्सली हैं उनको मार गिराने का जो रिकार्ड है अब वो 36 गर्फोर्स के नाम हो गया है क्योंकि ये एक बड़ी सफलता है यहां पर आपको बता दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिंट पॉइंट इन्फोर्मिशन बेज्ट केम जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समेट डियार जी एस्टियाफ जिलाबल के करीब 185 से जादा की नफरी एक घेर के नक्सलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पे वहां पे बताया जा रहा है कि वहां पे शंकर राओ ललिटा और विजे रिड़ी ये एक बड़े नाम है नक्सल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश तरीके से अभी जो शावों के परिक्षन होगा नक्सलियों के अगर उसमें शंकर राओ की मौत की पुष्टी हो चुकी है ललिता की मौत की पुष्टी हो चुकी है अगर विजे रिड़ी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निशित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा में काफी बड़े आटोमेटिक जो गंस थे जो हत्यार थे वेपन थे उनसे ये हमला कर रहे थे और काफी चिला चोट वहां पे ये कर रहे थे वहां का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने पहुत जिस बहुत दूरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो ब्यस एफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चोधरी से जो हमारी बात हुई उन्हों ने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर मे में रहनी हैं उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिकर्म था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अरफा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पीम मोदी समय जो अमिश्चा हैं ग्रेमंत्री उसके अब अगर बात करें तो जिस तरीके से जादा नकसलियों की बड़ी इंपूरे मुट्भेड में और देखिए लकातार हमारे का अपडेट शभांगे अपने दर्चकों को बता रहे हैं और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा से ही बड़ी ख़बर आपको बता दे पूर्व मुखी मंत्री वुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया है भाजपस सरकार में फर्जी एंकाउंटर होते रहे हैं आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार किया जा रहा है और वुपेश बगेल के इसी बयान पर अब सियम विशुदेर साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजे हर चीज में प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने काल्पनिक बताया था देखें पूर्व मोखिमंद्री बुपेश बगेल ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपा सरकार में फर्जी अनकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धमका कर गिरफतार क्या गया है आई आपको सुनवाते ह देखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खड़ा ने करना चाहिए सर्जिकल स्टाइक, एर स्टाइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगर की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फर्जी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुंचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद की खिलाफ लड़ाई निर्डायक मोर पर है पियम मोदी के नेत्रितो में नकसलवाद जल्द खथम होगा है चिंद्वारा में रोडसो कर रहे हैं भवे भूपिल जो है बड़ी शंक्या में चिंद्वारा के जंता ग्रह मंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहुँची है और मैं सीधे क्रिए बाचित करूँगा ग्रह मंतरी जी क्या लगदा वारतिय जन्ता पर्टी जितने जा रहे हैं जो 29 सिटे जितने का दावा कर रहे है और चिन्दवारा लंबे और से पीजेपी काम्याब नहीं हो रहे हैं लेकिन इस बार लग रहा है कि जन्ता जो है आप लोगी साथ जेखा है अबुद्पुर्वर जैनुट्सा है पूरा चिं नकसलवाद के खिलाब एक गंभीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई निना एक पूर्ड में आने वाले कुछी समय में मोदी जी के नेत्रुत में नकसलवाद को हम समाप्त करें ग्रह मंत्री जी कह रहे हैं कि चिनवादा सहीद पूरी मत्यपदेश की 29 से 29 सीटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेग पटिया आईबी 24 चिनवादा कांकेर के चोटे बेटिया में करीब 5 घंटे तक मुडबेड चली और मुडबेड में ढेड नकसलियों के शब अब कांकेर लाए गया है देर राथ सभी 29 चौटे शब कांकेर लाए गया है कांकेर जिला असपताल में शबों को रखा गया है पोस्मॉटन के लिए दूसे जिलों से टीम बुराई गई है तो लालगड में जवानों के शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लकातार चनौती दे रहे थे और देखें किस तरह से नकसलियों के मांद में घुसकर जवानों ने शौरे दिखाया है और 29 नकसलियों को मार गिराया है जिसमें 25 लाक रुपे का टॉप कमांडर शंकराओ भी शामेल है 10 लाक रुपे की नामी नकसली ललिता को भी मार गिराया गया है 5 गुंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक कई प्रतिक्रियाएं सामने आई है और देखिये सब बहुत खुश है और जवानों की ज़जबे को सलाम कर रहे हैं कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलियों को मार गिराया गया है तो पोस्मॉर्टम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलियों के लिए जो अभियान चलाया जाएगा उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक जो खबर सामने आ रही है उसके नुसरा सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दिखा रहे है जो आपर एक सबसे बड़ा नकसलियों चलाया गया है और यहाँ पर जवानों को एक बड़ी सफलता मिली है उसके बाद यह सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलियों को मार गिराया गया है आज तो की सबसे बड़ी यह बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलियों को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो यह कि कांकिर लाया गया है 29 नक सलियों को मार गिराया गया फिर यह जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए यह संख्या 19 तक जा पहुची यह नकसीलियों के खिलाब यह अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुसमे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवा खबर पर लीड ली आपको सबसे पहले हरे के इंफोर्मेशन पहुचाई और नकसल मुटभेर से जुरिया हुआ यह अभी एक और अपडेट हम आपको बता रहे हैं कि 19 इस नकसलियों के शब कांके लाए गए है और देखिए 19 नकसलियों के शब है इसलिए दूसरे जिलों स से भी पोस्ट मॉटम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्ट मॉटम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ओपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिया 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्री ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पियम मुदी के नित्रत्र में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीम साय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाब एक गंभीर प्रकार का भियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाब लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोडी जी के नेत्रत में नकसलवाद को हम समाप करें डियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पाटी और माओ आदियों के बीच मुड़बेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान गायल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गायल जवानों की स्थिती समान्य और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ इस सिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेज चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुचकर घायल जवानों से मुलाकाद की डिप्टी सीम विजशर्मा ने सिबस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिनहा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग 50 की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीब 200 थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है BSF और DRG के जवानों के शौरे से नकसलियों के प्रतापपूर कमिटी का खात्मा हो चुका है गटनैस्तल से 7 AK-47, 3 LMG समेथ कई अत्याधुनिक हत्यार बरामत किये गए हैं मारे गया नकसलियों के शवों को देर शाम छोटे बैठिया लाए गया यह रिपूर्ट, IBC 24 राजेश अभी वहाँ पर आप किस तरह क्या चल देख रहे हैं और एक बात यह कि यह भी का जा रहा है कि शायद नकसलियों के जो डेथ रिपोर्ट है यह और भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी भी सरच अभियान वहाँ पर चलाया जा रहा है एक कर के क्या Information है पोस्ट माटम की शुरुआ हो चुखई है क्या राजेश देखें पहले आपको जवाब देव हूँ पोस्ट माटम की शुरुआ हो चुकी है क्या तो तस्वीर सीधी आपको लाइफ दिखाते यहासे कांकेर का ये अस्पिताल का जो मरचूरी है उसकी सामरे की तस्वीर देखिए आप और यहीं पे देर रात उन सभी 29 मारे गे नकसलियों के शव लाए गए हैं ये पुलीस के तमाम अधिकारी आपको यहां पे नजर आएंगे एफैसल की टीम नजर आएगी अस्पिताल में पॉश्ट माटरम करने वाली की टीम नजर आपको तस्वीरों में आज़ी होगी वो प्रकरिया अभी शुरू हुई है लेकिन पॉश्ट माटरम अभी शुरू नहीं हुई है जैसा कि हमारे सही होगी भी बता रह रहा है और जो उसको पूरी करेंगी और उसके बाद समभबता इन सारे बॉड़ी को ले करके कांकेर ESP प्रेस कांफिरेंस करें मीडिया के सामने उस सारी बाते रखें डेट बॉड़ी वहाँ पे कांट होगी और देर रात हमने राप बस्तर के उत्रबस्तर के जो एस्पी है इंद्रा कल्या लेला सिला उनसे बाचीत की थी और उनके मताबिक करीब पांस सारे पांस बज़े तक क्रॉस फारिंग बंद हुई थी उसके बाद ये सभी बॉडीज वहाँ पर ब्रामत किये गए थे और लाए गए थे लेकिन उन्होंने भी कह था कि ये बॉडीज की संख्या हो सकती है कि संख्या बढ़े क्योंकि शाम हो गई थी और उसके बाद सर्चिंग बंद कर दिया गया था तो अल सुभा आज जब वहाँ पर आसपास की ग्रामिन आएंगे और सुरक्षा बलकि अगर जबान वहाँ पर हो और सर्च करे तो हो स साथ है अमित उनसे बातचीत करेंगे अमित देरात बॉडी लेकर के आये हैं दो गारियों में हमने वो तस्वीरे दिखाई आपने वो तस्वीरे भेजी भी एक्स्क्लूसिव तस्वीर आपने आपने दिखाई है तो रात तक यहां पर वो डेट बॉडी आ गई है अब पर उस्तित करईगी चुकि आला दिकारी यहां पर पहुंचेंगे और उनकावी उनको बश्तित करके जो प्रेस कॉन्फमेंस होनी है वाडी पहां पर ले जाएगी और वहां से लाने के बात जो है बारा बज़े के बाद प्रक्रिया सुरू की जाएगी यहीं क्योंकि प्य अच्छा एक चीज और भी अपडेट करना चाहेंगे कल ही हमारी बात बहु रही थी यहां के एसपी से और उन्होंने बताया था कि उन्तीस डेट बॉड़ी को एक दिन में पोस्टमाटम करना भी चुनौती होगी क्योंकि आसपास के जिलों से एफसल की टीम बुलबाई ग लिए उसको बुलाने की बात चल रही है क्योंकि यहां पे उतने फ्रीजर नहीं है उन्तीस एंकाउंटर इतने बड़ी चोटे सिट अप के साथ में वो हैंडल भी नहीं कर पाएगा तो बाहर से डॉक्टर की टीम भी बुलाई गई है और बाहर से शवों को सुरक्षित आला अधिकारी भी मौझूद है नहीं कहा जा रहा है कि पूरे देश के इतियास में अब तक सबसे बड़ा सक्सेस है सुरक्षा बलो के लिए क्योंकि इसके पहले ग्रे हांड जो आंदर प्रदेश करा तिलंगाना करा उसने भी इतने जादा एक साथ इंकाउंटर नहीं कि तैसीन भी हमारे साथ शुभांगी चुड़े हुए विकुल तैसीन जैसे कि राजश ने भी का कि पूरे देश में सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन इससे का जा रहा है जायर से नक्षल में बॉकलार्ट भी आ पर होगी और आने वाले दिनों में चुनाओ होने ऐसे में चाब तक के एक बड़ी सफलता है इसको बड़ी सफलता इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अभी तक की अगर बात करें तो ये एक सान इतने सारे हार्ड को नक्सलियों को ढिरे करना ये इस सिर्फ अभी तक महरास्थ की सी सिकस्टी स्पेशल फोर्स के norm था अब ये जो ना दे कि जिस तरीके से कल जो एक पिन पॉइंट इन्फोर्मिशन बेस्ट केंप जो एक ऑपरेशन किया गया था जिसमें बीएसेफ समेट डियार जी एस्टी एफ जिलाबल के करीब एक सो पिचासी से जादा की नफरी एक घेर के नकसलियों को मारा गया है और निश्चित तोर पर वहां पर बताया जा रहा है कि वहां पर शंकर राओ ललिटा और विजयरेडी ये एक बड़े नाम है नकसल के जिसमें जो कह सकते हैं कि परतापुर जो कमिटी एरिया कमिटी जो है जो जो अबुजमान इलाके में एक वर्चस रखती थी तो निश्चित तोर पे अगर ये इसमें विजयरेडी भी अगर इसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे पूरे अबुजमान में नकसल का खात्मा हो गया है ये जानकार मानते हैं लेकिन जिस तरीके से अभी जो शावों के परिक्शन होगा नकसलियों के अगर उसमें शंकर राओ की मौत की पुश् कि अगर विजयरेडी भी अगर उसमें धेर हुआ है तो निश्चित तोर पे बड़ी सफलता और ये मानी जा रही है क्योंकि वो जो इलाका है वो एक वो ये बड़ा नाम है नकसल में कि विजयरेडी भी लेकि जिस तरीके से हमारे जवान जो हमने बात करी जो घायलों के ज का जिस तरीके का जो वीडियो भी जो आया है निश्चित तोर पे वो काफी खौफनाक है लेकिन जिस तरीके से जवानों ने बहुत जिस बहादुरी से वहां लड़े हैं गोली लगने के बाद भी वो फायर करते रहे जिस तरीके से हमारे जो बीएसेफ के इंस्पेक्टर रमेश चंद चौदरी से जो हमारी बात हुई उन्होंने बताया कि उसके बावजूद भी वो फायर करते रहे उनके पैर में चोट लगी है अब इसमें बता दे कि आज जो है डी जी बीएसेफ नितीश अगरवाल को यहां आना था और उनको कांकेर अधिकारियों के साथ मे जाना था लेकिन चुनावी सरगर्मी की वज़ा से उसमें जो सुरक्षा वाकि जो देश में रहनी हैं उसको लेके मीटिंगों का दौर चल रहा है इसलिए उनका जो आने का जो कारिक्रम था वो अभी स्थागित हो गया है लेकिन जिस तरीके से चौट अर्फा जवानों की बहादूरी के चर्चे हैं खुद पियम मोदी समित जो अमिश्चा हैं ग्रेमंत्री उसके बाद जो प्रदेश की ग्रेमंत्री हैं विजे शर्मा जी उन्होंने जिस तरीके तर तारीफ किये और जिस तरीके बहादूरी से लड़ने की उन्होंने बताया है अब अगर बात क अभी दूसरे नकसलियों की शिनाक्त होना बाकी और हो सकता है कि कई बड़े नकसली मार गिराए गए हो इस पूरे मुटभेड में और देखे लकातार हमारी का अपडेट शिभांगे अपने दर्शकों को बता रहे और इस पूरे मामले में अब सियासत भी हो रही है कबरधा स इसी बयान पर अब सियम विश्रुदेव साय ने पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि घटना अगर फर्जी है तो आप प्रवारित कीजिए हर चीज में प्रशन करना ठीक नहीं होता है सर्जिकल स्ट्राइक को भी आपने कालपनिक बताया था देखें पूर्व मोखिमंद्री बुपेश बगे ने बहुत बड़ा बयान दिया भासपव सरकार में फरजी अंकाउंटर होते रहे उन्होंने ये कहा और इसके साथ इन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों को डरा धंका कर गिरफतार किया गया है आई आपको सुनवाते है देखें हर चीज में इनको प्रसंचिन खडान ने करना चाहिए सर्जिकल स्ट्राइक, एर स्ट्राइक को भी उन्होंने वलब कालपनी कहा और ये तो उनके यहां की बात है चत्रिगड की बात है अगर यहीं कहीं यहां किसी भी तरह से अगर फरजी है तो उसको परमानित करें और 36 कर में सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन हुआ है आपको बताने की काकेर में मुटभेड में 29 नकसली मारे गये हैं चिंदवारा पहुंचे केंद्री ग्रीमंत्री अमिर्श्वा ने कहा कि नकसलवाद के खिलाफ लड़ाई निर्णायक मोर पर है पिया मोदी के नेत्रितो में नकसलवाद जल्द खत्म होगा चिंद्वारा में रोड़ो कर रहा है भावा बड़ी संक्या में चिंद्वारा के जनता ग्रह मंत्री को आसिरवाद देने के लिए पहुंची है और मैं सीधे ग्रहमंत्री से वाच्छित करूँगा ग्रह형 जी क्या लगता है इस बार काम्याद नहीं हो रही लेकिन इस बार लग रहा है कि जंता जो है आप लोगी साथ जी जिस प्रकार का रोड़ सो आज मैंने देखा है अबुद्पुर्वत जैनुच्जा है पूरा चिंदवड़ा मोधी जी के साथ है सुरक्षावलों ने बड़ी शबलता आशिर की 29 नक्सलियों को डेर कर दिया चुनाओ के पहले नहीं हमारा नक्सलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और मक्सलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोधी जी के नेत्रुद में नक्सलवाद को हम समाप करें ग्रह मंत्री जी कह रहे है कि चिन्दवाडा सहित पूरी मत्वडेश की 29 से 29 सिटे जीतेगी भारती जन्ता पाटी कैमा प्रसंद संजे के साथ वेक पटिया आईबिस 24 चिन्दवाडा नक्सलियों के शब अब कांकेर लाए गए हैं देर रात सभी 29 नक्सलियों के शब कांकेर लाए गए हैं कांकेर जिला अस्पताल में शबो को रखा गया है पोस्मॉटन के लिए दूसरे जिलों से टीम बुलाए गई है तो लालगर में जवानों की शौरे का प्रदर्शन हमें कल देखने को मिला चनाओ से पहले ये बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक रही बहुत बड़ी कामियाबी क्योंकि बीते कई दिनों से हम देख रहे थे कि नकसली लगा तार चनौती दे रहे थे और देखें किस तरह स पाच घंटे तक करेबी मुटबेड चली और उसके बाद एक के बाद एक प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं और देखें सब बहुत खुश हैं और जवानों की जजबे को सलाम कर रहे हैं कि चुनाओ के ठीक पहले 29 नकसलीओं को मार गिराया गया है तो पोस्मॉर्टम के लिए दूसरे जिलों से टीम भी आपर बुलाएगे बताया जा रहा है और अकांचुर ऐसे की लगतार कहा जा रहा था कि नकसलीओं के लिए जो अभियान चलाया जाएगा उनमें तेजी लाई जाएगी एक बड़ा आपर चलाया जाएगा तो इस वक बात करने के लिए तयार है नकसलीओं को बात करना होगा लेकिन जस हिसाब से के बाद एक कई हिंसक घटनाए सामने आ रही थी भले ही वो बस्तर हो बीजापूर हो या फिर कोंडा गां हो कांकेर हो उसके बाद ये सबसे बड़ा सर्जिकल ऑपरेशन 29 नकसलीओं को मार गिर लाया गया है आज तो की सबसे बड़ी है बस्तर से भी खबर है और देखिए 29 नकसलीओं को मार गिराना कोई छोटी बात नहीं होती है और अभी जो अपडेट है वो ये कि कांकिर लाया गया है 29 नकसलीओं को मार गिराया गया फिर ये जो संख्या हुई वो 19 तक पहुची और अब आप देखिए ये संख्या 29 तक जा पहुची है नकसलीओं को खिलाब ये अब तक का सबसे बड़ा ओपरेशन है इसलिए जवानों की जुसमे को सलाम करते हैं बताया जो रहा है कि तीन जवान भी घायल हुए है जिनने राइपुर के रिजी अस्पताल में भरती कर लाया गया और सबसे बड़ी बात IBC 24 ने हर एक खबर हर एक पहलू exclusively अपने दर्शकों के सामने रखा हर एक प्रतिक्रिया बले वो डेपटी सीम विजय शर्मा की हो या फिर सीम विश्रुदेव साही की हो या फिर डिय जी नकसल ऑपरेशन की हो तो लगातार IBC 24 ने इस पॉस्टम टीम यहाँ पर बुलाई गई है और अब इन शबों का पोस्टम किया जाएगा सबसे बड़ा नकसल ऑपरेशन लाल लड़ाकों पर प्रचंड प्रहार कांकेर में सर्जिकल स्ट्राइप लाल गड़ में जवानों का शौरिय 37 गल में अब तक नकसलियों के खिलाप सबसे बड़ी काम्याबी मिली है कांकेर के छोटे बैठिया थाने के अंतरगत कलपर के जंगलों में 29 नकसली मारे गए हैं मुटबेड को लेकर खेंद्वी ग्रेमंतुरी अमिच्शा ने काया कि नकसलवाद के लड़ाई अब नर्ना एक मोड़ पर है पीएम मोदी के नित्रत्यु में नकसलवाद को खत्म कर दिया जाएगा तो वहीं सीएम साय ने इस काम्याभी के लिए जवानों को बढ़ाई दी हमारा नकसलवाद के खिलाप एक गंबीर प्रकार का अभियान चल रहा है और नकसलवाद के खिलाप लड़ाई नेना एक मोड़ में आने वाले कुछी समय में मोडी जी के नेत्रत में नकसलवाद को हम समाप करें बियार जी ओम बियसेप की स्वक्त पाटी और माओ आदियों के बीच मुड़बेड हुई इस मुडबेड में अभी तक 29 नकसलियों के मारे जाने की खबर है मुडबेड में तीन जवान गहल भी हुए हैं उनका उपचार किया जा रहा है गहल जवानों की स्थिती समानने और खत्रे से बाहर है यह एतिहासिक सफलता है अभी तक की सबसे बड़ी सफलता है इस मुडबेड में सामिल सभी जवानों और सुरक्षा धिकारियों को मैं बढ़ाई देता हूँ इस सिती बस्तर में सांती बाहली की दिश्टी से यह बड़ी सफलता है हलाकि सरकार यह चाहती है कि हुन खराबा नहीं हो वो लोग वारता के लिए तयार हों और विकास की मुखधरा से जूड़ जाएं मारेगे नकसलियों में 25 लाख रुपए का इनामी नकसली कमांडर शंकर राव और 10 लाख रुपए की नामी नकसली मादवी ललिता भी शामिल है मुटबेड में BSF इंस्पेक्टर और DRG के दो जवान घायल हुए है इसमें घायल BSF इंस्पेक्टर रमेज चंदर चौधरी और DRG जवान श्रीकांत श्रीमाली को एयर लिफ्ट कर राइपूर लाया गया है ग्रेमंत्री विजशर्मा ने अस्पताल पहुँचकर घायल जवानों से मुलाकाज की डिप्टी सीम विजशर्मा ने सिबस्तर पूलिस का नकसलवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया नवजवानों ने बड़े सहासिक कारी किये हैं उनको हरदय से बढ़ाई देता हूँ साथ ही साथ आने वाले समय में भी नकसल मुक्त बस्तर हो इसके लिए पूरी कवायत की जाएगी पूरा प्रयास किया जाएगा जो कांकिर जिले में ये मुटभेड हुई है वो उसी का एक हिस्सा है तो निस्ति दुरुप से आने वाले समय में बस्तर विकास की मुख्यधारा से जूड़ेगा ADG NT नकसल आपरेशन विवेकानन सिन्हा ने भी खायल जवानों की स्वास्त की जानकारी ली है उन्होंने बताया है कि नकसली लगबग पचास की संख्या में थे और जवानों की संख्या करीद दोसो थी फिलाल क्रोस फाइरिंग बंद है लेकिन सर्चिंग जारी है